वेलकम तो टेक इंफो वाईटी तो इस वीडियो में हम क्रेट करने वाले हैं कम्प्लीट पी ओएस अप्लिकेशन जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं तो यहां पर हमारे पास देखिए कुछ इस तरीके से इसका डिजाइन है और भी हम इसमें लेटर चिंजिस करेंगे यह हम कम्प्लीट करने वाले हैं देख सकते हैं यहां पर हमारे पास फिल्टर है तो इस फिल्टर के बेस पे भी हमारे पास आइटम्स रहेंगे उसके बाद और log out और login की functionality भी हमारे पास है और यहां पर builds में अगर आप देखेंगे तो complete POS compatible है यानि कि अगर मैं इस पर click करता हूँ तो यह हमारे पास build है तो हम जैसे अगर इसको print देंगे न तो exact यह POS के जो है 3 inches या फिर ATMM का जो paper होता है उस पर बराबर सही print होगा जैसे कि यहां से मैं print दे दूँ, printer connected है तो automatically print हो जाएंगा देख सकते हैं यहां पर कुछ इस तरीके से इसका interface नजर आ रहा है क्योंकि यहां पर A4 size है भी फिलाल आप जो है thermal printer इसको connect करेंगे तो बराबर यह उसी size में print करके देंगा तो यह भी हमने इसमें add किया है और साथी यहां से हम quantity को increase कर सकते हैं, decrease कर सकते हैं और मैंने यहां पर quantity को add कर लिया और यहां पर देख सकते है Create Invice इस पर click करेंगे तो यहां पर पूछेंगा किसके नाम से हमको invoice to create करना है तो आप यहां पर आड़ कर सकते हैं, जो भी details आपको fill करने आप कर सकते हैं और फिर generate bill जैसे कि मैं यहाँ पर create करता हूँ generate bill तो देखिए bill generated और second invoice जो है create हो चुपा है अभी same account से login हो और पहले भी मेरे पास same account था इसलिए customer name सेम है तो आप कोई दूसरे से login करेंगे तो वहाँ पर दूसरा show करेंगा जैसे कि इस receipt पर अगर आप click करेंगे तो देखिए यहाँ पर शो करेंगा नीचे वाला है तो यह बिल्गी receipt आप प्रिंट कर सकते हैं इसी तरीके से 123456 यहाँ पर password है login तो यहाँ पर toast notification भी हमको मिलता है complete application हम create करने वाले है react.js, node.js, express, mongodb database की मदद से यह complete monstack project है जिसको हम from the scratch जो है create करने वाले health.js one by one हम यहाँ पर explore करेंगे तो इस project को start करने से पहले make sure आप चैनल को subscribe करके रखें और वीडियो पसंद आए तो इसे जरूर लाइक करें इसका source code आपको github पर मिल जाएंगा links आपको description में और comment section में भी pin होके मिल जाएंगी तो in case अगर आपको कहीं पर भी error आता है तो code को आप compare कर सकते हैं तो definitely आपको वहाँ पर solution मिल जाएंगा क्योंकि mostly spelling mistakes होती है तो आप code को compare करेंगे तो easily वह error चाला जाएंगा नहीं तो नीचे comment भी कर सकते हैं जो भी आपको error आता है तो मत पूरी कोशिश करूँगा जल से जल reply देने की so make sure channel को subscribe करके रखें bell icon प्रेस करें ताकि latest video की notification आपको मिलती रहें hello and welcome to tech info yt तो project शुरू करने से पहले यहाँ पर हम software installation देखेंगे I know बहुत सारे user को already पता होगा लेकिन जो new है उनको यहाँ पर हम एक बार बताते चालेंगे लेकिन उससे पहले कर आप इस channel पर नए है तो चैनल को subscribe कर लें bell icon प्रेस करें ताकि latest video की notification आपको मिलती रहें इसी तरीके से बहुत सारी यहाँ पर playlist मेरे पास available है react और mern stack से related तो आप check out कर सकते हैं काफी useful content है जो के आपकी ज़रूर help करेंगा तो यहाँ पर हम सबसे पहले देखने वाले है node.js मेरे पास सब कुछ पहले से इंस्टॉल है तो मैं पूरा installation का setup नहीं बताऊंगा सिर्फ मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ कि क्या-क्या चीज़े इंस्टॉल होना जरूरी है आपके system में तो यहाँ पर आपको जो है node.js को इंस्टॉल करना पड़ेंगा तो LTS version आप डाउनलूड करें current version आपके लिए नहीं है अगर आप experience developer है तभी आप इस current version को डाउनलूड करें क्योंकि यहाँ पर कुछ advanced चीज़े हैं इसमें कोई आपको ज्यादा errors देखने नहीं मिलेंगे उसके बाद में हम यहाँ पर यूज करने बाले है React का तो पहले क्या होता था हमको इसको जो है download करना पड़ता था CLI को React की CLI आती थी हमको download करना पड़ता था लेकिन अब ऐसा नहीं है अब हम क्या कर सकते note के साथ में हमको note package manager का support भी मिलता है जिसे हम कहते NPM तो उसकी मदद से हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर application create कर सकते हैं तो अगर आपको इसके बारे में और डीटेल में जानना है तो आप docs पर क्लिक कर सकते हैं और यहां से यूज कर सकते हैं यहां पर option मिलेंगा create new react app तो कैसे create करना है सारी चीज़े आपको यहां पर मिल जाएंगी simply आपको एक command लिखनी पड़ती है npx create react app और इसके बाद में आपको file name या पिर आपको प्रोजेक नेम अब node.js क्या है यहां पर container की तरह काम करता है जहां पर हम javascript का code backend में भी run करा सकते हैं और express की मदद से हम क्या कर सकते हैं यहां पर API's create कर सकते हैं तो काफी जादा popular है और mostly node.js के साथ में maximum यही use होता है जरूरी नहीं है लेकिन होता है अगर आप merge stack की बात करें तो यहां पर e-stands पर express तो यहां से आप इसका documentation भी देख सकते हैं काफी कुछ यहां पर है तो हम सारी चीज़े तो use नहीं कर सकते जो भी additional चीज़े आपको लगती है तो आप यहां से चेक आउट कर सकते हैं guide पर click करें और यहां से आपको सब कुछ मिल जाएंगा उसके बाद में हम यहां पर database के लिए mongodb का use करेंगे अब mongodb में क्या है एक तो cloud database है या फिर आप local का भी use कर सकते हैं तो cloud में क्या है तो अगर आप first time use कर रहे हैं तो आप cloud use कर सकते है कोई भी मेरा वीडियो देख ले आप node to mongodb connection तो वहां पर आपको मिल जाएंगा cloud के साथ में कैसे आप connect कर सकते हैं क्योंकि मैं यहां पर आपको नहीं बताने वाला simply अगर आपको cloud use करना है तो आप atlas पर जा सकते हैं जैसे कि new tab में इसको open करके में बताता हूँ तो atlas का कुछ इस तरीके से आपको interface मिलता है first time में आपको pass 12 MB जो है यहां पर बिल्कुल free data मिलता है जिसमें आप testing कर सकते हैं और in case production पर आपको भीज नहीं तो फिर आप pricing चेक कर सकते हैं यहां पर आपको मिल दाएंगा कितना चार्ज आपको लगेंगा तो आपके application के requirement के according आप जो है इसको यूज कर सकते हैं साथ ही में इसके अंदर हमारे पास देखिए क्या करें आप products पर click करें और यहां पर option आता है compass का compass क्या है देखिए अगर हमको MongoDB database को देखना है अब आप चाहे Atlas की बात कर लीजिए यान कि cloud database की बात करें या फिर local की बात करें तो हम install तो इसको कर लेंगे लेकिन उसको continuous watch करने के लिए कि उसमें changes actual में हो रहे है या नहीं तो इसको यहां पर देखने के लिए compass का use करते compass क्या है यह GUI tool है तो थोड़ा graphical user interface हमको मिलता है वरना हमको फिर shell का use करना पड़ेंगा command line में फिर सारा data देखना पड़ेंगा जो के काफी boring है और first time में तो बहुत confuse करता है तो हम यहां पर MongoDB Compass का use करेंगे तो आप इसको download और install कर ले उसी तरीके से आप क्या करें यहां पर इसका community server आप download करेंगे तो community server आप download करेंगे तो locally MongoDB को आप use कर पाएंगे अगर आप Atlas यूज़ कर रहे हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं मैं बता दूँगा Atlas में भी कैसे use करना है आप सिर्फ वहाँ पर cluster create करके रखें तो tutorial आपको मिल दाएंगा यहां पर है postman अगर आप fresher है तो आपने नहीं सुरा होगा अगर आप थोड़ा बहुत भी अगर आपको backend का knowledge है तो वहां पर क्या है देखिए backend में हम क्या करते हैं APIs को create करते हैं अब उस APIs को test करना पड़ता है हमको तो आप डिरेक्ली जो है CRUD operation perform कर सकते हैं और भी बहुत सारी चीज़े है authentication से related और कैसे render हो रहा है हमारा data कितना request and response टाइम ले रहा है तो सारी चीज़े हम यहां पर check कर सकते हैं तो यह totally backend tool है और सिर्फ और सिर्फ REST API test करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है तो अगर आप backend developer नहीं है और interested भी नहीं है इस चीज़ में तो आप क्या करें इसको ignore भी कर सकते हैं direct frontend part भी आप देख सकते हैं लेकिन अगर आपको project के साथ में continue यहां पर देखना है तो आप इसको download करें और इसमें test करें अगर आपके पस कोई other project है तो आप उसको भी easily इसमें test कर पाएंगे उसके बाद में हम यहाँ पर ID के लिए यानि के text editor के लिए visual studio code का use करेंगे तो काफी popular है और जब भी javascript की बात आती है तो उसके लिए best text editor है और recommended भी जो भी अगर आपके friend या फिर कह लीजी आप जिस company में काम कर रहे तो वह भी आपको यही recommend करेंगे कि आप visual studio code का इस्तेमाल करें दूसरे भी है कुछ paid है कुछ free है लेकिन यह best है क्योंकि इसमें हमको काफी अच्छा extension का support मिलता है जिससे हमारा productivity बढ़ जाता है यह सारी चीज़े आप इंस्टॉल करके रख लेंगे क्योंकि यह one video tutorial है तो इसमें मैं wait तो नहीं कर सकता continue हम इसके साथ में आगे बढ़ेंगे लेकिन आप इतनी सारी चीज़े इंस्टॉल करके रखें उसके बाद में हम क्या करेंगे सबसे पहले backend क्रेट करेंगे क्योंकि backend क्रेट करना थोड़ा easy है और मैं अच्छे से explain कर दूँगा फिर हम क्या करेंगे हाफ backend क्रेट कर लेंगे फिर frontend पर काम करेंगे और पिर जब authentication का part देखना होंगा तब वापस से backend स्टार्ट करेंगे तो यहां तक क्या आप continue करें और make sure अगेन पहले चैनल को subscribe कर दें पहले अगेन प्रेस करें ताकि लीटेस वीडियो की notification आपको मिलती रहें और साथी मैं वीडियो को भी like करते चले तो यहां पे हम eDrive के अंदर जो है new folder तो राइट क्लिक open with code और यह project जो है visual studio code में open हो जाएंगा यहां पे आप देख सकते project हमारा open हो चुका है अभी इसके अंदर कोई भी यहां पर folders या file नहीं है इसलिए empty show कर रहा है तो हम क्या करेंगे यहां से जाएंगे टर्मिनल पर और हमारे package को initialize करेंगे यहां पर मैं इसको clear कर देता हूँ make sure आप जाए directory के अंदर हो तो हमारे project का नाम है eos-merl यहां पर हमको लिखना है npm init तो यह क्या करेंगा यहां पर package.json को initialize करेंगा तो यहां पर आपसे कुछ question पूछेंगा जैसे के आपके package का नाम क्या है तो मैं as it is रहने देता हूँ enter version भी same description यहां पर eos-merl app enter और हमारा entry point रहेंगा server.js की file enter press कर लिजे test command हमको नहीं चाहिए enter repository भी हम यहां पर अभी add नहीं करेंगे keywords भी हमको नहीं चाहिए author में हम यहां लेते है tech info yt और इसके बाद मैं license यहां पर मैं कर लेता हूँ enter और Indian हमारे पास पूछेंगा कि यह सारी चीज़े सही है या नहीं तो simply हम yes पर click कर देंगे तो देखिए package.json की file यहां पर create हो जाएंगी और अगर आप इसको open करेंगे तो यहां पर चीज़ नोटिस करिए कि जो चीज़े हमने यहां पर provide की थी ना वह as it is यहां पर आ रही है अब package.json में क्या है यहां पर देखिए script है script का मतलब क्या है कि यहां पर कुछ चीज़े हम को run करानी है जो कि हम आगे देखेंगे script हम को changes करने है तो उस command की मदद से हम क्या कर सकते है हमारे server को run कर सकते है फिर node 1 के through कर सकते है या पिर cedar script होंगे हमारे पास तो उसको भी हम यहां पर script देदेंगे इसे के साथ में यहां पर नीचे dependencies का आएंगा अभी फिलाल यहां पर कुछ भी नहीं है अब हमको यहां पर dependencies को download करना है तो इस project में हम क्या करेंगे Express का use करने वाले है Express तो आई hope आपको पता है Node.js का framework है REST API को create करने के लिए कोई भी अगर आपको package search करना है तो आप npmjs.com पर visit करें और यहां से आप search कर सकते हैं और भी बहुत सारी चीज़े इसको कैसे यूज करना है तो सारी चीज़े आपको यहां पर मिल जाएंगी इसी तरीके से installation command भी आपको मिल जाएंगा और यहां पर उसकी official repository या फिर official website भी आपको यहां पर मिल जाएंगी तो आप check-out कर सकते हैं इसके बाद में हम जो है mongos का use करेंगे क्योंके mongodb हमको use करना है तो mongos सबसे best package है mongodb database को access करने के लिए क्योंके इसमें हमको बहुत सारे functions मिल जाते हैं जिसकी मदद से हम easily mongodb से connect हो सकते हैं तो इसके बारे में भी आप यहां पर check-out तो वहां पर course का इस्तेमाल हो तो यहां पर यहां पर इसका भी इस्तेमाल करेंगे रहा पर body parser भी हम बाडी पारसर नो पर भी इस्तेमाल करेंगे तो बाडी पारसर बाड़ा यूज़ होता था लेकिन आप जो है अगर एक्सप्रेस के साथ में यहां पर मॉर्गन का यूज करेंगे, मॉर्गन क्या है यहां पर अगर हमारे पास REST API है और हम उसको टेस्ट कर रहे हैं, तो यह सिर्फ टेस्ट परपस के लिए हम क्या कर सकते हैं, उसको चेक कर सकते के हमारा जो URL है वो बराबर से हिट हुआ है नहीं, या कितना टाइम उसन यह सिर्फ development purpose के लिए है, सिर्फ dev server में है हम इसका इस्तेमाल करेंगे, उसके बाद में है .env, देखिए जब भी हमारे application में कुछ confidential data हो, जैसे कि हमारा database, payment gateway या पिर कोई keys, json tokens, etc. तो बहुत सारी चीज़े होती है, जो कि हम user से directly share नहीं कर सकते हैं, तो उसको हम क्या करते है .env file में add करते हैं, और इसके बाद में server पे भी वो secure रहती है, यानि कि वो exposed नहीं होती है, तो हमारा code secure रहता है, तो यहां पर मैं सब कुछ explain नहीं कर पाऊंगा, तो आप खुद से भी यहां पर explore करने की कोशिश करें, इसके बाद में हम क्या करेंगे, node 1 का use करेंगे, तो node करने के लिए हम क्या करते हैं, node 1 का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि react की application में हमको hot reloading का function मिलता है, यानि कि on safe जैसे हम करते हैं, तो automatically हमारा code compile हो जाता है, और output हमको display होता है, तो same functionality हम node 1 के through access कर सकते हैं, तो इसको क्या करना पढ़ेंगा, आप तो इसको locally install कर सकते हैं, या फिर globally install करें, क्योंकि फिर बार बार आपको जो है, यहाँ पर इसको install करने की जरुरत नहीं पड़ेंगी, और अगर आप node developer है, तो recommended है, कि आप जो है, यहाँ पर इसको globally install करें, तो यह इसकी command है, npm install dash g node mode, तो इसको copy करें, और command prompt में आप paste करें, तो कहीं पर भी paste करें, और इसक copy करना पड़ेंगा, तो उसका scope क्या रहेंगा, सिर्फ project की हद तक रहेंगा, जैसे कि हमारा भी POS Murn project है, तो इस हद तक ही इसका scope रहेंगा, तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर यह सारी dependencies को download कर लेंगे, तो आपको लिखना है npm, install के लिए i shortcut में है, सबसे पहले हमारे पा सकता है, कभी कबार हम से कुछ mistake हो जाए, body parser, colors का module है, फिर dot env है, और I think इतने काफी है, one, two, three, four, five, six, seven packages हम install कर रहें, one, two, three, four, five, six, seven, और node 1 तो install नहीं कर रहें, node 1 अल्रेडी मेरे पास भी install है, तो आप इसको as a dev में add कर लें, यह रहा node 1, dev अगर आप use कर रहें, तो सिर्फ आप इतना command यहाँ से copy करें, या फिर पहले इन सब को कर लें, उसके बाद में node 1 को install करें, तो ज्यादा बेटर है, तो इतने सारे packages को हम install करेंगे, enter press करें, make sure internet से आप connected हो, तो यह सारे packages जो है, यहाँ पर install होना चाले हो जाएंगे, और यहाँ पर अगर आप notice करेंगे, तो note underscore module का एक folder बन जाएंगा, जिसमें यह सारी dependencies रहेंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं, अभी यह folder create होना start हो चुका, तो जब तक यह finish होगा, तब तक जो है, आप इसको छेड़ेना, तो देखिए, यहाँ पर यहाँ पर इस folder को expand करेंगे, तो देखिए, यहाँ पर बहु करेंगे, तो MVC pattern अगर आपको नहीं पता, तो simply आप Google कर सकते हैं, देखिए, एक architecture है, जो के software companies में, web development companies में, जो है, follow किया जाता है, ताकि code को अच्छे से manage कर भाए, तो और भी details में, अगर आपको जानना है, तो आप Google कर सकते हैं, यहाँ पर नीचे comment करें, हम एक separate इसके रहेंगे, तो इस folder के अंदर हम उसको add करेंगे, उसके बाद में हमको क्या करना है, root में, controller के नाम से जो है, folder बनाना है, तो controllers क्या है, functions को simply हम controllers कहते हैं, तो कैसे काम करता है, वो भी आगे देखेंगे, कोई दिकत नहीं, फिर हमारे पास होते है models, क्योंकि यहाँ पर NoSQL database होत उसी के बाद में हमारे पास होता है middleware, so middleware क्या है, यह भी functions है, तो next function को हम middleware कहते है, अगर हमारे पास है, तो इसमें रखेंगे, नहीं तो कोई दिकत नहीं है, सिर्फ यहाँ पर pattern को follow कर रहे है, इसलिए हम सारी चीज़े create कर रहे है, तो हमारे पास क्या है, MVC में क्या आत करेंगे, यहाँ पर एक server create करेंगे, उसको एक बाद टेस्ट कर लेंगे, तो आपको क्या करना, एक new file create करना है, server.js के नाम से, क्योंकि हमने यहाँ पर package.json में भी अगर आपने देखा हूंगा, तो server.js की हमारी main file है, और यहाँ पर अगर आप देखेंगे, तो dependencies का object बन मेरे पास already बहुत सारे extensions यहाँ पर install है, तो हो सकता है, आपके पास ना हो, तो उससे आपको थोड़ा सा मेरे coding में और आपकी coding में फरक नजर आए, तो मैं नहीं चाहता कि आप कहें कि यार तेर उसमें ऐसा कैसे हो रहा है, और मेरे पास यह चीज क्यों नहीं हो रही है, तो यहाँ पर जैसे आप कोई भी tag open करेंगे, तब उसका closing tag भी साथ ही में आपको मिल जाता है, तो इसको कैसे use करना है, नीचे documentation आपको मिल जाएगा, उसके बाद में auto import का भी extension है, तो इसमें हम क्या कर सकते है, simply अगर आप file का नाम लिखेंगे, और suggestion में आपको show करेंगा, उस पर click करेंगे, तो उस file का location automatically import हो जाएगा, उसी के साथ में यहाँ पर auto rename tag है, अगर आपके पास कुछ changes आपको करना है tag के अंदर, तो आप इस auto rename tag का use कर सकते है, तो self explanatory है, easily जो है नाम सही समझ में आ रहा है, कि यह चीज क्या करती है, उसके बाद में है bracket pair colorizer, I think यह भी latest update म इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, तो इससे क्या होगा, यहाँ पर देख सकते हैं, तो इससे क्या होगा, यहाँ पर देख सकते हैं, तो इससे क्या होगा, यहाँ पर देख सकते हैं, तो इससे क्या होगा, कि यह किस चीज का block है, और कहां पर यह खतम हो रहा है, उसके बाद में के लिए मैंने यहां पर material theme यूज की है तो theme का section मैं आपके ऊपर छोड़ देता हूँ और .env का एक extension है तो इसमें क्या होता है थोड़ा colorful हमको जो है .env में जो हम variables define करते हैं वो colorful दिखाई देते हैं उसके बाद में यहां पर react के लिए है यह 7 react redux native snippet तो इसमें बहुत सारे shortcuts हमको मिलते हैं और काफी हमारा यहां पर time बचता है तो इसका official documentation आप ज़रूर देखे क्योंके shortcut यहां पर अभी इसने define नहीं किया है यहां पर अगर आप क्लिक करेंगे तो इसका page open हो जाएंगा मैं नहीं चाहता भी इसको open करना आप खुछ से इसको explore करें उसके बाद में ES Lint है ES Lint तो आपको पता होगा यह linter है कुछ भी हमारे से कोई mistake होती है या फिर variable हम लिखके छोड़ देते हैं तो इसको यह highlight करता है हम इसको disable भी कर सकते हैं लेकिन अगर आपको यूज करना है तो अच्छा है काफी आपको इसमें help मिलेंगी project के अंदर और इसके बाद में देखी HTML to JSX यह भी काफी popular package है अगर हमको code copy paste करना रहा क्यूंकि normal HTML तो react में नहीं चल दी तो इसको हम क्या कर सकते हैं normal HTML को JSX में convert कर सकते हैं इस package की मदद से हैं तो इसको भी install करके रखे बाद में देखेंगे इसको कैसे use करना है और फिर live server तो जरुरत नहीं है आपको material icon theme आप यूज कर सकते हैं जैसे कि अगर आप यहाँ पर देख रहे हैं तो यह material icon theme की वज़ हम Mongo TV को जो है जैसे compass में use करते हैं वैसे VS code में भी use कर सकते हैं इस पर आप click करेंगे तो यहां से भी connect हो सकते हैं इनकस अगर आप ज्यादा familiar है तभी आप इसको use करें और यहाँ पर path intelligence तो इसकी तो कोई जरुरत नहीं पीकॉक की भी जरुरत नहीं प्रिटियर का plugin है यह आ आप क्या करें सेटिंग में जाए जरें इसको इनेवल कर देना आपको आपके इसमें नहीं होंगा आप इसको एनेवल कर लें तो जब भी आप ctrl s करेंगे तो आपका जो टॉक्यमेंट है वह automatically जो हैं फॉर्मेट होता रहेंगा तो इससे जो है आपको भी कोई दिक्कत नह हैंगी क्योंकि मेरे पास format on save है जानी कि मैं save करता हूं तो auto format हो जाती है document तो काफी useful है आप इसका use कर सकते हैं और काफी आपका जो है इसमें time बचेंगा अगर आप खुद से भी करना चाहते हैं तो better है start में आप खुद से ही करें उसके बाद में थोड़ा experience हो जाए तो यहां पर हमको क्या करना है जितने भी पैकेज हमने install किया है उनको जो है import करना है तो यहां पर आपको लिखना है const और यहां पर हम express को import करेंगे और यहां पर हम ES5 का use करने वाले है अगर आपको ES6 यूज करना है तो फिर आपको जए SM का package जह है यहां पर इंस्तॉल करना फाइल क्रिएट कर लेंगे और यहां पर मैं Morgan अट कर देता हूं Morgan इक्वल टू रिक्वायर अफ मॉर्गन पैकेज तिर बॉड़ी पार्सर है const बॉड़ी पार्सर इक्वल टू रिक्वायर ऑफ बॉड़ी पार्सर उसके बाद में कॉर्स था अपने पास तो कॉर्स को भी यह पर इंपोर्ट कर लेंगे सारे मॉड्यल सहां को जाये आंपर इंपोर्ट कर देना है इसरे के साथ में क्या करेंगे डॉड़ी को भी आड कर देंगे dot Env equal to require of.env.env और colors बही था तो colors को हम directly require कर सकते है require of colors package कि compelled इसे सिर्फ डेफ में काम करने वाला है यहां पर express हो गया Morgan, BodyPurse, Cores Mongos अभी नहीं चाहिए मौंगोस नहीं करेंगे यहां पर तो हो चुका है यहां पर क्या करेंगे रेस्ट अबजेक्ट क्रिएट कर लेंगे यहां पर लिखना है रेस्ट अबजेक्ट const app is equal to express तो express की सारी चीज़े अब जहें इस rest object में है इसके बाद में हम यहां पर middlewares create करेंगे तो पहला middleware रहेंगा हमारे पास app.useof course course हम यहां पर use करेंगे courseof उसके बाद में app.useof bodyparser यहां पर आपको लिखना है bodyparser.json और साथी में URL encoded भी कर सकते हैं app.useof bodyparser.url encoded और यहां पर इसके अंदर extended हम कर सकते हैं extended आपको करना है और इसके बाद में यहां पर express का भी यूज कर सकते हैं तो express में हम को json का मिल जाता है method तो app.use express.json तो दोनों भी चीज़े हम यहां पर use कर सकते हैं उसके बाद में हम यहां पर morgan का यूज करेंगे तो app.useof morgan और morgan के अंदर हम को जो बहुत सारी चीज़े मिलती है यहां पर dev का यूज करेंगे तो कैसे काम करते हैं वो भी थोड़ी दिर में देख लेंगे हमारे middlewares तो सारे ready हैं अब हमको यहां पर routes getoff यहां पर सबसे पहले है url path उसके बाद में होता है callback function जो कि हमको request and response रिसीव करके देता है और इसको हम access कर सकते हैं तो slash रहेंगा मतलब यह route पे रहेंगा तो यहां पर response send कर सकते response.send send में हम string बेज़ सकते हैं HTML का data भी बेज़ सकते हैं h1 कर देता हूं और यहां पर भी h1 मैंने close कर दिया और इसके अंदर हम यहां पर add कर सकते हैं pos backend save कर लेते हैं अब यहां पर हमको इसको listen करना है listen मतलब क्या है कि इसको कोई ना कोई port पर run करेंगे और उसको हम access करेंगे इसके लिए हम use करते है app.listen तो थोड़ा सा उपर ले लेता हो और यहां पर हम क्या करेंगे एक variable बनाएंगे const port equal to port के लिए हम क्या करेंगे root में एक new file create करेंगे इसका नाम हम रखेंगे .env और इसके अंदर हम port create करेंगे port equal to यहां पर हम 8080 कर देते port को और इसको आप save कर ले और यहां पर हम क्या करेंगे .env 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 अब मानली जी हमारी जो वेबसाइट है एपलिकेशन है वो कोई दूसरे सर्वर पर होस्ट है अब वहाँ पर थोड़ी न हमको 8080 मिलेंगा अब वह जो हमको असाइन करके देंगा वह हमको यूज करना है तो इसके लिए हम यहां पर प्रोसेस.env का यूज कर रहे हैं अगर यह मिलता है तो ठीक नहीं तो भाई 8080 यूज कर लो तो यह हम यहां पर define कर रहे हैं इसके बाद में हम क्या करेंगे यहां पर add कर देंगे port को तो port configure हो गया और यह हमको देता है callback function जिसके अंदर हम जो है console.log कर लेंगे console.log और यहां पर हम क्या करेंगे backtick का यूज करेंगे और इसके अंदर add कर देंगे server learning on port फिर template literals का use कर लेंगे तो dollar और यहां पर process.env यहां फिर directly port भी हम add कर सकते हैं तो मैं करता हूँ directly port add कर देता हूँ और इसको हम save कर लेंगे अब इस file को हमको run करना है अब मैंने पहले क्या कहा था आपसे कि अगर हम direct note की मदद से करेंगे न तो बार बार हमको जब भी इसमें changes करना रहेंगे तो server को भी restart करना पड़ेंगा तो हम क्या करेंगे यहां पर package.json की file में जो script है हमारे पास तो इस script को अब हम change करने वाले हैं जैसे कि यहां पर मैं लिखता हूँ start और इसके अंदर हम लिखेंगे node की मदद से server.js की file को run कराएंगे अगर node की मदद से कराएंगे क्यूंकि in future हूसक स closure.js कि अभी किसर उप्रर की एक command ॡक्ररा चंंग कर देंगे और यहां पर हम क्या करेंगे नोड मान का यूज करेंगे, नोड मान, फिर इसके बाद में server.js की file यहाँ पर हम run कराएंगे, इतना लिखे आप इसको save कर लें, और save करने के बाद आपको जाना है terminal में, new terminal, और यहाँ से थोड़ा ऊपर कर लेता हूँ मैं, इसको clear कर लेंगे, फ़हले node की मदद से इसको run कर करेंगा, इस node की मदद से जाए execute करेंगा, और I think हमने colors भी add किया था, तो colors हम यहाँ पर add कर देंगे, तो इस console.log के अंदर, यहाँ पर हम क्या करेंगे, कॉमा लगाएंगे, और यहाँ पर color का use करेंगे, तो color में हम क्या कर सकते, bg, और इसको कर देंगे, तयान कर देते हैं और फिर dot लगाएं, और यहाँ पर text जो है, उसको change कर देंगे, वाइट कर लें, और इसको save कर लें, और यहाँ पर आप क्या करें, npm start की command को execute करें, अगर सब कुछ सही रहा तो यहाँ पर हमको show करेंगा, और यहाँ पर कुछ मिस्टेक है, I think, यह जो function हमारा बरावर से execute न लेकिन यह जो color है, तो इसको dot लगाना पड़ता है, तो dot लगा देंगे, save, तो दीखिए यहाँ पर, मैंने जैसे save किया, तो यहाँ पर changes नहीं मिले, तो यह node की वज़े से हमको disadvantage मिलता है, तो आप क्या करें, ctrl c press करें दो बार, और इसको clear कर दे, अब हम जहाँ node 1 के थूर वो run कर रहा है, port 8080 पर, इसको check कर सकते हैं, मैं करता हूँ, यहाँ पर visit करता हूँ, localhost, 8080 है हमारा server, तो यहाँ पर type करता हूँ, 8080, और यहाँ पर enterprise करेंगे, तो देखिए, EOS backend, जो कि हमने यहाँ पर response में add किया था, और यहाँ पर देखिए, Morgan का फायदा क्या है, कि यहा इसने time लिया है, तो यह सारी चीजें यहाँ पर show करती है, यहाँ पर status code भी देख सकते हैं, तो यह सारी चीजें अभी हमको set करना है, तो basic route तो हमारा create हो चुका है, तो यह काफी basic routing थी, तो ऐसी routing तो हम नहीं देखेंगे, जो routing actual project में use होती है, companies में कह लीजी या पर freelancing में, तो हम वह use करेंगे, तो यहाँ पर मैंने सिर्फ समझाने के लिए इस तरह से एक route create किया था, तो यह route जो था ना, कहा गया, sorry, यह वाला, यहाँ पर सिर्फ test purpose के लिए मैंने add किया था, अभी हम क्या करेंगे, मौंगो DB को setup कर लेंगे, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक new करेंगे, तो function हमको बनाना पड़ेंगा, और उसके अंदर URL और DB दोनों को हमको यहाँ पर manage करना है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक function create करेंगे, लेकिन उससे पहले हमको mongoose को यहाँ पर import करना पड़ेंगा, तो const mongoose equal to require of mongoose, और साथ ही में हमको क्या करना है, यहाँ .env की file में, जो है, uri बनाना है mongodb के लिए, तो यहाँ पर लिखेंगे mongo underscore uri या फिर url, तो uri जादा तर use होता है, अब अगर आप atlas use कर रहे हैं, तो वहाँ पर आपको connection string मिलेंगा, तो आप उसका use कर सकते हैं, या फिर अगर आप local use कर रहे हैं, तो आपको लिखना है mongodb, colon, slash, slash, localhost, colon, 27017, और इसके बाद में database का नाम, तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ, POS, तो point of cell system के लिए हम यहाँ पर POS database use करेंगे, तो इसको आप save कर ले, और जब भी .env file में अगर आप change इस करें, तो आप क्या करें, server को restart करें, तो फिलाल मैं server को close ही कर देता हूँ, cls, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, function create करेंगे database को connect करने के लिए, साथी में हम क्या करेंगे, यहाँ पर colors का package import कर देंगे, तो require of colors, और यहाँ पर connect db का function create करेंगे, तो connect db func, और इसमें आपको क्या करना है, यहाँ लिखना है const, और फिर function का नाम, तो यहाँ पर मैं लिख और कुछ भी हम यहां पर argument pass नहीं करेंगे और अच्छे से error को handle करने के लिए हम क्या करेंगे यहां पर try catch block का use करेंगे तो catch में हमको क्या करना है simply जा है console.lock करना है जो भी error आता है तो यहां पर हम उसको console.lock करेंगे और पूरे process को हम यहां पर with failure जो है exit करा देंगे तो process.exit sorry emit नहीं यह रहेंगा exit और इसके अंदर आपको one pass कराना है तो exit with failure यहां पर show करेंगा अब यहां पर देखिए try के अंदर हमको क्या करना है यहां पर connect करना है mongodb database से क्योंकि mongodb itself एक server है इसे लिए हम यहां पर async await का syntax यहां पर एक variable हम बना लेंगे कौन के नाम से और यहां पर हमको क्या करना है await करना है await किस चीज का करना है हमको यहां पर हमको connect करना है तो यहां पर हम लिखेंगे mongos की मदद से connect करेंगे mongos.connect और इस connect के अंदर हमको क्या करना है connection string को pass कराना है जो के हमारे पास कहां पर है .env file के अंदर है तो इसको हमको पास कराना है यहां पर लिखेंगे process.env.mongo.uri जो string आपने यहां लिखा होगा वही चीज आप यहां पर आड़ करेंगे और इसके बाद में हमको एक success response यहां पर आड़ करना है और यहां पर error के अंदर हम क्या कर सकते है colors package भी use कर सकते है तो . यहां पर हम red लिख सकते हैं और I don't think यह support कर दा है BG red तो यहां पर यह support नहीं कर रहा है तो इसको ignore कर सकते हैं simply और कहां पर है mongo.uri इसके बाद में हम क्या करेंगे console.log कर देंगे और इसके बाद में हमको यहां पर print कराना हम क्या करेंगे इस error को जो है न object के अंदर add कर देंगे तो यहां पर back tick यूज करता हूँ Error और यहां पर हम क्या कर सकते हैं जो भी error आ रहा ना उसको हम यहां पर print करा देंगे तो आपको लिखना है dollar error और इसके अंदर हमको मिलता है message तो उस message को हम यहां पर print करा देंगे और इसके बाद में क्या करता हूँ यहां पर बीजी जो है red कर लेता हूँ तो error है तो red में show होंगा तो जाद अच्छा लगता है और यहां पर हमारे पास क्या connection है अगर यह connection success हो तो भी हम क्या करेंगे console.log कर लेंगे और यहां पर आपको क्या करना है अगें backtick का use कर सकते हैं और इसके अंदर हम एक message print करा देंगे mongolDB connected और यहां पर आपकी इस अहुलेत के लिए मैं एक चीज़ आड़ कर देता हूँ कर देते हूँ यलो तो यह यलोब कलर कि टेक्स में को show करेंगे यह पर आपको b payeroka brush लेंगे उपीज्य यलोब कर सकते और इसको सेब कर लेंगे और इसके बाद 먹ना मेंGreenा यहां पर इसको export कर ना बहुत हम खalidate export और यहां पर हम कहरेंगे module.ισcion कर यूस करें हमारा create हो चुका है अब इसको हम server.js की file में import कर देंगे तो यहां पर इसको import कर ले कहां पर import कर लेते हैं इस color इसके package के बाद में const connect db equal to require of .config का folder और इसके अंदर config की file .js लिखने की जरुरत नहीं है और इस .env के बाद में आपको db को config करना है क्योंकि पहले .env जरूरी है उसके बाद में यहां पर हमको config करना है database यहां पर simply क्या करना है connect db को call कर देना है तो इतना लिखके मैं इसको save कर लेता हूँ अब हम क्या करेंगे यहां पर server को run करेंगे तो थोड़ा सा scroll up कर लेते हैं और यहां पर npm run server और enter press कर देंगे तो सब कुछ सही रहा तो यहां पर हमको connection मिल जाएंगा तो देखिए हमारा server तो on है लेकिन यहां पर database से अभी connect नहीं हुआ है यहां पर कुछ mistake है call तो हमने किया है connect DB को import भी किया है यह config है और इसके बाद में क्या करता हूँ कुछ चीज़े provide कर देता हूँ हो सकता है इसकी वज़े से दिक्कत हो यहां पर हम क्या करेंगे use unified topology को add कर देंगे तो यहां पर आपको लिखना है use unified topology देखिए यहां पर आ रहा है local host है यह तो loka host हो गया तो इस वज़े से दिक्कत दे रहा है save कर लेते हैं इसको और server को restart करना पड़ेंगा cls और npm run server तो इस टाइम तो यह काम करना चाहिए देखिए यहां पर mongodb connected local host क्योंकि मैं local host यूज कर रहा हूँ इसलिए यहां पर local host शो कर रहा है करेंगे और इसका नाम हम रखते है इसको नीशे कर लेता हूँ थोड़ा सा और यहां पर हम क्या करेंगे स्कीमा डिजाइन करेंगे तो इसका नाम आप कुछ भी रख सकते है जैसे कि कॉंस और पिर स्कीमा करना है यहां पर मैं लिखता हूँ item schema equal to mongoose और mongoose के अंदर हमको क्या मिलता है schema मिलता है तो यहां पर mongoose.schema schema क्या होता है normal json object को हम schema कहते हैं तो इसके अंदर हम key value pairs को जो है add कर सकते हैं तो इसके अंदर हम क्या करेंगे सबसे पहले name add करेंगे और name के अंदर इसका type हमको define करना है तो type और इसका type रहेंगा string इसके बाद में required की property हम add कर देंगे required और इसको कर देंगे true यानिके mandatory है इस field को fill करना उसके बाद में price add कर देंगे और इसका type जो रहेंगा वो रहेंगा number और इसके बाद में इसको भी required कर देंगे हम required true और price के बाद में हम add करेंगे यहाँ पर category टाइप इसका रहेंगा string और इसके बाद में इसको भी हम क्या करेंगे require कर देंगे true और category के बाद में हम यहाँ पर image add कर देंगे और image का type भी रहेंगा string और require इसको भी हम कर देंगे true और I think इतनी fields अभी के लिए काफी है और इसके बाद में हम क्या करेंगे देखिए यहाँ से जो schema object शुरू हो रहा है उसके बाद में हम time stamp को add करेंगे तो comma लगाए और इसके बाद में time stamp को आप जो है add करें और इसको true कर लें यहाँ पर schema create हो चुका इसको save कर लेंगे तो थोड़ा format भी हो जाएगा और यहाँ पर हम क्या करेंगे इसके बाद में जो है इसको बताएंगे कैसे बताना है हमको देखिए बहुत simple है एक variable हम create करेंगे const और फिर इसका नाम हम रखेंगे items equal to mongoose.model और इसके अंदर model का name items और आपके schema का नाम item schema और इसके बाद में इसको export कर देंगे तो module.export और यहाँ पर जो हमारा model है उसको export कर देंगे तो यहाँ पर items को हम export कर देंगे हमारा schema create हो चुका है अब हम क्या कर सकते हैं यहाँ प्राउट कर सकते हैं लेकिन एक problem क्या है कि हमारे पास कोई भी data नहीं है तो हम क्या करेंगे next dummy database create कर लेंगे तो database अल्रेडी है इसके अंदर हमारे पास data नहीं है तो उसको हम क्या करेंगे data seeder script की मदद से data को import कर देंगे और उस data की मदद से हम फिर routing perform करेंगे तो वह देखेंगे हम इसके बाद में तो आप क्या करें यहां तक के पहले इसको complete कर लें next हम क्या करने वाल है एक json की file में create कर रहा हूं उसके अंदर जो है dummy data रहेंगा और एक seeder की file हम create करेंगे और उसकी मदद से data को database में import करेंगे तो यहां पर देखें यूटिल्स के अंदर मैंने data.js के नाम से file create की है और इसके अंदर कुछ dummy items को मैंने add किया है ताकि हम इसका यूज कर पाएं क्योंकि routes देखना है अगर हमारे पास कुछ data ही नहीं रहेंगा तो फिर routes में हम क्या देखेंगे तो इसलिए मैंने एक यहां पर data के नाम से file बनाई है जिसके अंदर dummy data है तो यह file आपको resources में मिल जाएंगी तो आप use कर सकते हैं या फिर आप जो है cedar script create करेंगे तो route में हम क्या करेंगे एक new file create करेंगे और इसका नाम मैं रखता हूं cedar.js क्योंकि यह separate file है इसलिए हमने इसको separately create किया है आप चाहे तो use कर सकते हैं अगर आपको नहीं करना है तो आप directly database में जाकर manual यह सारी चीज़े create कर सकते हैं तो यहां पर हम क्या करेंग db equal to require of .env इसके बाद में हमको config function भी चाहिए तो const connect db equal to require of .config.config.config make sure आपने जो config के अंदर लिखा तरी कि यह जो function है हमारा connect db इसको हमको use करना है यहां पर दीखी बी जो है lower case में है तो यहां पर मैं इसको भी same lower case में कर देता हूँ और इसके साथ में हमको model भी चाहिए तो model भी इंपोर्ट कर ले const item model और यहां पर मैं इसको capital में कर लेता equal to require of dot slash models का folder और उसके अंदर हमारे पास है item model और इसके बाद में हमको क्या चाहिए यहां पर data की file को भी import कर लेंगे const item data और यहां पर मैंने इस नाम से export किया देखिए items है तो इसके नाम से किया है तो same मैं यहां पर use करूंगा items equal to require of dot slash utils slash data तो यहां पर imports हमारे हो चुके है यहां पर हमको configuration करनी है थोड़ी सी तो यहां पर comment कर देता हूं मैं config पहले dot env की config तो dot env.config के बाद में connect db को हमको call करना है और इसके बाद में यहां पर function लिखना है कौन सा function seed or function so const और function का नाम आप कुछ भी रख सकते हैं जैसे कि const import data equal to arrow function यह arrow function रहेंगा इसको async बना लें और try catch हम add कर देंगे तो try catch और error को पहले हम handle कर लेंगे जो भी error रहेंगा उसको console.log कर लेंगे और मैं colors package को भी import कर लेता हूं तो require of color package और अब हम इसको यहां पर use कर सकते तो console.log में हम क्या करेंगे back tick का use करेंगे जो भी error आ रहा है उसको यहां पर pass करा देंगे तो error और इस process.exit, exit with failure हमको यहां पर करना है क्योंकि यहां पर हमारा task वह fail हो रहा है इसलिए हम process.exit use कर रहे है अब try के अंदर हमको क्या करना है यहां पर await करना है, await किस चीज करेंगे हम पहले तो देखिए हमारे पास जितना भी data रहेंगा उसको हम delete कर देंगे तो यहां पर हम लिखत item model.delete many अब इसके बाद में हम क्या करेंगे यहां पर एक variable create करेंगे const और इसका नाम हम रख सकते हैं, items यहां पर कुछ और नाम दे देदे क्योंकि already हमारे पास है na items data कर लेते हैं इसको, equal to यहां पर हमको लिखना है, await करना है सबसे पहले तो await और पास जो model है item model.insert many का हमको यहां पर use करना, insert many और उसके अंदर जितना भी हमारे पास data है, data कौन सा है, data.js की file है, यह जितना भी data है, हमने कहां पर इसको add किया है, इस items के अंदर जैसको store किया है, तो यह हम यहां पर pass करा देंगे, items और अगर यह success होता है, हमको सिर्फ console.log करना है कि यह successfully import हुआ है, य जया नहीं, तो हम क्या कर सकते हैं, यहां पर add कर सकते है, statementAllItemAdding, और इसके बाद में dot लगा सकते है, bg हम कर सकते है, इसको green और क्या कर सकते हैं, यहां पर process.exit, और चीफ Excit करना है कर आदेंगे, सिर्फ Exit करना है, और कुछ भी नहीं करना है, इसको पू Indigenous saith कर रहे हैं, इसी तरीके से हम delete के लिए भी कर सकते हैं तो I hope delete आप समझ गए होंगे कैसे करना है अगर आपको नहीं समझ में आप simple जो है Google कर सकते हैं आपको वहाँ पर mail जाएंगा delete के लिए या फिर मेरे जो previous tutorials है वहाँ पर भी मैंने same इसी तरीके से delete का functions भी create किया है तो आप वह भी follow कर सकते हैं तो हम चलते हैं package.json file में और यहाँ पर इसके लिए जो है script तयार कर लेंगे तो यहाँ से आपको क्या करना है simply लिखना है seed और seed में हम क्या कर सकते हैं जो भी हमारे पास file है उसका name आपको यहाँ पर add करना है तो इसको encounter भी कर लेंगे कि क्या दिक्कत आ रही है तो टर्मिनल आप open कर ले और यहाँ से आप क्या करें थोड़ा से इसको scroll कर लेता हूँ है और यहाँ पर हम लिखेंगे npm run seed और enterprise करें अगर सब कुछ सही रहा तो हमारा data जो successfully इंपोर्ट होगा देखिए यहाँ पर successfully हमको message आ चुका है all items added तो इसको database में चेक कर लेंगे तो compass को open करें या पिर आप online देख रहे है atlas तो वहाँ पर भी आप check out कर सकते हैं यहाँ पर मैं compass का use कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं इसको connect कर दूँगा local host पर तो यहाँ पर यह connect हो रहा है और यहाँ से हमको search करना है हमारा database तो दीखिए POS इस पर click करता हूँ तो दीखिए items का हमारे पास एक collection आ चुका है इसको further expand करेंगे तो दीखिए हमारे पास data आ चुका है तो successfully हमारी data seeder script जो है काम कर गई तो अब इस data को जो है हम use कर सकते हैं और इसकी मदद से controllers और पिर different different routes हम यहाँ पर check कर सकते हैं तो test purpose के लिए data हमने add किया था बाद में हम और भी data इसमें add करेंगे so make sure आप भी data seeder script की मदद से जो है data को import करके रखे तो अब जितनी भी route है उसमें हमको यह data को use करना है तो अब हम यहाँ पर route और controller create करेंगे तो सबसे पहले हम क्या करेंगे यहाँ पर controller create कर लेंगे यहाँ पर route ज़्यादा simple है इसलिए मैं क्या करता हूँ एक new file create करता हूँ और item के लिए है तो item route.js इस file का नाम हमने यहाँ पर रखा है और यहाँ पर हम क्या करेंगे एक्सप्रेस को जो है initialize कर लेंगे तो const express equal to require of express और इसके बाद में router object हम यहाँ पर create करेंगे const router equal to express.router और यह method है इसलिए हम यहाँ पर इसको parenthesis में wrap कर रहे हैं इसके बाद में इसको export कर देंगे तो module dot exports equal to router तो अब इसको हम कहीं से भी use कर सकते हैं तो इसके अंदर हमारे पास routes रहेंगे तो यहाँ पर आपको लिखना है routes तो first one रहेंगा get के लिए तो यहाँ पर मैं method add कर देता हूँ method रहेंगा get और यहाँ पर हम एक route create करेंगे router फिर इसके बाद में dot फिर get तो इसमें क्या करेंगे हम सारा का सारा data जो हमने भी seat किया था उसको जहें get करेंगे तो इसके अंदर हम क्या करेंगे end point को create करेंगे तो slash get item कर लेते हैं और इसके अंदर रहता है callback function तो callback function हम यहाँ पर नही लिखेंगे हम क्या करने वाले है controller में जह है callback function create करेंगे और उसको यहाँ पर सिर्फ call करेंगे तो controller के अंदर हम पर करेंगे एक file create करेंगे controller new file और इसका naam हम रख सकते है itemController.js और इसके अंदर हमको function create करना पड़ता है, तो साथ ही में हम इसको export करते चलेंगे, export const और इस function का नाम हम रखते थे, get item controller equal to arrow function, फिलाल arrow function बना कि इसको save कर लेते हैं और ये object रहेंगा, और इसको import करेंगे हमारे route के अंदर तो यहाँ पर आपको लिखना है, get item controller, देखिए, suggestion में show कर रहा है इसको save कर लेते हैं, अभी कोई error नहीं आएंगा, और terminal भी मैं वापस से चालू करूँगा पहले हम क्या करते हैं, controller में function create कर लेते हैं, तो function create है, इसके अंदर logic लिखना है तो इसको async बना लेंगे, और यहाँ पर हम क्या करना है, request and response को जाए handle करना है और इसके अंदर हम क्या करेंगे, सबसे पहले get करेंगे जितने भी items है, तो try catch का हम इसमें use कर सकते हैं, तो try catch और catch के अंदर simply हम console.lock कर लेंगे, जो भी error आता है, इसको हम यहाँ पर print करा सकते हैं इसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक variable बनाएंगे, const और इसको कर देते हैं items क्यूंकि हम इसमें items receive करेंगे और यहां पर यह कहां से आएंगा हम वेट कराएंगे हमारे पास है item model so इसको import करना पड़ेंगा तो हम क्या करते हैं टॉप पे इसको import कर देंगे const item model equal to require और यहां पर जाना है हमको dot dot slash film models का फोल्डर इसके अंदर हमारे पास item model तो इसके अंदर हमको बहुत सारे methods मिलते हैं तो इसके बाद में dot लगाए dot के बाद में हमको क्या करना है हम पर find करना और सब कुछ find करना इसलिए directly हम find का method यहां पर call कर रहे हैं और यह success होंगा तो यहां पर हमको response मिलेगा तो यहां पर status आप send कर दे rest.status of 200 that means ok request और यहां पर हम send कर लेंगे send क्या करना हमको जितने भी हमको items मिल रहे हैं जो कि हम यहां पर get कर रहे हैं तो उसको हम यहां से response में send कर रहे हैं और यहां पर हमारा controller तयार है और हमारा route भी तयार है अब इसको हमको server.js की file में add करना है तो ऊपर आप क्या करें यहां पर directly आप routes है यहां पर तो इसमें हम क्या करेंगे यह default route में remove कर लेता हूँ और यहां पर हम सबसे पहले इसको require करेंगे const और इसका नाम आप कुछ भी रख सकते हैं यहां पर मैं क्या करता हूँ directly app.use का इस्तेमाल कर लेता हूँ app.use और इसके अंदर पहले हमारे पास होता है url pattern तो api slash items और इसके अंदर रहेंगा get item और इसके बाद में हम directly require का function यहां पर लिख सकते हैं और require के अंदर हमको क्या करना है हमारे route का नाम देना तो dot slash routes का folder इसके अंदर हमारे पास है item route इसको save कर लेते हैं और इसको test कर लेते हैं पहले terminal पर जाईए और यहां से हम server को run करेंगे और postman tool की यहां पर हमको जरुवत पढ़ेंगी क्योंकि हमारे पास अभी front end नहीं है तो यहां पर मैं इसको run करता हूँ NPR run server तो यहां पर हमारा server run हो जाएंगा अगर कोई error नहीं है तो तो यहां पर हमारे पास error है देखिए import statement हमने कहीं पर लिख दिया है देखिए हम यहां पर ES6 का use नहीं कर सकते मैं आपसे पहले ही विका है और यहां पर auto import की वज़े से यह issue हुआ है तो हमको इसको करना है const और from के बदले यहां पर हम require का syntax use करेंगे so require और इसको parentheses में wrap कर लेंगे यहां पर यह parentheses close हो रहा है save और यहां पर controller में हम क्या करेंगे export const है ना इसके बदले module.export कर देंगे module.exports और इसके अंदर as a object हम pass करा देंगे get item controller को save कर लेते हैं इसको और आप यह सही से काम करना चाहिए तो दिखिए यहां पर बराबर से यह server run है port 8080 पे और MongoDB से भी connected है तो आप क्या करें पोस्टमेंट टूल को open करें तो यहां से मैंने पोस्टमेंट टूल को open कर लिया है तो थोड़ा सा इंटरफेस चेंज आपको नजर आ सकता है डिपेंड करता है कि आप यह वीडियो कब देख रहे हैं क्योंकि इसका यूई थोड़ा सा चेंज होता रहता है और यह जो थीम है वो डार्क थीम है तो यहां से हम क्या करेंगे एक new create करेंगे folder तो प्लस पर क्लिक करें और हमारे folder का नाम हम क्या करेंगे वहले मैं इसको rename कर लेता हूँ क्योंकि मेरे पाथ दूसरे project भी थे यहां पर तो से confusion हो सकता है तो यहां पर मैं क्या करता हूँ इसका नाम कर देते हैं तो यहां पर प्योस मर्न और इसके अंदर एक request हम create करेंगे और इस request का नाम रखेंगे हम get item औ यह URL को हम जब हिट कराने वाले हैं तो यह कैसे आ रहा है देखिए हमने क्या किया यहां पर छोड़ा सा इसको नीचे कर लेते हैं तो URL कैसे हिट होंगा आपका जो domain है तो फिलाल हम localhost पर test कर रहे हैं इसलिए यहां पर हमारे पास है localhost और port हमारा है 8080 उसके बाद में हमारा यूज कर रहे हैं यहां पर हमने इसके बाद में लिखा get item और इसको अब हेट कर आएंगे तो यहां पर हमको जो है JSON object मिलना चाहिए जो भी data हमने seed कर आया था ना वो data हमको यहां पर show होना चाहिए तो send पर click करता होगा तो देखिए यहां पर बराबर से आ रहा है देखिए status 200 कितना time लिया इसने और कितना size यह भी यहां पर मिलता है तो अगर आपको in detail जानना है postman tool तो already मेरे channel पर complete playlist है तो आप watch कर सकते हैं तो यहां पर हमको array of object मिल चुका है जो के हमने seeder script के मदद से database में store कर आया था आप जाए तो cross check भी कर सकते हैं इसको database open करें और इसको check कीजिए कि सही हमको result मिलता है या नहीं अगर in case मैं यहां पर कोई wrong URL path add करूंगा जिसे item में से M मैंने remove कर दिया और send पर click करता हूँ तो देखिए यहां पर error आ गया है तो हमने यहां पर get कर लिया इसी तरीके से हमको post, post, delete सारे के सारे methods यहां पर देखने हैं तो अब हम क्या करेंगे यहां पर post request देख लेंगे यानि कि हमको items को add करना है तो कैसे करेंगे दिखिए पहले इसको क्या करते हैं यहां से save भी कर लेते हैं तो next time जब भी इसको open क करेंगे तो यह as it is जो है show करेंगा हम चलते हैं यहां पर और post के लिए हम एक route create करते हैं तो यहां पर मैं लिखता हूँ method और method हमारा रहेंगा post और यहां पर हमको router.post का use करना है ताके हम data भेज पाए और इसका endpoint क्या कर लेते हैं यहां पर लिखेंगे add-item एक new controller हमको create करना पड़ेंगा इसका नाम हम रख देते है add-item controller और इसको जो है ऊपर import भी करके रखेंगे चाहिए और इसको अभी create करना है तो यहां पर हम क्या करेंगे? create लेगे इस function के बाद में हम कर सकते हैं और यहां पर चाहे तो comment भी कर सकते है get आईटम्स इसके बाद में add-itemps, तो यहां पर हम function create कorkेंगे const add items controller arrow function इसको बना लेते हैं और इसको save कर लेगे और यहां से इस model को भी save कर लेंगे, model नहीं, model कट कर देता हूँ है, यहां पर जो route है, उसको save कर लेंगे, तो यह बराबर से जो है, यहां पर save हो जाएंगा, एक बर चेक कर लेते हैं, देखिए, यहां पर कुछ mistake हो आए, controller में हमने इसको export नहीं किया, तो export कर लेंगे साथी में, अब यह export भी हो चुका है, तो कोई error हमको आप देखने नहीं मिलेंगा, अब directly हम इसका use कर सकते हैं, तो यहां पर हम क्या करेंगे, देखिए, अब इसका नाम मैं रखता हूँ, पोस्ट इक वल्टू अवेट करना है, अवेट किस चीज करेंगे हम, हमारे पास item model है, तो item model का use करेंगे हम, और इसके बाद में हमको क्या करना है, यहां पर जो भी हमारे पास data है, उसमें जो है, सेव कराना, तो सेव का भी मैथड आता है, तो मैं कहा करता हूँ, पहले जो है, एक new यहां पर एक model create कर लेता हूँ, model मतलब क्या है, कि जो भी data है, इसको हम new item नाम दे देते हैं, मैं इसको पूरा ही कर लेता हूँ, response new item equal to new keyword में यहां पर आड़ कर रहा हूँ, और इसके बाद में यहां पर हमारे model का save का method हमको call करना है, और अगर यह success होता है, तो हम क्या करेंगे, यहां पर response send करा देंगे, rest.status, status of 201, और इसके बाद में send करा देंगे हम, send क्या कराना है आपको, यहां पर हम क्या करा देंगे, एक message print करा देंगे, item saved, created कर देंगे, item created successfully, और इसको save कर लेते हैं, और अगर error आता है, तो catch में हम क्या कर सकते हैं, error भी send कर सकते हैं, तो मैं यहां पर एक response send कर देंगे, rest.status, status of 400.send, और यहां पर message हम print करा सकते हैं, जो भी error है, उसको print करा सकते हैं, यहां पर लिखता हूँ, error, और उसके बाद में, comma लगा के, जो भी error आ रहा है, इसको मैं यहां पर print करा दूँग, save कर लेते हैं, और server द लेता हूँ, या फिर इसको रहने देता हूँ, new tab open करूँगा, या फिर आप क्या कर सकते हैं, इस प्रोजेक्ट पर click करे, write, add new request पर click करे, और इसका नाम आप रख सकते है, post, add item, और यहां से method जो रहेंगा, वो रहेंगा, post, और यहां पर URL, same रहेंगा, तो आप क्या करें, यहां से शुरूर, localhost का use करें, API है, और फिर इसके बाद में आपको लिखना है, item, जो हमने पहले लिखाता, देखिए, यहां पर get करते time लिखाता, same है, बस last का इतना वाला change रहेंगा, तो इसी को मैं copy paste कर लेता हूँ, ताकि कोई spelling mistake ना हो, और इसके बाद में यहां पर add item कर लेंगे, add dash item, और यहां से आपको click करना है body पर, इसके बाद में raw data, और यहां से आपको json पर select करना है, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, यहां पर json object create करेंगे, इसके अंदर हमारे पास है name, name के अंदर मैं क्या कहता हूँ, यहां पर लिखता हूँ test, इसके बाद में ह इससे पहले था, तो प्राइट पर देता हूँ है, प्राइस नंबर में है, तो उसको टू कर लेता हूँ है, फिलाल के लिए और यहां पे इसके बाद में इमेज था, तो इमेज हमारे पास अभी URL नहीं है, तो test URL कर देता हूँ है, ठीक है? database में check करते हैं, पहले हमारे पास 6 item थे, अभी हम इसको refresh कर लेंगे, तो देखिए, यहाँ पर 7 हो गया account, check कर लेते हैं इसको तो नीचे scroll करें और देखिए, यहाँ पर test का जो है add हो चुका है, तो add की functionality successfully काम कर रही है आप चाहें तो इसको delete कर लें, क्योंकि यह सरफ test purpose के लिए हमने add किया था तो यहाँ से मैं इसको delete कर लूँगा अब वापस से 6 हो चुके हैं अपने पास यहाँ पर आप देख सकते हैं, document count as 6 और फिर से हम यहाँ पर add करेंगे मैं क्या करता हूँ, कोई भी एक field को remove कर लेता हूँ और check करते हैं क्या add होता है नहीं तो यहाँ पर हम send पर click करते हैं तो error शो करेंगा, देखिए यहाँ पर error आ रहा है unexpected token, तो ज़्यादा हम यहाँ पर अभी error handling नहीं देखेंगे अगर ज़्यादा हमारे पास time बचता है तो error handling भी यहाँ पर देख लेंगे तो फिलाल हमारा यह successfully काम कर रहा है route और यह वापस से मैं यहाँ पर ctrl z कर लेता हूँ और इसको send तो item created successfully इसे database में चेक कर लेंगे तो अभी count 6 है इसको हम refresh कर सकते हैं तो देखिए refresh item count यहाँ पर बढ़ जाएंगा यह चीज़ स्क्रूल करें देखिए यहाँ पर 7 आ रहा है और यहाँ पर 7 शो करेंगा तो थोड़ा सा यह late काम करता है लेकिन यहाँ पर जो अगर हम database को open कर ले तो उसमें सही से शो करता है तो successfully हमने यहाँ पर add कर लिया है तो यहाँ पर हमने add और post की functionality देख ली है backend में तो हम थोड़ा सा और front end पर भी काम कर लेंगे तो यहाँ पर दीखिए रूट में मैं क्या करता हूँ इसको folder में reveal कर लेता हूँ reveal in file explorer तो यह हमारा folder main है और इसके अंदर पूरा backend का code है तो इसी के अंदर हम क्या करेंगे command prompt को open कर लेंगे तो यहाँ पर मैं cmd type करता हूँ और इसके अंदर हमको क्या करना है client नाम से react के application को create करना है तो npx create react app और अपनी application का नाम आपको रखना है client क्योंकि यह front end है तो इसको client कहता है इसलिए हम आपके इसका नाम client रख रहे है enterprise कर लीजिए तो इस POS महन में react की application create हो जाएगी तो यह थोड़ा सा time लेती है तब तक मैं वीडियो को pause कर लूँगा और जैसे ही यह application create हो जाएगी तब मज़े वीडियो को resume कर लूँगा तो already हमारे पास visual studio code में यह open है जैसे कि आप देख सकते है client की application create हो रही है थोड़ा time लगता है तो wait करते इसके finish होने का इसके बाद में थोड़ा सा code clean up और इसको भी run करके देख लेंगे तो यहाँ पर हमारी react के application create हो चुकी है अब हमको क्या करना है इस folder के अंदर switch होना है अगर हमको backend use करना है तो हम directly root में से access कर सकते हैं लेकिन react के application को access करना है तो वो हमारे client folder के अंदर है तो cd client के अंदर आपको switch होना है और यहाँ पर मैं clear कर देता हूं इसको और npm start की command जैसे npm start लिखेंगे तो यहाँ पर localhost 3000 पर हमारी application start होंगी तो यहाँ पर आप देख सकते है starting development server तो जैसे यह compile हो जाएंगा उसके बाद में यहाँ पर message मिलता है तो हम क्या करेंगे पहले इसको check करेंगे कैसे दिखता है पिर code refactor कर लेंगे सबी को आता है लेकिन फिर भी हम यहाँ पर अपने हैसाब से एक पर देख लेंगे तो application यहाँ पर run हो चुकी है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से default हमको layout मिलता है तो totally हमको इसको change करना है और इसके बाद में हम यहाँ पर custom styling करेंगे तो चलते हैं वापस visual studio code में client को expand करें और आप यहाँ पर backend का काम नहीं है फिलान हम क्या करेंगे यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ react पर काम करेंगे तो app.css में से सब कुछ remove कर ले control all cut save उसी तरीके से index.css में से भी सब कुछ remove कर ले control all cut save और app.js है पने पास तो यहाँ से आप इसको open कर ले और इसके अंदर से header section पूरा remove कर सकते हैं और एक h1 हम यहाँ पर ले लेंगे यह एस आप और यहाँ से container की class को remove कर लेंगे आप की class को remove कर लेंगे और यहाँ से css को भी remove कर लेंगे लोगों भी remove कर लेंगे save कर लेते हैं चलते हैं वापस application पर तो देखिए सिर्फ यहाँ पर हमारे पास एक text है POS app तो मैं करता हूँ यहाँ पर जो है bootstrap को भी import कर लेंगे तो यहाँ से cdn links हम use कर सकते तो आप भी get bootstrap.com पर विजिट करें और यहाँ से js deliver पे से css और javascript की file को copy कर सकते हैं तो इसको मैं copy कर लेता हूँ और आपको जाना है public में और यहाँ पर index.html और यहाँ पर हम इसको paste कर देंगे इस comment को मैं cut कर लेता हूँ और यहाँ पर paste कर लेता हूँ save और यहाँ पर इस application का नाम में change कर लेता हूँ POS Merne Project save कर लेते हैं इसको चलते हैं वापस application पर और यह रही हमारी application तो देखिए यहाँ पर इसका font change हो चुका है तो bootstrap के साथ में by default robot font आता है तो यहाँ पर वह apply हो चुका है और यहाँ पर देख सकते हैं हमारा title भी change हो चुका है इसी तरीके से javascript की file को भी add कर देंगे हलाकि अभी इसकी जरूरत है नहीं फिर भी हम क्या करते हैं यहाँ पर इसको add कर देंगे save और javascript की file भी यहाँ पर add हो चुकी है तो successfully हमने यहाँ पर code clean up कर दिया है यहाँ पर हमको single page application भी इसको बनाना है तो हम यहाँ पर बहुत सारे package पर depend करते हैं तो वह सारे packages हमको यहाँ पर install करना पड़ेंगा तो यहाँ पर हम लिखेंगे client के अंदर switch होंगे cd client इसके अंदर switch हो गए make sure आप भी client के अंदर switch हो जाए इसके बाद में npmi, react, router, dom इसके बाद में हमको लगेंगा यहाँ पर axios यूकि network request हमको भेजना है service call के लिए axios का use करते है और इसके बाद में redux हम यहाँ पर use करने वाले है फिर react, redux and redux tank हम यहाँ पर देख लेंगे tank नहीं भी use किया तो हम यहाँ पर import करके चलेंगे ज्यादा कोई बड़ा package नहीं है यह और फिर हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर end design भी use कर सकते हैं तो थोड़े बहुत हम यहाँ पर end design के feature use कर लेंगे जैसे कि model pop-up और भी कुछ अगर लगता है तो हम इसको copy कर लेंगे तो end design क्या है अगर आपको नहीं पता तो simply आप google कर सकते हैं मैं एक बार बता देता हूँ आपको end design तो यहाँ पर आप देख सकते हैं the world second most popular react library तो हम इसका use कर सकते हैं getting start पर आपको click करना है और यहाँ से कैसे इसको install कर सकते हैं यहाँ सारी चीज़ों यहाँ पर आपको मिलेंगी और इसका css का जो है हमको use करना पड़ता है तो देखिए यह फाइल हमको भी import करना पड़ेंगा तो फिलाल हम क्या करते हैं सारी चीज़ों को install कर लिए और भी कुछ चीज़े लगती है तो हम इसको आगे चलके install कर लेंगे यह थोड़ा सा टाइम ले सकता है क्योंकि बहुत सारे packages है तो आप क्या करें तब तक इसको copy कर लें यह and css file को copy कर लेंगे और app.js में इसको add कर देंगे यहाँ पर हमने इसको paste कर लिए अभी save मत कर रही है वरना यह आरहल हमको show करेंगा और यहाँ पर यह still download हो रहा है तो install होने का आप wait करें और make sure spelling आप सबकी check कर लें कोई दूसरा package आप इसके वज़ लें तो यह जब तक install हो रहा है तो हम क्या करेंगे folder structure भी setup करके रखेंगे तो src के अंदर आप क्या करें एक new folder create करें तो right click new folder components के नाम से new folder एक रहेंगा इसके बाद में क्या करेंगे यहाँ पर pages के नाम से भी folder बनाएंगे pages रिडक्स हम use कर रहे तो उसके लिए हम एक new folder बना देंगे redux file create होगे sorry इसको delete कर लें यह folder चाहिए हमको redux तो यहाँ पर redux के नाम से एक folder है resources या फिर util के नाम से भी बना सकते तो utils पॉब्लिक के अंदर हम क्या करेंगे एक new folder बना देंगे assets के नाम से और इसके अंदर आप images videos या फिर fonts आप add कर सकते हैं तो यहाँ पर हमारा folder structure भी बन चुका है हमको अभी routing यहाँ पर देखना पड़ेंगा basic routing हम पहले start कर लेंगे homepage जहाँ पर हम listing कर लेंगे items की तो still यहाँ पर देखिए अभी तक download हो रहा है क्योंकि package जादा है इसलिए यहाँ पर time ले सकता है और depend करता internet speed पर कैसे connectivity हमारे अभी available है उसके इसाब से यहाँ पर download हो रहा है तो wait करते हैं इसके finish होने का और जैसी finish होता है तो हम यहाँ पर routing परफॉर्म कर लेंगे सबसे पहले यहाँ पर सारे packages download हो चुके है आप check कर सकते dependencies में यहाँ पर शो कर रहा है जितने भी हमने packages को install किया था वो successfully यहाँ पर download हो चुके है अब हम क्या करेंगे यहाँ पर routing देख लेंगे लेकिन routing से पहले हमको कुछ components शाहिए तो हम क्या करेंगे page के अंदर जहाँ एक new file create करेंगे और इसका नाम में रखता हो homepage .js और इसको हम क्या करेंगे arrow function बना लेंगे तो rafce react arrow function with export shortcut है इसका और यहाँ पर h1 में add कर देदाओ home page save कर लेते हैं इसको इसी तरीके से हम क्या करेंगे items के लिए create करेंगे तो items page.js इसको भी arrow function बना लेंगे rafce react arrow function with export और यहाँ पर h1 add कर देंगे item list यहाँ पर show करा देंगे save अब हम क्या करेंगे app.js में routing perform करेंगे तो इसके लिए हमको क्या करना है यहाँ पर import करना पड़ेंगा थोड़ी चीजे कहां से react router dom में से यहाँ पर लिखेंगे react router dom और यहाँ पर चाहिए browser router तो यहाँ पर add करे तो यहाँ पर route उसके बाद में route तो route क्या काम करता है container की तरह काम करता है routing perform कर सकते हैं तो इस h1 को remove कर लेते temporary और इस div को हम fragment बना देते हैं इसके बाद में हम यहाँ पर browser router का इस्तेमाल करेंगे इसके अंदर हम क्या करेंगे routes का container add करेंगे और इसके अंदर हम route perform कर सकते हैं route और self closing tag इसके अंदर हमारे पास होता है सबसे पहले path और initially empty path पर हम क्या करेंगे हमारे component को show कराएंगे तो इसके लिए हम element का use करते हैं और इस element के अंदर jsx को show करा सकते हैं यहाँ पर home page को show कराएंगे तो देखिए suggestion में show कर रहा है इस पर click करेंगे तो component भी यहाँ पर import हो जाएंगा make sure इसको self closing tag बना ले save कर लेते हैं इसको और इसी तरीके से हम क्या करेंगे एक और route create करेंगे तो route उसके बाद में यहाँ पर path रहेंगा items slash item कर देते हम item उसके बाद में element हमको show कराना है तो यहाँ पर में लेकता हूँ element और इसके अंदर जाए jsx हम show कराएंगे तो item page को हम यहाँ पर show कराएंगे तो इस पर click करेंगे तो यह भी component यहाँ पर import हो जाएंगा और इसको self closing tag बना देंगे और I think इसको भी हमको close करना है हम भूल चुके है तो देखिए यहाँ पर bracket और इसको end कर देंगे angle bracket को save कर लेते हैं और यहाँ पर इसको close कर दिया हमने अब हम यहाँ पर check कर सकते के यह चीज़े काम कर रही है नहीं तो चलते वापस application पर और POS पर चलते तो देखिए by default यहाँ पर home पे home page शो कर रहा है अब मैं करता हूँ URL हिट कर रहा था हूँ items यहाँ पर item का page हमको show ना चाहिए तो देखिए item list यहाँ पर perfectly show कर रहा है तो सारी चीज़े यहाँ पर successfully काम कर रही है अब हमको layout create करना है ताके यहाँ पर हम कुछ ना कुछ display का रहा पाएं तो यहाँ पर layout create करेंगे लेकिन उससे पहले यहाँ पर console में एक warning है अपने पास end design का कुछ तो भी issue है तो यहाँ पर हम less का use कर सकते या फिर इसको minified version कर देंगे min.css कर लेते हैं और save कर लेंगे तो warning चली जाएंगे देख सकते हैं आप यहाँ से warning clear हो चुकिए अब हम यहाँ पर dashboard का design create करेंगे तो इसके लिए हम add design का use करेंगे तो documentation में आप search कर सकते है site bar API layout.sider का इस्तेमाल करेंगे तो documentation में से search कर सकते हैं इसमें बहुत सारे examples हमको मिल जाते हैं जैसे के निचे scroll करेंगे तो देखी है यहाँ पर design हिमको मिल जाता है तो हम यहाँ पर इसका use कर सकते हैं most common जो रहेंगा हम यहाँ पर use करेंगे यह पर इस वाले को use कर सकते है यह फिर यह ठीक रहेंगा देखिए बेसिक है तो यह वाला हम यूज करेंगे तो यहां पर आप code पर click करें तो complete code यहां पर मिल जाएंगा तो इसको हमको सरफ copy paste करना है और इसके अंदर थोड़े से adjustment हमको करने पड़ेंगे तो हम क्या करते हैं पहले visual studio code में components के अंदर एक new file create करते हैं default layout के नाम से default layout.ch s और यहां पर हम क्या करेंगे उस component को copy कर लेंगे और साथी में मैं क्या करता हूँ SRC के अंदर एक new folder बनाता हूँ styles के नाम से तो सारी stylesheet हम यहां पर रखेंगे तो new यहां पर एक file create करेंगे तो जितना भी यहां से कोड है तो आप इसको कॉपी कर लें और यहां तक के है इसको हम कॉपी कर लेंगे और हमारे कोड में पेस्ट कर लेंगे यहां पर हमने इसको पेस्ट कर लिया और यहां पर क्या है दिखिए arrow function to a variable before exporting as module और साइडर का जो है यहां पर तो मैं यहां से इसको कट कर लेता हूँ हम directly क्या करेंगे function को जो है default export कर देंगे function कहां पर दिखी एक class component है तो कोई दिखत नहीं हमको सिर्फ इसके अंदर थोड़ा से changes करना है यहां पर मैं लिखता हूँ export default और यहां पर react को import करना पड़ेंगा import react from react react में से react को import कर लेंगे spelling mistake है यहां पर import react from react और कोई error है का एक बार चेक कर लेते तो कोई भी error अभी हमारे पास नहीं है इसको save कर लेंगे सेफ करने के बाद हम क्या करेंगे css को भी copy कर लेंगे तो इस default day out css है जो बचाओवा code है देखिए नीचे यहां पर यह code है इसको हम copy कर लेंगे और काफी चोटा code है कर सकते है इसको लैप कर सकते है default layout से तो default day out और component को rename करना हम भूल गए यहां पर कोई दूसरा component नहीं है साइडर demo है तो इसको हम default layout कर देंगे default layout चो हमारे फाइल के name है जैसे कि यहां पर साइड में कर लेता है यहां फिर ऊपर देख लीजिए default layout तो सेम नाम हमको रखना है और इसको हम import कर देंगे homepage में आना है आपको आर यहां पर इसको कट करता हूँ है और पेश्ट कर देता हूँ, default layout, control space तो suggestion में show करेंगा, इस पर click करेंगे, component भी auto import हो जाएगा, इतने लिखके इसको save कर लेते हैं और test करते हैं कि यह दिखता है या नहीं, तो इतना है application पर यह रही है हमारी application, इसको एक बार refresh कर लेंगे, तो यह जो same च layout आ चुका है, तो इसको हमको अभी जो है, थोड़ा सा configure करना, क्योंकि इसका size बराबर नहीं है और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर, थोड़ा सा unstyle है, तो इसको style करने के लिए हमको inspect करना पड़ेंगा, सारे elements को, inspect क्यों कर रहे हैं, क्योंकि दिखिए, इसकी जो CSS है, वो and design किये, normal bootstrap की रह रही है, तो हमको easily पता चल जाता है, लेकिन इसके अंदर थोड़ा सा अलग classes use होते हैं, तो हम इसको inspect करके ठीक कर सकते हैं, जैसे के, यहाँ पर यह top है, इसका class check कर सकते हैं, जैसे इस पर click करूँगा, तो यहाँ पर notice करें, site-layout, और फिर यह सारी आप padding 0 यहाँ से हटा दिया, तो यह बराबर से show कर रहा है, और यहाँ पर change करने के बाद आपको actual code में भी change करना पड़ेंगा, तो यह सिर्फ test purpose के लिए यहाँ पर dev tool होता है, यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, तो default layout में हम क्या करेंगे, इसको target करेंगे, तो target हम क्या करते हैं, प padding add कर दूगा, padding, padding कितनी हम add करें, 15 pixel में यहाँ पर add कर देता हूँ, और important हम यहाँ पर add कर देंगे, save, चलते है application पर, और दिखिए यहाँ पर padding हमको मिल रहा है, आप देख सकते हैं, 15 pixel का हमको left, right, और चारो तरफ से 15 pixel का padding मिल रहा है, तो ठीक टक लग रहा है, और हम चाहे तो इसको और कम भी कर सकते हैं, जैसे के 10 pixel कर लेते हैं, 10 pixel ठीक रहेंगा, I think, 10 pixel भी थोड़ा सा जादा है, जादा मतलब क्या है, कि थोड़ा सा जादा visible आ रहा है, इसको 5 pixel कर लेते हैं, 5 pixel ठीक है, ठीक टक लग रहा है, इतना बुरा भी नहीं, आप अपने हैसाब से भी styling कर सकते हैं, और इसके बाद में क्या करता हूँ, यहां पर दूसरी क्लासिस को टार्गेट करूँगा, और इसके अंदर जो है चुल्डरन भी आते हैं, तो हम क्या करेंगे, इसको भी टार्गेट कर लेंगे, 10 design fighter, 10 children, अब यह मुझे क्लासिस कैसे पते चले, मैंने already inspect कर करक तो आप one by one inspect करें, और check करें, थोड़ा play करें, आपको भी समझ में आएगा ant design क्या है और कैसे काम करता है, अब इसके अंदर हम क्या करेंगे, यह जो content है, यह content है, इसको हम यहां से change कर सकते हैं, collect करें इसको, यहां पर आप देखेंगे, यह section है ant layout, site layout, तो इसको हम target कर सकते हैं, यहां पर हम इसके अंदर के layout को भी target कर सकते हैं, जैसे कि यहां पर दीकि layout content है, layout है, तो यह सारी चीज़े one by one आपको देखना पड़ेंगा, तो मैं क्या करता हूँ, यहां पर इसकी children को target कर लेता हूँ, और इसकी height हम क्या करेंगे, change कर लेंगे, तो मैं यहां पर height लि class को, यह class है total, इसके अंदर देखिए, as slider की class है, तो यही पर मैं add करके check कर लेता हूँ, height और height 90VH करके check कर लेता हूँ, और 90 तो नहीं, 95 कर लेते हैं, 90 या पर 100 ही कर लेते हैं, ठीक है, 100 बराबर से यहां काम करेंगा, दीकिए 100 पर बराबर यहां पर हो रहा है, तो यह जो इसको remove कर लेंगे, और यहां पर मैं इसको paste कर लेता हूँ, hash slider, और यहां पर हम क्या करेंगे, इसको change कर देंगे, height, height हम इसके कर देंगे, 100 viewport height, save, चलते हैं application पर, और यहां से मैं इसको पहले cut कर लेता हूँ, तो दीखिए, यहां पर बराबर से आ रहा है, 100% इसने height यहां कर सकते हैं, तो इसके लिए भी हमको again classes को target करना पड़ेंगा, तो सारे inspect करते हैं चलना पड़ेंगे, हमको, थोड़ा सा margin भी दे देगा, एक बार मैं check कर लेता हूँ, यहां पर थोड़ा सा padding मैं add कर लेता हूँ, padding, और top से देदेंगे, 15 pixel, तो थोड़ा सा beautiful लगेंगा, check कर लेते हैं, top 15, और कुछ mistake हो गई, यहां पर dot है, save, 15 pixel का हमको मिल गया, और I don't think यहां से इतनी खास ज़रूरत है कुछ भी, इसको मैं as it is रहने देता है, इसको cut कर लेंगे, styling का part काफी confused करता है, तो यह आपके उपर है, आप चाहे तो उसको कर सकते हैं, नहीं तो ignore भी कर सक के बाद में क्या करेंगे, यहां पर layout को target कर लेंगे, and dash layout, has cider के बदले हम क्या करेंगे, यहां पर direct cider को एक बार test करेंगे, कि यह change होता है यह नहीं, तो इसका border radius में change करके दिखता हूं, border radius, और इसको हम क्या करेंगे, I think 10 pixel ठीक रहेंगा, 10 pixel और important लगा देता हूं, तो पर ना पड़ेंगा, margin top कर देंगे, 10 pixel, और इसको important भी कर देता हूं, save, तो top से यहां पर नहीं हो रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, नीचे से पराबर, यह rounded हो रहा है, और top से नहीं हो रहा है, तो देखेंगे, हम इसको बाद में fix करने की कोशिश करेंगे, अभी फिलल तो basic design के साथ में आगे बढ़ते हैं, तुछ है क्या change करने के लिए देख लेते हैं, यह थोड़ा सा button का issue है, button थोड़ा सा छोटा लग रहा है, तो इसको हम change कर लेते हैं, अभी button को एक बार में target करता हो, पहले, inspect, यह है button, svg है, और कहां पर है यह, and layout header site है, और इसकी class कौन सी है, तो यह icon की class होंगी, बल चेक कर लेते हैं, वापस inspect करता हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं, ant icon, svg की class है, तो इसको हम target कर सकते हैं, and icon, और फिर svg है, इसको हम target करेंगे, और यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, कुछ भी थोड़े से, इसको styling देदेंगे, इसकी height change कर लेता ह चलते वापस application पर, तो दीके size बराबर से, यहाँ पर change हो रहा है, जितने भी HPG था, उसका size जो चेंज हो गया, तो ठीक टाक लग रहा है, और इसके बाद भी हम इसको थोड़ा margin भी दे सकते हैं, display flex कर लेता हूँ, display flex, line items, center, save, तो center में तो हो चुका है, और थोड़ा सा हम क हम क्या कर सकते हैं, बाखी की चीज़ों पर काम करेंगे, और rounded नहीं हो रहा था, यह rounded का थोड़ा दिक्कत है, तो इसको बाद में fix करेंगे, और भी कुछ हम को change करना है क्या, हम इसके box shadow भी add कर सकते हैं, तो box shadow भी एक बार चिक कर लेंगे, यहाँ पर default होंगा, कही न कहीं, default है क्या, एक बार चिक कर लेते, site layout background है, दीखिए, यहाँ पर, यहाँ पर box shadow का add कर देंगे, box shadow, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, 0, 0, 3 pixel का blur add कर देंगे, और color कुछ भी add कर सकते हैं, थोड़ा gray color हम यहाँ पर add कर देंगे, कर लेते एक बार, तो दीखिए, यहाँ पर border ब padding top में बराबर यह round हो गया है, इसी तरीके से देखिए, यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो box shadow हमने add किया है, तो इसमें भी हम यहाँ पर border radius दे सकते हैं, border radius of 5 pixel, safe, यह भी थोड़ा सा rounded रहेंगा, और यहाँ पर इसको भी margin देके देख लेंगे, margin, 10 pixel का margin हम add कर लेंगे, safe, तो इस तरीके से यह show कर रहा है, बराबर आ रहा है, काफी ठीक टाक लग रहा है, मैं cut कर ले तो एक बर, तो दीखिए, बराबर 10 pixel का margin मिल रहा है, और इस तरीके से यह collapse भी हो रहा है, तो टॉगलर की तरह यह button काम कर रहा है, और भी बहुत सारी चीज़े हैं इसमें करने को, और यह ठीक टाक है, यहाँ पर हमारा maximum styling हो चुका है, complete, और भी अगर आपको कुछ यहाँ पर styling करना है, तो आप अपने साब से कर सकते हैं, अब हम directly यह nap menu पर काम करेंगे, और उसके बाद में content पर काम करेंगे, तो अभी हम क्या करेंगे, इसका font चेंज कर लेंगे पहले, तो आपको क्या करना है, Google Fonts पर जाना है, तो Google Fonts और यहाँ से हम कोई भी एक font जह है, select कर लेंगे, जैसे कि यहाँ पर मैं search करता हूँ, और यहाँ पर दीखिए, यह font हम use करने वाले हैं, और 400 और 500 कर ले थे, ठीक है, 400 भी ठीक है, इतना बुरा भी नहीं है, तो हम import statement देख लेंगे, यहाँ से आप क्या करें, import statement को copy कर लें, और CSS के file में import कर लें, यहाँ से आप देख सकते, CSS, या पिर हम क्या करेंगे, index CSS में use क कर लेंगे, तो पूरी application में हम यह use करने वाले, paste कर लेते हैं इसको, और इसके बाद में, जो body होती है, तो body, body के अंदर जाए, font family हम add कर देंगे, तो यहाँ पर वो भी मिलता है, नीचे देखिए, इसको भी copy कर लीजी, font family को, और यहाँ पर इसको paste कर लेंगे, और save कर लेत नजर नहीं आ रहा है, लेकिन ठीक है, एक हिसाब से, आप चाहे तो कोई और font भी use कर सकते हैं, जो भी आपको पच्छाने font आप use कर सकते हैं, अब हम क्या करेंगे, लोगों पर काम करेंगे, तो चलते हैं वापस, और default layout में देखिए आप, यहाँ पर एक logo की class बनी भी है, तो इसको हम use कर सकते हैं, फिलाल यह self closing में है, तो आपको क्या करना है, इसको जो है, opening and closing tag में convert करना है, और इसके अंदर हम एक H2 ले लेंगे, और यहाँ पर हमारी application का नाम, जो कि POS है, save कर लेते हैं, कैसा दिखता है एक बार, और यहाँ पर आना चाहिए, refresh कर लेते हैं, तो दीखिए, POS यहाँ पर आ रहा है, बराबर से, आपको जो भी application का नाम है, मान लीजिए, आपने कोई shop के लिए यहाँ पर use किया है, तो उस shop का नाम आप यहाँ पर add कर सकते हैं, H1 कापी बड़ा है, लेकिन हमारे पास सरफ POS ही लिखना था हमको, इसलिए हमने इतना ब बराबर से, यहाँ पर apply हो गया, margin top से भी दे देता हो, मैं थोड़ा सा, तो empty हो, तो देखिए, margin top से भी हमको मिल चुका है, और यहाँ पर देखिए, POS है, आप चाहे तो letter spacing भी इसको change कर सकते हैं, या फिर आप जो है, नॉर्मली देखिए, इसके अंदर एक class है logo की, तो इ menus, तो इसको हमको change करना है, तो यहाँ पर menu हमको change करना है, तो थोड़ा सा component में हमको changes करने पड़ेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं, उसके लिए यहाँ पर menu के self closing tag है, तो इसको हमको यहाँ पर change करना है, तो आपको क्या करना है, इसको सबसे पहले self closing tag से हटा के, opening and closing tag मे convert करना है और इसके अंदर हम क्या करेंगे यहाँ पर menu क्या use करेंगे तो आपको लिखना है menu.item और इसके अंदर हम जो है link का use करने वाले हैं तो इसके अंदर आपको link को add करना है तो link को import भी कर लें उपर तो top पे मैं क्या करता हूँ, import कर लेता हूँ, import link from react router tom और इसको हम use करेंगे, तो यहां पर आप आजाईए, इसके अंदर हमको क्या करना है, use करना है, तो यहां पर मैं दिखता हूँ link, और इसके अंदर हम कर लेंगे पहले home, और यहां पर to की property आपको add करना है, और home पर हमको root में रहना है, और यहां पर menu item के अंदर आपको क्या कर की को और की के अंदर हम क्या करेंगे यहां पर वन कर लेते हैं फिलाल समझने के लिए हम यहां पर वन एड़ कर रहे हैं जैसे साइट अप हो जाता है फिर हम यहां पर एक्शुल में हमारे राउट को एड़ करेंगे इसके बाद में हमारे पास है आइकन आइकन हमको यहां पर आइकन के अंदर हम को क्या करना है यहां पर आइकन का नाम जैसे के हम क्या करते हैं इसी को copy paste कर सकते हैं जैसे के user outline copy और इसको paste कर लेते हैं और इसको save कर लेंगे और यहां से जो items का object है इसको remove कर लेंगे save कर लेते हैं इसको चलते हैं वापस application पर तो देखिए सिर्फ अभी हमारे पास home है तो अब हम इसी तरीके से इसको multiple time copy कर लेंगे देखिए जो item है इसके बाद में क्या करेंगे यहां पर इसको भी cut कर लेंगे और यहां पर हमको क्या करना है second वाला जो है बिल्स के लिए देखेंगे तो बिल्स और यहां पर इसका पात भी बिल्स रखना है तो बिल्स और राउट में इसको बिल्स कर देंगे और इसके बाद में इसको भी change करना तो जितने भी आपको यहाँ पर menus add करना अपको हमें changes करने पड़ेंगे यहाँ पर हम slash items ह् अर इसके अंदर भी हम यहाँ पर items our ऐसे अंदर कर देंगे items & customers है अपने पी पर एकmernusz कर देंगे customers is here are customers बराबर से फिर functionality काम नहीं करेंगी और की में यहां पर log out है और log out के लिए हमको link की ज़रत नहीं है तो यहां से log out में से मैं link को remove कर लेता हूँ save कर लेते हैं इसको चलते हैं वापस application पर और यहां पर इसको refresh कर लेंगे तो देखिए आपको क्या करना है यहां पर इसको cut करना है और window की जो location रहेंगे उसको हम target करेंगे तो window.location sorry local storage हो गया cut location.pathname तो pathname के हिसाब से अब यहां पर यह काम करेंगा जब वापस application पर तो दीखिए बराबर से यह काम कर रहा है बिल्स पर करूंगा तो बिल्स पर यहां पर कुछ भी नहीं है इसलिए जब शोर नहीं करेंगा और items है तो items यहां पर list कुछ इस तरीके से आ रहा है तो यहां पर थोड़ा से दिख्कत और क्या है हमारे पास content में भी है तो content को भी हमको बराबर करना है फिलाल यह text है इसको भी हमको change करना है तो हम पहले इसको कर लेंगे फिर content को भी सही कर लेंगे तो यहां पर यह sidebar menus बन चुके है बस हमको इसका icons चेंज करना है तो icon के लिए हम क्या कर सकते है and design icon का use कर सकते है तो यहां पर documentation में search करे icons यहां पर icons पर आना है और यहां से हम search कर सकते है तो बिल्स के लिए हम जो है जो normal हमको दिख रहा है उसके साब से कर लेंगे log out पहले कर लेते है log out के लिए है यह नहीं check कर लेते है log out तो यह है इसको copy कर लेते है यह copy हो चुका है और ऊपर जाना है log out कहां पर है चेक कर लेते है log out तो यहां पर log out add कर देंगे paste save कर लेते है चलते है वापच application पर और यहां पर log out का बराबर से show कर रहा है और इसी तरीक से customers का है तो customer का I think सही है home के लिए हम क्या कर सकते है house का कुछ भी check कर सकते है home करके check कर लेते है नाम copy करना है और यहां पर import treatment में add कर देना है save कर लेते हैं इसको home भी हमको बराबर से show करेंगा यहां पर home होगा bills के लिए हमको कुछ न कुछ अधर देखना पड़ेंगा bills के लिए direct नहीं है notes नोट नोट भी नहीं है book देख लेते हैं Facebook आ जा रहा है उपर import भी करना पड़ेंगा तो यहां पर आपके import भी कर दे और save कर लेते हैं इसको चलते हैं वापस application पर bills का भी यहां पर आ चुका है अब items है तो items की list रहेंगी तो list के लिए I think मिलना चाहिए direct search में भी list तो दिखिए यहां पर list है इसको copy कर लेते हैं चलते हैं वापस तो यह रहा item थोड़ा pass हो रहा हो तो please आप carefully watch करें और यहां पर इसको भी copy कर लेंगे और यहां पर इसको भी paste कर लेंगे यहां पर चलते हैं वापस application पर तो सारे icons तो successfully यहां पर add हो चुके हैं अब हमको ज़र content को भी fix करना है तो content को fix कर सकते हैं और आप चाहे तो इसका color भी change कर सकते हैं अगर आपको करना है तो आप इसको add ही रहने दूँगा ठीक टाक ही लग रहा है इस theme के साथ में यह ठीक टाक है तो content के अंदर हम क्या करेंगे default layout में वापस आए और नीचे scroll करें तो यहां पर दीखे content आता है तो content में क्या करेंगे props.children का use करेंगे या पर directly लिजए children को हम access कर सकते हैं तो children आपको link देना है और इसको हम destructure कर लेंगे इस return के अंदर हम destructure कर लेंगे children को और आप सारे components बराबर से show करेंगे save कर लेते हैं इसको चलते है application पर और I think सब कुछ सही रहा तो यह बराबर से show करेंगा नहीं तो error आएंगा तो दीखिए यहां पर कुछ error है I think वह class component है तो उसमें थोड़ा सा अलग pattern होता है तो मैं इसको अभी fix कर लेता हूँ यहां पर हमको थोड़ा सा अलग इसका syntax लिखना पड़ेंगा क्योंकि यह class component है तो D structure का तो इसमें सवाल ही पैदा नहीं होता तो हम क्या करेंगे चिड्रन को पहले remove कर लेंगे हमने जो add किया था और यहां पर हम क्या करेंगे अगर हम homepage में कुछ add करेंगे जैसे के यहां पर मैं add कर लेता हूँ एक h1 homepage मैंने यहां पर add किया सेफ कर लेते हैं इसको चलते है application पर तो देखिए homepage यहां पर बराबर से show कर रहा है तो successfully हमारा layout यहां पर create हो चुका है और I think items के लिए route create किया था हमने नहीं एक बड़ चेक करते हैं इसको यहां पर हमारे पास pages है और इसके अंदर item page है और इसको हमने wrap नहीं किया है तो wrap करना पड़ेंगा तब ही यह काम करेंगा तो default layout से हम इसको wrap कर लेंगे तो default layout और make sure इसको close भी करें यहां पर हमने इसको save कर लिया चलते हैं वापस तो दीखिएंगे यहां पर बराबर item list काम कर रहा है तो home और हमारा item दोनों भी काम कर रहा है तो दोनों चीज़ें यहां पर बराबर से काम कर रही है route change हो रहा है अब next हमको क्या करना है यहां पर items को जो है get कराना है क्योंकि already हमने backend create करके रहा है तो हम directly use कर सकते हैं तो अब हमको क्या करना है यहां पर data को get करना है हमारे frontend पे तो backend में हमारे पास अलग port है और frontend में हमारे पास अलग port है इसको हमको सबसे पहले एक जगा करना पड़ेंगा तभी हम जो दोनों server को एक साथ run करा पाएंगे वरना क्या करना पड़ेंगा हमको terminal में जो है दो terminal open करना पड़ेंगा और एक side में backend run होंगा और एक side में frontend run होंगा तो यह सही behavior नहीं है हम क्या करेंगे यहां पर concurrently package का यूज करेंगे तो आप क्या करेंगे और यहां पर search करिए concurrently तो इस package को आपको install करना है देखिए यहां से command को आप copy कर सकते हैं और make sure इसको backend में आपको install करना है काफी popular है और कैसे use करना है आप यहां पर इसका usage भी देख सकते हैं तो चलते हैं वापस code में और आपको देखिए backend में जाना है पहले तो टर्मिनल open कर लीजिए जो root directory है जैसे कि यहां पर posmerl यह root directory है तो इसमें मैं क्या करूँगा इसको install करूँगा तो control v npm i concurrently तो यह package हमारे पास install हो जाएंगा और मैं default layout close कर देता हूँ और item page भी close कर देता हूँ फिलहाल के लिए यहां पर हम package.json में इसको check करेंगे तो यहां से हमने package.json को open किया अभी dependency में show नहीं कर रहा है तो wait करते हैं इसके finish होने का तो package यहां पर install हो चुका है यहां पर देख सकते हैं concurrently package हमारे पास install हो चुका है तो अब हमको क्या करना है स्क्रिप्ट को set करना है ताकि हम client और server को एक साथ single port पर single command भी कह सकते हैं single command से हम दोनों चीजों को run करने वाले server के लिए already हमारे पास है हम क्या करेंगे client के लिए यहां पर add कर देंगे client और यहां पर आपको क्या करना है लिखना है npm start फिके react के application को हम npm की मदद से start करते हैं इसलिए हमने यहां पर लिखा npm start और prefix यहां पर हम add कर देंगे prefix हमारे पास है client तो यहां पर हम क्या कर रहे है client के folder के अंदर से command को execute कर रहे है इसलिए हमने यहां पर prefix add किया है और इसके बाद में हम क्या करेंगे दोनों को एक साथ run कराने के लिए dev की command यूज़ करेंगे और यहां से आपको क्या करना है concurrently package का यूज़ करना है और यहां पर हम लिखेंगे concurrently npm run server npm run client तो यह दोनों भी दिखिए यहां पर server और client दोनों की command को हमने यहां पर execute किया है so make sure यहां तक के एक command है और यहां तक दूसरी command है तो अगर यहां पर spelling mistake होंगी तो पिर यह concurrently package सही से काम नहीं करेंगा इतना लिखके इसको save कर लेते और client के अंदर आप चलिए और इसके अंदर package.json की file को open करिए और हम क्या करेंगे यहां पर top पे proxy set कर देंगे so यहां पर आपको proxy set करना है ताके हम जहें backend से connect हो पाए बार-बार हमको full url path देना ना पड़े तो हम क्या करते है localhost हमारा जो भी था न पूर्ट तो यहां पर मैं एक बड़ चेक कर लेता हूं server.js और यहां पर हम use कर रहें port 8080 तो इस port पे हमको जाना है तो आपको यहां पर लिखना पड़ेंगा http colon slash slash localhost colon port 8080 तो इस port को हम use करने वाले हैं आपके पास में जो भी port है आप वो यहां पर add कर लें तो यह उसको बार-बार hit कराएंगा जब भी हम backend का यहां पर url access करेंगे तो हमको सिर्फ उसके आगे का API end point जो है पास कराना पड़ेंगा इंटायर यह protocol और यहां पर host हमारा provide नहीं करना पड़ेंगा तो यहां तक I hope आपको समझ में आ गया होगा तो अगर आप यह first time concurrently देख रहे हैं लेकिन आप इसका documentation follow कर सकते हैं यहां से भी आपको अच्छा knowledge मिल जाएंगा इसको कैसे यूज करना है तो यहां से make sure command अच्छे से आप copy करें हमने यहां पर dev or client की command को add किया है देखिए मैं इसको run करके बता दाओ तो मैं क्या करूंगा यहां पर command prompt का यूज कर रहा हो तो यहां पर हम लिखेंगे npm run dev यह क्या करेंगा दोनों भी server को एक साथ run कराएंगा देखिए concurrently यहां पर run हो रहा है npm run server और npm run client दोनों भी हमारे port है वो एक साथ run होंगे तो देख सकते हैं हमारा node का server यहां पर on हो चुका है इसको हम चेक भी कर सकते हैं फिलाल तो अभी इसको रहने देते हैं client हमारा run हो जाएंगा क्योंकि हमको अभी client पर काम करना है और जितना भी data हमारे पास है database में जितना भी data है तो उसको हम यहां पर fetch कराने वाले जितने भी items हमने add किया थे तो वह हम यहां पर get करने वाले यहां पर client के application थोड़ा time ले सकती है क्योंकि react के application first time boot हने में time लेती है तो यह दोनों यहां पर run हो जाएंगे इसके बाद में हम जो है हमारे home page पर काम करना start कर देंगे तो यहां पर हमारे दोनों भी server server run हो चुके है चलते हैं browser पर और localhost 3000 को हम यहां से on कर लेते तो चलते हैं localhost 3000 पर और यहां से हम क्या करेंगे अभी हमारे पास home page में कोई भी data नहीं है तो हम क्या करेंगे यहां पर data fetch कर आएंगे तो उसके लिए हमको चलना है home page पर तो सारे package JSON की file को करूंगा ताके values को hold कर आपाऊ और use effect हम यहां पर इस्तेमाल करेंगे ताके initial time पर data को fetch कर आपाएं यहां पर सबसे पहले जो है variable create कर लेंगे तो यहां पर मैं लिखता हूँ items data और set items data equal to use state और empty array इसके बाद में हम यहां पर use effect का इस्तेमाल करेंगे so use effect यहां पर आपको function लिखना है use effect का और इसके अंदर हम कितने भी functions execute कर सकते हैं और last में हम यहां पर dependency जो है provide कर सकते हैं तो इसके अंदर क्या करेंगे यहां पर एक function create करेंगे so const और इस function का नाम आप कुछ भी इसे कि हम इसमें items को get करने वाले तो get all items और इस function को हम arrow function बना लेंगे और last में नीचे इसको call कर लेंगे get all items और इस function को आप async बना सकते हैं async या पर then chain block भी आप यहां पर use कर सकते हैं और error को अच्छे से handle करने के लिए हम यहां पर try catch का use करेंगे so try catch और console.log कर देंगे जो भी error यहां पर आता है उसको हम directly console.log कर लेंगे try के अंदर हम क्या करेंगे यहां पर directly data को destructure करेंगे so curly basis data और यहां पर हमको क्या करना है await करना है अब await किस चीज़ करेंगे यहां पर API को call करने का इसके लिए हमको axios को यहां पर import करना पड़ेंगा so import axios from axios और इसके मदद से API को call करेंगे so axios.get इसके बाद में endpoint अब endpoint हमने क्या दिया था make sure आप same लिखे server.js में हमारे पास API slash items और इसके बाद में हमारे पास है controller sorry routes routes के अंदर हमारे पास है complete route आपको यहां पर add करना है और यहां पर हम क्या करेंगे जैसे हमको data मिलता है तो इसको set करा देंगे हमारे पास जो item data का state हमने create कि है उसमें fulfill करा देंगे save कर लेते हैं और यहां पर home page है और console.log करके भी check कर लेते एक बार कि data हमको मिलता या नहीं dot log of data save चलते हैं वापस application पर और मैं क्या करता हूँ यहां से inspect कर लेता हूँ क्योंकि हमको console देखना है और यहां से क्या करेंगे इसको clear कर देंगे और इसको refresh कर लेंगे application को तो देखिए यहां पर हमारे पास data हमको मिल रहा है अगर मैं क्या करेंगे यहां पर जो है and design का use करने वाले है and design में भी grid system मिलता है हमको तो मैं क्या करता हूँ and design पर चलता हूँ and d और यहां पर directly grid search कर लेंगे देखिए यहां पर आपको first option मिल जाएंगा तो यहां से आप copy कर सकते जो भी आपको desire grid system चाहिए जैसे कि इसमें 24 columns है यहां पर देख सकते 1 to 24 bootstrap का और इसका थोड़ा सा different है मगर आप चाहे तो यूज कर सकते कोई दिक्कत नहीं simply मैं किसी पर भी click कर देता है यहां से हमको row and column को import करना पड़ता है तो इसी को मैं copy कर लोंगा और यहां पर हम क्या करेंगे टेष्ट कर लेंगे. इसी तरीके से देखिए यहां पर यह row और column है न इसको हमको use करना है हम क्या करेंगे दीफॉल्ट layout में एक row को add करता हो पहले row और इसके अंदर हम को जो है यहां पर column को print कर आना है तो रो के अंदर हम क्या करेंगे, पहले शुरू मैप कर लेंगे, क्योंकि हमको iterate करना है items data को, यहां पर हम लिखेंगे items data dot map, और इस map के अंदर हमको क्या मिलेंगा, single item मिलेंगा, तो इस single item को जो हम access करेंगे, और हम चाहे तो एक अलग से component में भी इसको show करा सकते हैं, तो react arrow function with export, इसको फिलाल के लिए हम save कर लेते हैं, और यहां पर चलते है home page में, और इसको जो हम यहां पर import कर देंगे, तो import कैसे करेंगे, directly मैं यहां पर अगर item लिखोंगा, तो देखिए यहां पर option show करता है, और यहां पर मैं name जो है change कर लेता हूँ, क्योंकि हो सकता यह कोई fce, react arrow function with export, और यहां पर इसको अभी import करेंगे, so control space, और यह रहा, item list component, इस पर click करूँगा, तो component auto import भी हो जाएंगा, और इस item list के अंदर हम क्या करेंगे, इस item को as a prop जो है, पास करा देंगे, so, यहां पर मैंने इसको as a prop जो है, पास करा दिया, self closing tag, और इसको हम क्या पास करेंगे, column के अंदर add कर देंगे, so column आपको लिखना है, column के अंदर हम क्या कर सकते हैं, इसको बेज सकते हैं, so, इसको यहां से cut करके, column के अंदर आप इसको add कर दे, और साथी में इसको responsive बनाने के लिए, आपको यहां पर कुछ properties को add करना पड़ेंगा, जैसे कि access, access या यहां पर MD का use कर सकते हैं, medium device के लिए, medium device के लिए हम 12 column यूज कर लेंगे, और यहां पर SM भी होता है, SM के लिए हम use कर सकते हैं, SM में हम 6 यूज करेंगे, save कर लेते हैं इसको, और इसको हम चेक कर लेंगे, item data का component है, इसके अंदर हम destructure कर लेंगा item को, और उसके बाद में हम यहां पर, simply अभी सर्फ print करके देखते हैं कि सच में हमको data मिलता है या नहीं, तो यहां पर मैं लिखता हूँ, item.name, save, चलते हैं application पर, यह हमारी application, तो देखिए हमारे पास perfectly यहां पर सारे का सारा data आ रहा है, जितना भी हमारे पास save है, एक test था, बाक्य तो हमने यहां पर perfectly add किया था, तो वो सारा का सारा data यहां पर आ रहा है, तो अब हम इसको use कर सकते हैं, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, card का use कर लेंगे, ताकि थोड़ा सा अच्छा हमको यहां पर design मिले, so card यहां पर end design में से copy कर लेते हैं, और यहां पर बहुत सारे option है, cards के, तो हम कोई image वा I think, यहां पर paste करना पड़ेगा, इसके बाद में हमारे पास है, यहां पर यह card, तो इसको हम copy करके, एक बार test कर लेंगे, तो rediv में क्या करेंगे, यहां पर, इसको remove कर लेते हैं, यहां पर paste कर लेंगे, save कर लेंगे, तो auto format भी हो जाएंगा थोड़ा सा, चलते हैं application पर, और जो data है, उसको भी हम यहां से change कर सकते हैं, तो meta की I don't think हमको भी जरूरत है, तो meta मैं यहां से remove कर लेता हूँ, एक बार check करते हैं, यहां पर title कुछ इस तरीके से यहां पर show होता है, अच्छा ठीक है, तो title की जरूरत है, तो हम क्या करेंगे, यहां पर title जो रहेंगा ना, item. name रहेंगा, description में हमारे पास, यहां पर item. I think description तो अपने पास नहीं है, तो description हम यहां पर नहीं रखेंगे, description मैं यहां से remove कर लेता हूँ, फिलहाल के लिए, और जो इसका path है, इसको भी हम cut कर लेंगे, image के path को, यहां पर हमारे पास image है, item.image, उसको हम यहां पर show कराएंगे, और alt में इसका name हम show करा सकते है, तो इसको यहां से मैं cut कर लेता हूँ, item.name, और check कर लेते हैं, इसको एक बार कैसा दिखता है, चलते है application पर, तो देखी, यहां पर कुछ इस तरीके से यह शो कर रहा है, इसकी जो height है, वो भी set कर लेंगे, so height भी आप यहां पर add कर लेंगे, तो हम क्या कर सकते है, इस image के अंदर जाया height है, so इसको यहां से cut कर लेते हैं, और यहां पर इस image के अंदर जए style, हम add कर देंगे, style और यहां से height जए set कर लेंगे 400, और 400 I think big बहुत जादा है, तो इसको 250 कर लेंगे, save कर तो यहां पर कुछ इस तरीके से 250 का show कर रहा है, और फिर इसको 20 pixel कर लेते हैं, margin bottom करके एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, save, चलते है application पर, तो देखिए यहाँ पर margin bottom से हमको 20 pixel मिल रहा है, और यह out of the box भी जा रहा है, तो वहाँ पर layout का कुछ issue है, तो आप क्या करें, site layout को target करें, already हमारे पास CSS में है, तो आप क्या करें, यहाँ प हमको scroll effect मिल चुका है, तो overflow हमने auto किया, तो बराबर से हमारे content के अंदर, जो भी हमारे पास, यह content है, area, उसके अंदर जो है, सारा का सारा data, जो हो रहा है, आप चाहिए तो इसका size और भी कम कर सकते, image का, यहाँ से हम क्या करेंगी, इसकी width जो है, या फिर, इसको 200 करके, चेक कर लेते हैं, height को 200, 200 कुछ इस तरीके से यहाँ पर दिखाए देंगा, तो I think 200 भी okay है, आपको अगर कोई other styling भी करना है, तो आप कर सकते हैं, तो successfully हमने यहाँ से items को get कर लिया है, अब हम को क्या करना है, यहाँ पर Redux का use करना है, तो Redux की मदद से ही हम सारा data get करेंगे, और इसमें added, delete और भी बहुत सारी चीज़े अब यह बाग ही है, तो वह सारी चीज़े हम Redux की मदद से करने वाले हैं, तो Redux स्टार्ट करने से पहले हम क्या करेंगे, थोड़ा सा default layout को हम change कर लेंगे, यानि कि यह class component था, हमने जो copy paste किया था default layout.js, तो इसमें हम क्या करने वाले इसको functional component में convert कर देंगे, ताके फिर हम जो है, अच्छे से Redux भी use करें, तो उसको hooks के base पे हम use कर पाएं, ऐसा अगर हम class में use करेंगे, तो फिर हमारी functionality थोड़ी सी change हो जाएंगी, फिर हमको class-based approach यहां पे use करना पड़ेंगी, तो इससे बेटर है कि हम इसको convert कर देंगे, त use state का hook इस्तेमाल करेंगे, so react के बाद मैं आपको use state add कर देना है, use state, और यहां पे हम क्या करेंगे, मैं साथी में दोनों को रखता हूँ, तो यहां पे हम लिखेंगे const, और इसका नाम है collapse, तो same यहां पे हम क्या करेंगे, इसका नाम लिख देंगे, collapse, set collapsed, equal to use state, और use state में हम इसको false बना देना है, so state हमारी create हो चुकी है, इसको हम यहां से remove कर सकते हैं, तो अभी यहां पर आपको error देखने मिलेंगा, क्यों, क्योंकि देखिए, यहां पर class based component है, तो हम क्या करेंगे, यहां पर इसको change कर देंगे, आप extent से यहां तक remove कर लें, और इसके बाद में हम क् भी remove कर लेंगे यहाँ पर const और इसको arrow function में convert कर देंगे तो यहाँ पर हमने arrow function बना लिया अब नीचे हमको इसको export करना पड़ेंगा export default और हमारे component का नाम जो कि है default layout make sure जो नाम है वही copy कर लें तो spelling mistake का कोई chance नहीं रहेंगा copy paste तो यह functional component बन चुका है अभी भी बहुत सारी चीज़े यहाँ पर रहेंगी जैसे कि यह function है इसको आप क्या करें const कर ले const और normal arrow function में convert हो जाएगा अब इसमें क्या करना है हमको दिखिए यहाँ पर क्या है this.set state है ना क्या करेंगे set collapse कर देंगे तो यहां से को आप辜ाने और यहां पर Con 이거를ibt Ka और इसके अंदर हमारे पास render नहीं होता है तो render पर remove कर ले और ke यहाँ उपर कर ली ब्रेसिस होंगा तो उसको भी आप रिमूफ कर सकते हैं मैं पहले चेक कर लेता हूं कहां पर है एकदम लास्ट में दीखिए यह वाला और स्टार्ट से रेंडर तो यह बराबर से functional component में convert हो जाएंगा अब यह toggle जो है इसमें हमको changes करने हैं और यहां पर दीखिए हमारे पास content था तो दीखिए content में children था प्रॉप्स.children तो हम क्या करेंगे यहां से इतना cut कर देंगे this.props और children को directly destructure करेंगे क्योंकि functional component में हम directly function के अंदर पास करा सकते props को और props के बदले हम destructure भी कर सकते हैं हम नहीं है पर इसको destructure कर लिया उसके बाद में this.state जहां भी है जैसे कि आप देख सकते हैं collapse के अंदर this.state है तो इसको हम remove कर लेंगे और कहीं है कि चेक कर लें तो अच्छे से आप एक बार इसको चेक कर लें ताकि कोई भी हमको बाद में mistake यहां पर ना मिले जैसे कि दिखिए यहां पर this.state है तो इसको भी यहां से हम remove कर लेंगे और कहां पर है और I don't think कहीं पर show कर रहा है और यह toggle जो है ना toggle कहीं पर use किया हुआ है तो देखिए यह आप पर this.toggle है तो इसको remove कर लेंगे directly यह toggle रहेंगा और इसको save कर लेते हैं और check करते हैं सही से काम करता है यह नहीं तो I think यह तो सही सा काम करना चाहिए चलते है application प पराबर से काम कर रहा है तो हमने इसको क्या किया है functional component में convert कर दिया है तो इतना simple है class component को functional component में convert करना तो अब हम यहाँ पे रिडक्स को अगर हमको use करना रहा तो हम use dispatch और use selector की मदद से भी कर सकते हैं तो रिडक्स का code लिखने से पहले आप क्या करें यहाँ पर रिडक्स डेव टूल एक्स्टेंशन को जो डाउनलोड कर लें डाउनलोड क्या करना यह extension है जो भी browser आप यूज़ कर रहे है हो सकता है mozilla firefox यूज़ करें या फिर chrome यूज़ करें तो आप उसके लिए जो इसको इंस्टॉल कर सकते हैं simply आप webstore में चेक कर सकते हैं redux devtools इसको इंस्टॉल कर लीजिए और इसके बाद में हम क्या करेंगे यहाँ पर इस package का भी यूज़ करेंगे redux devtools extension और इस package को आप जहें download कर सकते हैं तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आप देख पाएंगे extension में क्या logic है वो आपको दिखता रहेंगा तो आप क्या करें इसको copy कर ले और copy करने के बाद आपको क्या करना है टर्मिनल पे जाना है और यहाँ पर client directory में आपको install करना है तो आप क्या करें cd client में switch हो जाईए और इसको आपको install कर देना है तो npmi redux devtools-extension और इसके बाद में आपको क्या करना है simply इसको use करना है तो अभी हम क्या करेंगे store create करेंगे तो easy लिए आपको समझ में आ जाएंगा so make sure आप download करके रखें और इस package को install करके रखें यहाँ VS code में चलते हैं तो यह भी install हो रहा है तब तक हम क्या करेंगे यहाँ पर redux के लिए एक folder बना के रखा है तो इसमें मैं क्या करूँगा एक new file create करूँगा और इसका नाम मैं रखता हूँ root reducer.js यह हमारा root reducer रहेंगा अगर आप first time देख रहे हैं तो please एक बार आप मेरा redux क जो है tutorial देख सकते हैं उसमें मैं अच्छे से redux को explain किया हैं यहाँ पर देखिए हम क्या करेंगे सबसे पहले जहाँ initial state create कर लेंगे const initial state equal to अब इसके अंदर हम क्या expect करेंगे user से सबसे पहले तो रहेंगा loading जो कि initially false रहेंगा और इसके बाद में हम क्या करेंगे यहाँ पर cart items receive करेंगे cart items और यह empty error हैंगा इसके बाद में हमारा reducer है तो इसको साथी में export करते चलेंगे export const और root reducer इसका नाम है आप कुछ भी रख सकते हैं यहाँ पर mostly जो common pattern है root reducer का है और इसके अंदर हम क्या करने वाले हैं अलग से action files जो है create नहीं करेंगे इसी में हम expect करेंगे state को यहाँ पर मैंने लिखहा state और इसको fulfill करा देंगे हमारे पास जो initial state है उससे fulfill करा देंगे उसके बाद में हमारे पास रहता action और इस action के base पर हम क्या कर सकते है action type यानि switch cases हम create कर सकते हैं यहां पर हम switch का इस्तेमाल कर सकते हैं, switch, इसके अंदर हमारे पास रहेंगा action.type, तो यहां पर payload set करने के लिए, हम यहां पर इसका इस्तेमाल करते हैं, और किस case पर आपको क्या करना है, तो हम यहां पर define कर सकते हैं, तो हम क्या करेंगे, directly भी default करेंगे, क्योंकि कोई भी case हमारे पास नहीं है default में हमको क्या करना है simply return करा देना है state को तो जो भी state है as it is हम यहाँ पर return करा रहे हैं इसको save कर लेते हैं save करने के बाद हम क्या करेंगे एक store की file create कर लेंगे तो यहाँ से हम क्या करेंगे new file create करेंगे store के नाम से store.chars और इसके अंदर हमको store create करना है देखिए यहाँ पर यह package इंस्टॉल हो चुका है इसको close कर दिलता हुआ है और यहाँ पर store create करना बहुत simple है हम क्या करेंगे यहाँ पर कुछ चीज़े import करेंगे तो import something from reader और यहाँ से हमको जरूरात है फिर भी मैं import करेंगे चलता हूँ बाद में देखेंगे और thang को import कर देते है import thang from redux thang इसके बाद में dev tool को भी import कर देंगे import something from redux dev tool extension और इसमें से हमको चाहिए compose with dev tools क्योंकि हमको browser में check करना है सारा redux का status तो इसके लिए हम यहाँ पर उसका use कर रहे है अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक reducer create करेंगे const final reducer equal to यहाँ पर हम क्या करने वाले Combined reducer का use करेंगे क्योंकि हम क्या कर सकते multiple reducer create कर सकते लेकिन use सिरफ एक ही कर सकते तो हम उसको क्या करते हैं, कम्बाइन कर लेते हैं, और इसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, पास करा सकते हैं, तो हमारे पास है root reducer, तो उसको हम पास करा सकते है, root reducer, make sure इसको import भी कर ले, देखिए, यहां पर हमने इसको import भी कर लिया, और root reducer को हम जहे as it is भी यहाँ पर add कर सकते हैं तो root reducer colon root reducer अब दोनों भी key value same है तो single time में भी लिख लेंगे तो चल जाएंगा कोई दिखकत नहीं है अब इसके बाद में हम क्या करेंगे यहाँ पर initial state create करेंगे तो const initial state equal to root reducer के इस्तेवल करेंगे root reducer और इसके अंदर expect करेंगे cart items को तो cart items और इसको Capital में कर देता हूँ cart items और इस जो cart items हम इसको क्या करेंगे local storage में ज़ुए save करा देंगे तो इसके बहुत simple आपको क्या करना hav local storage, fica लोकफे हम क्या करना है get करना है item को, तो फिलाल हमने कोई set नहीं किया है, फिल भी हम उसको get कर रहे हैं, और यहाँ पर आप लिख सकते सका नाम, जैसे के, cart items, और फिर हम क्या करेंगे, अगर हमको मिलता है, तब क्या करना है हमको यहाँ पर, उसको parse करा देना है, parse क्यों करा ना है, I hope आपको पता हूँगा, यहाँ पर local storage में सिर्फ जो है, string values जो है, accept करता है, तो हम क्या कर रहे है, json को parse कर रहे है, json.parse, parse कि इसको करना है, जो भी हमारे पास data है, तो data कौन सा है, यही है न, same as if this data है, जिसको हम parse कर रहे है, तो यहाँ पर मैं add कर देता हूँ, parse के अंदर, और else में हमको क्या करना है, यहाँ पर simply empty array जो है, पास करा देना है, मैं save करते चलता हूँ, ताकि थोड़ा सा pretty यहाँ पर हो जाए, आपको अच्छे से दिखाई देंगा, तो यहाँ पर हमने इसको set कर लिया, अब इसके बाद में हमको क्या करना है, इसको export कर देना है, तो export से पहले हमको क्या करना है, हम पर create करना है store को, तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ, const store equal to, और middleware भी है, तो मैं क्या करता हूँ, create करेंगे store को, तो create store, और create store के अंदर हमको क्या करना है, यहाँ पर reducer को पास करा देना है, तो हमारे पास है root reducer, so root reducer, इसके बाद में हमारे पास है initial state, और इसके बाद में compose with dev tool, और इसके अंदर हमको क्या करना है apply middleware को use करना है जो middleware यहाँ पर variable है इस Vermil騰 हमको क्या करना है इसो क guestore करना है तो export default store तो हमारा store जो है export हो गया तो चलिए हम क्या करते है इसको अब हमारे index.js में import कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको क्या करना है import करना है सबसे पहले provider को so import provider from react reducts क्योंकि react reducts अलग से काम करता है तो हमको react reducts के package में इसको install करना है और यहाँ पर कुछ mistake है क्या है ओके डबल quotation miss हो गया था और इस strict mode के बदले हम क्या करेंगे provider से इसको wrap कर लेंगे so provider और इसके अंदर हमको जो store pass कराना पड़ता है तो store के हमने जो file create की है ना वह हम यहाँ पे add कर देंगे store को add करें store control space तो देखिए solution में show करेंगा redux का folder और उसके अंदर store की file है save कर लेते हैं इसको और चलते है application पर एक व्याँ देखते हैं कोई error तो नहीं अपने पास इसको refresh कर लेंगे तो अभी तक तो कोई error नहीं inspect कर ले आप और चेक करें कि बराबर से चीज़े काम करती है नहीं console पर चलते हैं तो यहाँ पर सिर्फ एक एरर यूनिक की का कुछ error है home page में तो इसको बाद में fix कर लेंगे कोई दिक्कत नहीं और एक warning है चलते है रिडक्स पर तो दीखिए अगर आपने extension डाउनलूट किया होंगा यानिके इसको enable करके रखाऊंगा ना तो यहाँ पर आपको show करेंगा दीखिए यहाँ पर हमको button भी add करना है तो button अड़ करेंगे add to card में तो यहाँ पर वो show करेंगा card के अंदर तो यह functionality अभी हमको देखना है तो यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करेंगे button अड़ कर देंगे कुछ है क्या नहीं इतना ही है तो यहाँ पर code पर एक बार क्लिक करके check कर लेते कैसा है meta है meta और meta के बाद में नीचे चलते है card avatar है description है तो avatar तो हमको नहीं चाहिए title है card title action में है देखिए यहाँ पर action में हम यहाँ पर add कर सकते button को एक बार test कर लेगा इसको मैं क्या करता हूँ action को copy कर लेता हूँ यहाँ से इतना ही है और एक card के अंदर है तो card हमारे पास यह है इसके अंदर है action तो paste कर दिया action को और key setting है तो यहाँ से हमको फिर इसको भी import करना पड़ेंगा यह सारे icons है copy कर लेते हैं इसको सिर्फ test कर रहे है अभी बाद में ज़रूत पढ़ी तो उसको change कर लेंगे कोई दिक कर लेते हैं paste कर लेते हैं इसको save चलते application पर यह है हमारी application और इसको एक बार refresh करके चेक कर लेंगे तो दीखें यहाँ पर कुछ इस तरीके से option शो कर रहा है और तीक ठाक है यह भी आप रख सकते हैं अच्छा है काफी एंड डिजाइन भी हम क्या करेंगे simply button add कर दूँगा मैं एक्षिन के बदले मैं क्या करता हूँ इसको remove कर लेता हूँ हम सिर्फ meta के अंदर directly बटन add कर देंगे और इसको style कर लेंगे इनकेस अगर styling का कुछ भी issue आता है तो हम उसको इस तरीके से fix कर लेंगे class name और यहाँ पर मैं लिखता हूँ item button यह class name css apply कर देंगे और मैं remove कर लेता हूँ यह icons के statement को और button है देखिए मेरे पास import है तो इसका मैं use कर लूँगा आपके पास नहीं होगा तो आप directly use करें तो यहाँ पर हम button add कर देंगे so button हमने यहाँ पर ले लिया और button को हमको क्या करना है यहाँ पर देना है name add to card का तो add to card save कर लेते इसको और check करते कैसा दिखाई देता है चलत बटन को हम target कर सकते हैं तो यहाँ पर हम क्या करेंगे CSS का use कर लेंगे style sheet और directly main में कर लेता हूँ index.css में item button और यहाँ पर इसकी width तमसेट कर लेंगे width कितनी कर ले 200 pixel changes आपको दिख रहे है क्या और कोई changes यहाँ पर नहीं है तो इसके अंदर जो button है उसको target कर लेंगे जैसे margin बराबर से add हो चुका है इसके बाद में हम क्या करेंगे width देंगे width of 300 pixel okay 300 बहुत जादा है 200 करके check कर लेते हैं या फिर 150 कर लेंगे अगर यह भी ज्यादा रहा तो background color में add कर देता हूं और इसको कर देंगे हम कुछ green color में या फिर इसको change कर लेते हैं यहां से कोई भी एक dark color हम ले लेंगे यह ठीक है और color इसका जो रहेंगा न वह वाइट कर लेंगे safe चलते वापस application कर देखिए अपर add to card बराबर से आ रहा है और hover effect अगर आपको change करना है तो आप कर सकते हैं मैं इसको as it is रहने दूँगा कोई दिक्कत नहीं है ठीक ठाक ही लग रहा है यह hover effect भी इसको refresh कर लेंगे application को. अब directly add to card का हमको मिलेंगा option. अब हमको क्या करना है? Redux का use करना है. तो हम क्या करेंगे? Redux को add कर देंगे, to default layout का जो page था अपना. मैं search कर लेता हूँ default layout.chars इस page में हमको क्या करना है? Use Selector को इंपोर्ट करना है. तो Use State के बाद में हम क्या करेंगे? Use Selector को add कर देंगे. So Use Selector. और Use Selector इसमें नहीं रहेंगा. वो तो React Redux में में सिर्टेंगा. Separately हमको इंपोर्ट करना पड़ेंगा. Import something from React Redux. और इसमें से useSelector और हम क्या करेंगे हमारे पास यह जहां stateF से पहले restructure कर लेंगे cardItems को cardItems और यह कहां ते मिलने वाला है यह useSelector की मदद से मिलेंगा so useSelector और यह हमको state provide करता है तो हम क्या कर सकते है इस state की मदद से हमारे rootReducer और को जो है access कर सकते है तो state arrow फिर state.rootReducer और इस cardItem का हम use कर सकते है कहां पर करेंगे इसका देखिए हमारे पास header section है यह रहा header section और इससे पहले हम क्या करेंगे एक और div जो है create कर लेंगे तो यहां पर मैं क्या करता हूँ div add कर लेता हूँ और यहां पर cardItem और इसके अंदर हम क्या करेंगे एक paragraph tag ले लेंगे P tag और पी tag के अंदर जो cardItems को show करा देंगे तो cardItems और इसके अंदर अगर हमारे पास length है तब हम को यहां पर show कराना है और पी tag के बाद में क्या कर सकते है यहां पर एक icon भी add कर देंगे icon के लिए हम क्या कर सकते है चलते हैं and design पर वापस and design और यहां पर हम icons जो है ना search कर लेंगे तो देखिए यहां पर shopping card outline का है तो इसको हम क्या करेंगे use करेंगे यह copy हो चुका है चलते हैं वापस application पर पहले इसको paste कर लेंगे हम यहां पर और यह paste हो चुका है अब हमको क्या करना है simply इसको import करना है दिखिए icons हमारे पास already है तो यहां पर इसको import करा दे angle brackets को यहां से remove कर लिजिए save कर लेते हैं इसको तो हमको icon show होना चाहिए चलते हैं application पर यह रही है हमारी application इसको एक बार refresh कर लेंगे और icon बराबर से आ रहा है और यहां पर देखिए कुछ तो भी overflow की property अड़ हो चुकी है तो यहां पर कुछ अलग सा behavior आ रहा है एक बार इसको inspect कर लेंगे कोई CSS की property की वज़े से हो रहा है तो एक बार inspect करके इसको check कर लें यहां से हमने इसको inspect किया और यहां पर देखिए हमारे पास display flex है और यह header section है तो यहां से हम line height को remove कर लेते हैं फहले ठीक है line height से थोड़ा सा कुछ effect हम को मिला है और यहां पर display flex कर लेते हैं इसको एक बार display flex तो दीकि flex पराबर से काम कर रहा है और इसके अंदर flex जो है na justify कर देंगे हम item को justify content ने justify item और इसको space between करके चेक कर लेंगे तो space between और इसके बाद में क्या करेंगे align कर देंगा items को align item और इसको space between कर देंगे पें सेंटर कर लेते हैं यहां सेंटर कर लेते हैं कब चेक करें स्सक् spur रहा है तो इस था क्लास को यहां को कर लेता हूं और space and-layout-header, line height को हमको करना है 0, इसके बाद में display flex, justify content को space between, around नहीं, between करना हमको space between, save कर लेते हैं इसको, चलते हैं application पर, और इसको एक बार refresh कर लेंगे, ठीक है, और कुछ एक नया issue आगया हमारे पास, इसको center भी कर लेते हैं, एक बार, align item center, अब ठीक है, अब ये बराबर स अलाइन है, मगर 0 जो है, align नहीं है, तो 0 हमने एक email लिखा तो उसको check कर लेते हैं, एक बार, cart item को target करेंगे, copy CSS में, target कर लेंगे, और इसको padding दे देंगे हम, left से 20 pixel कर लेते हैं, 20 pixel, और padding right से 30 pixel, save, तो देखी, कुछ इस तरीके से ये show कर रहा है, और 0 कापी top पे आ रहा है, यह जो 0 है, इसको target कर लेंगे हम, cart item, और इसके अंदर जो P है, इसकी line height में set कर देता हो, और 64 कर लेते हैं, इसको, 64 किया है, तो यहां पर line height के दिक्कत हो गई, change कर देते हैं, इसको margin top से दे देंगे, 30 pixel, ज्यादा है, इसको दे देंगे 10 pixel, अब ठीक है, यहां पर देख से save, यहां पर cursor का symbol नजर आएंगा, तो इसकी मदद से हम क्या करेंगे, इसको card के page पेज़ पर redirect करेंगे, और यहां पर देखिए, ज्यादा space मिल रहा है, तो इसको भी आप कम कर सकते हैं, जैसे कि यहां पर margin right से हम यहां पर 20 pixel, 20 तो बहुत ज़्यादा हो जाएंगा, 10 pixel कर ल बराबर से काम कर रहा है, तो use selector के मदद से हमने import किया था, वो भी successfully काम कर रहा है, आप देख सकते हैं, यह जो हमने import किया है, और destructure किया है card items को, यह बराबर काम कर रहा है, और अभी zero show कर रहा है, क्योंकि add to card के functionality अभी हमारे पास नहीं है, जैसे हम इतमे add to card करेंगे, तो हम रिडक्स में काम करेंगे, चलते हैं, रिडक्स में, और हमारे पास है root reducer, अभी कोई भी case हमारे पास available नहीं है, तो यहाँ पर हम case create करेंगे, और इस case का नाम हम कुछ भी रख सकते हैं, जैसे के update card, यह हमारे case का name है, और इसके अंदर हम क्या करने वाले, return कराएंगे state को return, और यहाँ पर हमको state चाहिए सबसे पहले, और case के बाद में नहीं है, अब ठीक है, और यहाँ पर हम क्या करने वाले state को add करेंगे, और state के अंदर जो भी data है, मैं क्या करता हूं, उसको multiline कर देता हूं, जो भी state के अंदर data है, उसको spread कर देंगे हम यहाँ पर, और इसके कभी आपने इसका example देखा हूंगा, नहीं भी देखा हूंगा, तो नीचे मैं लिंक देदूगा, आप चाहे तो, मेरा Redux का course देख सकते हैं, उसमें भी मैंने अच्छे से explain किया है, आप चाहे तो इसको capital letter में भी कर सकते हैं, better approach यह ही है, लेकिन हमारा project कुछ इतना खास फुब और मैं इसको save कर लें, save करने के बाद हम क्या करते हैं, आइटम पीज में चलते हैं, और यहां पर हम क्या करें ऑपास button रहसे है, और सच्छा है, इसके onclick event वेंट पे तेक अंक्रवीज प्रिए हूं, हो में यहांपर लिखता हूं, handle, और इसका नाम हम क्या रखे है, handle add to cart कर देते हैं और इस function को अभी हमको create करना है तो यहां पर मैं क्या करता हूँ इसको create कर लेता हूँ update card handler और यहां पर arrow function हम इसको बना लेंगे यह हमारा arrow function बन चुका है अब इसके अदर हमको क्या करना है अपर add to cart का just function है और इस function को call कैसे करेंगे क्योंकि बेelwal को करना है क्या क्या करना है तो इंपोर्ट करना पढ़ेगा निजिए दिसपाइट कर लेंगा इस का एक वीरियाबल हम create तो यहां पे आप ग्रीबल क्रीट ग्रेट करें एक मिलगों पॉरण시면 available किरीट अब इसके अंदर अंकपर करनाई ऑन क्लिक में डिस पैच कर देना तो यहां पे अंदर आपको पाटिब्लिग मुस्ट देडना है तो यहां पाटिप अब डिकार रेट ने बनाया है वही हम यहाँ पर add कर रहे हैं update card और जब यह action call हो तब क्या करो यहाँ पर हमारे पास state है उसको जो हमको change करना है तो यहाँ पर हम payload set कर देंगे payload और payload के अंदर हम जा आइटम को path करा देंगे अभी item यहाँ पर हम get कर रहे हैं तो हम directly इसको path करा सकते हैं और इतना लिख किसको save कर लेते हैं पहले और default layout में जो हम इसको use कर सकते हैं तो default layout पर चलते हम default layout और यहाँ पर cart items है तो already हमारे पास cart items है हम क्या करेंगे use effect बना लेंगे ताके local storage में data को get कर पाएं तो मैं आप पर क्या करता हूँ use dispatch को भी add कर देता हूँ use dispatch श्क्राइक variable बना लेंगे हम once dispatch equal to use dispatch और यहाँ पर हम क्या करेंगे use effect कर समाल करेंगे और इसको भी import करना पड़ेंगा इसके बाद में use effect हमको add करना पड़ेंगा और यहाँ पर हम comment कर देते हैं to get local storage data use effect के अंदर हम क्या करेंगे यहाँ पर function create करेंगे और empty dependency भी हम यहाँ पर पास करा सकते हैं तो यहाँ पर हमको क्या करना है dispatch कर देना और यहाँ पर अगर हमको यह मिलता है तब क्या कर देंगा और इसके अंदर हम कॉमा लागा कि क्या करेंगे इसको जो है यहाँ पर card items जो है missing dependency बता रहा है तो card items को हम यहाँ पर provide कर देंगे और dispatch हमने add किया था ना इसको मैं cut कर लेता हूँ dispatch की ज़रूरत नहीं है हमको save कर लेते हैं इसको और चलते है application पर यह रही हमारी application इसको एक बार refresh कर लेंगे तो यहाँ पर हमारी application refresh हो चुकी है अब add to card क कुछ भी नहीं हो यहाँ पर हमने click किया तो और continue state में एक है inspect करके चेक कर लेते हैं एक बार कि एक हम करेंगे न तो सिर्फ एक जो है item जो most recent रहेंगा वह सेट लोगा तो इसको हमको क्या करना पड़ेंगा पहले जो state है उसको spread करना पड़ेंगा याणि इसकी copy हमको create करना पढ़ेंगी तो इसको हम array में wrap कर लेंगे और यहां पर हम क्या करेंगे, state का इस्तेमाल करेंगे, state पहले तो comma लगा देता हूँ, action.pilot अलग है, और यहां state में से हम क्या करेंगे, cart items को get करेंगे, cart items, यतना लिक के आप इसको save कर ले, make sure इसको आप correct कर ले, और इसके बाद में हमारे पास store.js में भी एक issue है, कि हमने final reducer क यहां पर store में initialize है नहीं किया, हमने गलती से root reducer को यहां पर कर लिया, तो इसको बैह आप fix कर ले, हमको क्या करना है यह पर ? और local storage में से जो भी data होंगा वो remote कर ले आप तो अभी मैं firebox में हो तो application पर click करूँगा यहाँ पर local storage show करता है तो दीखिए यहाँ पर cart items है इसको मैं delete कर लेता हूँ और इसको cut कर लेंगे और मैं page को refresh कर लेता हूँ तो यहाँ पर हमारी application refresh हो चुकी है अब हम क्या करते है add to cart कर लेते है add to cart तो दीखिए यहाँ पर count बराबर show कर रहा है अब इस पर click करूँगा तो दीखिए 2 इसी तरीके से 3 पर कर रहा हूँ तो यहाँ पर 3 select हो रहा है तो इसको आप check कर सकते हैं हम करेंगे इसको पहले शुरू जो है local storage में check कर लेंगे तो चलते हैं वापस application पर और यहाँ से दीखिए cart items और 3 items यहाँ पर add हो चुके हैं क्योंकि array है इससे लिए 0,1,2 और इसी तरीके से Redux dev tool में भी इसको check कर सकते हैं तो मैं क्या करता हूँ Redux को open कर लेता हूँ और यहाँ पर दीखिए update cart है इसके अंदर expand करें तो यहाँ पर भी शो कर रहा है और इसका नम हमको change करना पड़ेंगा update cart नहीं रखेंगे तो हम इसको add to cart कर देंगे तो add underscore capital में सारा कर रहा हूँ add to cart और फिर हमको इसको change भी करना पड़ेंगा तो यहाँ से मैं क्या करता हूँ copy कर लेता हूँ save कर लेंगे और हमारे पास item list में हमने इसको call किया है न चेक कर लेते हैं दीखिए यहाँ पर update cart है तो यहाँ पर हम इसको call करेंगे save कर लेते हैं इसको चलते हैं अप्लिकेशन पर और सबसे पहले आप क्या करें local storage में से data को remove कर लें यहाँ से हमने इसको remove कर लिया और यहाँ पर refresh हम कर लेंगे इसको count हमारे पास 0 है अब यहाँ पर हम add to cut करते हैं add to cut तो दीखिए वन आ रहा है तो मैं एक बार dev tool में भी check कर लेता हूं फिर से हम जो है अब हमको क्या करना इसके लिए एक page क्रेट करना है यहाँ पर हम क्या करेंगे जैसे start icon पर click करें तो एक new page हमको show होके मिलना चाहिए जितमे हमारा सारा का सारा card से related जितना भी हमने add to card किया है वो data हमको show होना चाहिए तो हम क्या करेंगे यहाँ पर pages के अंदर एक new file क्रेट करेंगे और इसका नाम में रख देता हू card page.js इसको भी arrow function बना लेंगे rafce react arrow function with export और फिलाल के लिए इसको save कर लेते हैं और app.js में इसको import कर लेंगे so app.js इसके लिए हमको route create करना है इसको copy paste कर लेंगे path इसका रहेंगा card और element में हम इसको card page कर देंगे card page देखिए यहाँ पर suggestion show कर रहा है इस पर click करूँगा तो component भी automatically import हो जाएगा save कर लेते हैं इसको आवारी कि यहाँ पर button जो है इसके on click event पर हमको इस route को execute करना है तो default layout और यहाँ पर हमने कहीं पर दिया था ना card का देखते एक बार card item करके इसके on click पर हम क्या करेंगे on click और navigate का इस्तेमाल कर लेंगे navigate और navigate को हमको add करना पड़ेंगा तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर डिरेक्ली जो है card को add कर देता हूँ और multiline कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे function और इसके अंदर navigate का function हम add करने वाले हैं जो के routing के लिए use होता है तो इसको import कर लेंगे link के बाद में add कर देंगे use navigate और यहाँ पर इसका variable हमको create करना पड़ेंगा तो state से पहले हम करते एक variable create कर लेते const navigate equal to use navigate तो इसके दोलते हैं वापस application पर और यहां पर हम card page पर redirect होने चाहिए तो यहां पर मैं click करता हूँ card और देखिए हम card page पर redirect हो जुके है अब इस card page को पहले हम multiline कर देंगे और इसको default layout से wrap कर लेंगे और यहां से click करें इस पर तो यह automatically इंपोर्ट भी हो जाएंगा default layout और यहां से fragment को remove कर लेता हुआ है और इसको हम क्या करेंगे parenthesis में wrap कर लेंगे क्योंकि multiple हम यहां पर elements add करने वाले है और इसके अंदर हमको क्या करना है पहले में एक h1 ले लेता हूँ और यहां पर में लिखता हूँ card page save तो यहां पर बराबर से content show हो गया अब हमको यहां पर आजर table में इसको show कराना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे यहां पर end design का table use कर लेंगे table में search कर लेता हूँ table देखें यहां पर option show कर रहा है इस पर click करेंगे आप चाहिए तो bootstrap का table भी use कर सकते हैं यहां पर tab आ गया spelling mistake के table search करना था हमको यह थोड़ा सा slow चलता है इसका end design का जो page है यहां पर देखें कुछ इस तरीके से हम table create कर सकते हैं पहले हमको data source और इसके बाद में कितने columns चाहिए वह यहां पर define करना पड़ता है तो जैसे भी आपको create करना आप bootstrap का भी use कर सकते हैं लेकिन यहां पर हम सिरफ ज्यादा end design का use कर रहा है इसे लिए हम इसका इस्तेमाल करने वाले हैं तो कुछ इस तरीके से हमको table देखने मिल जाएंगा और pagination का भी इसमें by default support मिलता है तो हम इसका use कर सकते हैं तो चलते हैं वापस application पर और यहां पर हम क्या करेंगे पर पर सबसे पहले data source हमको create करना पड़ेंगा और इसके साथ ही में हमको state में से cart items को get करना पड़ेंगा तो हम क्या करते हैं use selector को import कर देते पहले import use selector from react redux और get कर लेंगे cart items को तो const cart items और यह कहां से हैंगा use selector का इस्तेमाल करेंगे use selector हमको state provide करता है और उस state में से हम root reducer को target कर सकते हैं तो state.root reducer इसको हमको target करना है अब इसका हम use कर सकते हैं तो उसके लिए हमको क्या करना है again and design को हम follow करेंगे यहां पर data source हमको create करना है जिसके अंदर key name अच्छा यह तो data है directly तो data हम cart items में से get करेंगे और directly हम पहले column create कर लेते हैं और इसके अंदर index हमको मिल जाएगा तो उसके base भी हम कर सकते हैं तो यहां पर हम क्या करेंगे variable create कर लेंगे const columns equal to array क्योंकि multiple हमारे पास key value pairs है इसलिए हम यहां pad कर रहे हैं और इसके अंदर रहेंगा object और इसके अंदर पहले रहेंगा title title में हम क्या करेंगे सबसे पहले name show करा देंगे और इसको string में लिखना पड़ेंगा I think so convert कर देते string में और इसके बाद में हमारे पास रहता है data index data index मैं एक बर चेक कर लेता हूँ देखिए यहां पर data index है बराबर तो इसको भी copy paste हम कर सकते है paste data index और data index हमारे पास आएंगा directly हमारे पास data source रहेंगा card items का यह वाला तो इसमें से हम get करेंगे तो name में हमारे पास name है जो भी object है आप उसको एक पर ज़रूर चेक करें यह हमार application है इंस्पेक्ट करें और Redux में जो value है उसमें भी हमको दिख जाएंगा तो हमको database में चेक करने की ज़रूरत नहीं है और रेडी हम यहां पर get कर रहे है तो card items में हमारे पास देखिए underscore id है name है फिर price है category image तो यह सारी चीज़े हम यहां पर get कर सकते हैं तो यहां पर हमने name में name लिखा make sure spelling सही हो दोनों की value सेम होनी चाहिए तो इसी तरीके से हमको क्या करना है image के लिए करना है तो इसको copy paste कर लेता हुआ है और यहां पर image add कर देंगे और यहां पर data index में image और image चाहिए तो आप इसका official documentation refer कर सकते हैं तो यहां पर इस render के अंदर हम क्या कर सकते हैं एक तो expect करेंगे हम कि हमको एक image मिले और इसके बाद में हमारे पास होता है records records क्या रहेंगा हमारे actual data जो हम यहां पर देख रहे हैं यह जो RI0th value पर यह पूरा का पूरा तो यह हमारे data है इसको हम expect करते हैं और यहां पर हम क्या करेंगे मैं इसको multiline कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे और render में image और record को हम expect करेंगे और यहां पर क्या करेंगे IMG tag का हम use कर सकते हैं so IMG self closing tag इसके अंदर होता है source तो यहां पर आप source भी add कर सकते हैं src और dynamic रहे को get कर लेंगे उसके बाद में size इसको add कर सकते हैं तो height में add कर देता हूँ height और height कि इतनी कर लें हम इसकी 60-70 ठीक रहेंगा बारिक रखेंगे तो क्योंकि हमको यहां पर cut items जो है show कराने तो width में करता हूँ 60 कर लेते हैं इसका भी price है तो asatis आप लिख सकते है price और इसके बाद में क्या करेंगे यहां पर quantity शो करा देंगे so title quantity और फिलाल इसको हम empty रख लेते हैं quantity अभी हमारे पास है नहीं तो asatis इसको empty बनाके हम छोड़ देते हैं बाद में इसको फिल करेंगे last बाले में फ्होल हो यह Óadin गरेंगे तो यहां पर इसका नाम रख सकते है actions और इसके अंदर क्या करना है यहाँ पर data index इसके अन्डर हम को क्या करता है सर्च कर लेता हूं डिलीट का आइकन डिजाइन में से यहां से हम सर्च करेंगे आइकन और यह वाल आइकन नहीं है चाहिए तोड़ा सा दिक्कत देता है इसका दोक्यमेनटेशन ठीक ठाक है लेकिन बूट्ट्राइप के हमको ज्यादा आदत हो चुकी है तो इकन सिस्टम एकन या यह वाल आइकन चेक कर लेते हैं तो देखिए यहां पर बराबर से आ रहा है और यहां पर हम डिलीट के लिए सर्च कर लेंगे डिलीट तो देखिए डिल एक्सपेक करने के बाद हमको arrow function में जो है हमारे delete icon को जह है paste कर देना है और इसके लिए पिर हमको क्या करना है यहाँ पर import statement लगेंगी तो import statement है यहाँ पर दीखिए अच्छा import statement नहीं है यहाँ पर नहीं पर है यहाँ चेक कर लेते हैं package में से directly जह हम कर लेंगे ठीक है मैं क्या करता हूँ इंपोर्ट कर लेता हूँ यहाँ पर टॉक पर डिड़क्स के बाद में import something from add the red and design icons और इसमें से हमको चाहिए delete outline तो हमने इसको भी इंपोर्ट कर दिया अब last में हमको क्या करना है यहाँ पर जो है table का use करना है तो यहाँ पर मैं add करता हूँ टेबल और make sure इसको and design में से import करें option show कर रहा हूँ इस पर click करेंगे तो दीखिए table जो है and design में से import हो जाएंगा और इसको self closing tag में हम add कर देंगे इसके अंदर हमको column set करना पड़ता है तो column और column में हमने जो over variable बनाया column का वह हम pass करा देंगे so columns और इसके बाद में data source तो यहाँ पर आपको data source add कर दे रहा है data source और यह कहां से आएंगा यह हमारे पास आ रहा है आइटम से to cart items जो हम यहाँ पर get कर रहा है no redact में से उसमें से हम स्को fetch करा रहें save कर लहते हैं इसको चलते application पर और इसको refresh करके लेंगे और मैं इसको close कर देता हूं तो DECIिए यहां पर बराबर से जो है शो कर रहा है और मैं इसको border देता हूँ इसको जो बॉर्डर कर देंगे, बॉर्डर, सेब, यहाँ पर कुछ नॉर्मल सा हमको बॉर्डर देखने मिल जाएंगा, तो यहाँ पर देख सकते हैं, हमारे पास जो भी add to cart में, वो सारे items यहाँ पर show हो रहे हैं, इसका देख सकते हैं, अब प्राइस है, तो प्राइस में क्या कर सकते हैं, इसके बाद में dollar का sign भी लगा सकते हैं, तो title है, और data index है, तो यह price को हम क्या करेंगे, पहले back tick में convert करके check कर लेते हैं, back tick, dollar, price, और I think back tick support नहीं करता है, directly हम करके देख लेते हैं, इसके बाद में price and यहाँ पर dollar का sign add करके check कर लेते हैं, काम करता है यह नहीं, सिर्फ चेक करना है हमको नहीं काम नहीं करता है, तो इसको देखेंगे बाद में fix कर लेंगे, इसको अभी S.D.P. स रहने देते हैं, तो next क्या करेंगे हम इस quantity पर काम करेंगे, क्योंकि हमको इसके quantity भी change कराना है, तो इसके लिए हमको पहले शुरू जो है, तोड़ा सा logic build करते हैं और यहाँ पर हम क्या करेंगे, प्लस माइनस का icon add कर देंगे, तो इसके basis पर हम यहाँ पर cart में items को जो है, add और remove करा पाएंगे, तो आप चाहे तो इसको center align भी कर सकते हैं, फिर यह CSS में आपको करना पड़ेंगा, तो यह मैं आपके उपर छोड़ देता हूँ, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, quantity पर काम करेंगे, चलते हैं वापस, और quantity का हमने empty छोड़ा था, ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे, और यहाँ पर render, render के अंदर arrow function, और यहाँ पर हम id और records को जो है add करेंगे, id and record, और यहाँ पर हमको icons चाहिए, तो हम add design से plus and minus के जो है icons copy कर लेंगे, plus, और यह दिखें, plus circle outline, इसको copy कर लेते हैं, और यहाँ पर paste कर देंगे, एक div ले लेते हैं, div के अंदर इसको paste कर लेंगे, और इसको ऊपर import भी कर लें, यहाँ पर हमने icon add किया था, इसके बाद में add कर लेंगे, और हम क्या करेंगे, एक b tag ले लेंगे, तो bold में हम क्या करेंगे, जो भी हमारी quantity इसको show कर आदेंगे, तो यहाँ पर मैं क्या करता है, एक b tag ले लेता हो, old के लिए, और यहाँ से आप तो क्या करना है, और record की मदद से हम यहाँ पर show कर आदेंगे, record, उसके अंदर हम क्या करेंगे, यहाँ पर record की मदद से, जो एक quantity को show कर आएंगे, और एक बर spelling चेक कर लेते हमने क्या लिखा था, तो यहाँ पर inspect कर गए, मैं चेक कर लेता हूँ, जो reduct में हम value get कर रहे हैं, तो उसमें से हम क्या करेंगे, इसको copy कर लेंगे, as it is, and यहाँ पर, हमारे पास है cart items, और quantity तो हमारे पास नहीं है, तो virtual field हमको यह create करना पड़ेंगा, तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर same as it is add करें, अभी हम इसको create करेंगे बाद में, और मैं minus का icon भी add कर देता हूँ पहले, minus, तो यहाँ पर minus circle outline, इसके बाद में इसको paste कर लेंगे, again हमको क्या करना, इसको import करना है उपर, तो इसको import भी कर लेंगे, यहाँ पर यह import हो चुका है, save कर लेते हैं इसको, और save करने के बाद देखते हैं, और यहाँ से इसको close कर देते हैं, इसको हम क्या करेंगे, यहां पर से आ रहे हैं और क्लास नेम और यहां पर क्लास नेम स्टार्ट यहां को सब्सक्राइब तो दोनों साइट से प्रॉपर मार्जिन रहेंगा, copy, paste, save कर लेते हैं, इसको एक पर शिक करते हैं, margin मिलता है यानि, तो देखें, margin नराबर है, quantity को create करेंगे, तो quantity हमको कहाँ पर create करना पड़ेंगा, payload में हमको यहाँ पर इसको set करना पड़ेंगा, तो items हमारे पास था न, equal check कर लेता, item page नहीं, हमारे पास है item list, तो component, item list, और payload में हम क्या करेंगे, यहाँ पर quantity को भी add कर देंगे, तो यहाँ से हमको क्या करना पड़ेंगा, इसको convert करना पड़ेंगा, object के अंदर, और item को spread कर देंगे हम पहले, जो भी item में इसको spread किया, और यहाँ पर हम quantity प्ड़ेंगे, quantity तो मैं क्या करता हूँ, इसको as a t's copy कर लेंगे, card page में हमारे पास quantity, क्यूंकि स्पलिंग मिस्टिक नहीं चाहते हैं, इसलिए इसको as a t's copy कर रहें, और इसको कर देंगे 1, by default इसको 1 कर लेंगे, save कर लेंगे इसको quantity को, और हम क्या करेंगे, चलते हैं application पर, और inspect करें, और local storage का j Personality को जो भी data है, इसको remove कर लेंगे, इसको clear कर देंगे, clear कर लेते हैं, और चलते है homepage पे और इसको refresh कर लेंगे application को, तो स्टिल हमारे पास 2 है, I think clear नहीं हुआ तो इसको हमने clear कर लिया, इसको refresh कर लेते हैं अभी कोई भी rate हमारे पास नहीं रहेंगा, दीखिए, card count में 0 है add to card करते हैं, add to card करने के बाद चलते हैं वापस, तो दीखिए यहां पर बराबर 1 शो कर रहा है इसी तरीके से एक और हम यहां पर add करके चेक कर लेते हैं, जैसे कि यह वाला, तो item 2 हो गया account और वापस आएंगे इस page में तो देखिए, यहां पर बराबर शो कर रहा है, यहां पर quantity की field तो हमारी successfully add हो चुकी है अब हमको क्या करना है, increment और decrement देखना है, और यहां पर हम क्या करेंगे, इसको जो है cursor की property add कर देगे, इसके अंदर pointer कर देगे, यहां पर cursor pointer, और इसके बाद में on click event हमको fire करना है, तो multiline कर देता हूँ, ताकि अच्छे से दिखाई दे, और यहां पर on click, on click पे हमको एक function को जो है call कर देना है, यहां पर आपको wrap करना पड़ेंगा, और इस function का नाम आप कुछ भी रख सकते हैं, हम directly भी function यहां पर add कर सकते हैं, arrow function में पास करानी की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हमारे पास क्या यहां पर condition है, condition क्या रहेंगी, कि हम इसके अंदर record set करने, तो यहां पर इस function को create करना है, तो top पर हम क्या करेंगे, state के बाद में, यहां पर मैं लिख लेता हूँ पहले, handle, increment, const, increment, arrow function, और इसमें भी हम क्या करेंगे, as a argument जो है record को expect करेंगे, तो record हम यहां पर add कर लेते हैं, record, और dispatch हम को लगेंगा, तो use selector के बाद में क्या करेंगे, use dispatch को add कर दें तो top पर मैं करता हूँ, create const dispatch equal to use dispatch, इसका variable भी create हो चुका है, अब इसके अंदर हम क्या करेंगे, dispatch करेंगे, तो dispatch के लिए हमारे पास कुछ न कुछ state में भी तो होना चाहिए, यानि कि हमारे reducer के अंदर हमको create करना पड़ेंगा, तो हम क्या करते हैं, पहले शुरू जो है, य यहां पर पेलोट को भी set करना है, तो पेलोट कैसे आएंगा, देखिए पेलोट अप पहले add करना है, यहां पर आप पर आपड़ेंगे, जो भी record है, उसको पहले spread कर देंगे, यानि कि previous record हम को चाहिए, इस तरीके से add करना है, record, और उसके बाद में हम क्या करना है, यहां प field अपने पास quantity, तो quantity को हम क्या करने वाले, यहां पर plus करेंगे, तो कैसे plus करेंगे, देखिए हमारे पास record है, so record को आपको target करना है, उसके अंदर हमारे पास क्या quantity है, तो quantity को अब हम target करेंगे, और उसको क्या करेंगे, हम यहां पर plus one कर देंगे, तो increment कर लेंगे by one, इतना ल make sure दोनों जोगा सेम हो तभी यह work करेंगा तो यहां पर update है खाली तो यहां पर card कर देता है उसको update card तो यहां पर specific जो है हमको idea रहेंगा कि यह card के लिए है तो return return के अंदर हम क्या कर सकते हैं यहां पर spread कर देंगे state को पहले जो भी state में data आ रहा है तो हम यहां पर pass कर देंगे अब state में हमारे पास data आ चुका है इसके बाद में हम और cart items को target कर आए, cart items आप हैं और cart items में प्याओं फिर हम लॉजिकल कंडिशन एड़ कर देंगे क्यों क्यों क्योंकि देखे quantity है पने पास तो quantity को हमको क्या करना है, पहले हमारे पास जो item है, उसकी id से match करना पड़ेंगा, क्योंकि हम क्या करना चाहते है, यहां पर यह जो single product है, यह जो भी item हमारा, इसको ही हमको increment करना है, यह count को increase नहीं करना है, तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेंगा, id को target करना पड़ेंगा, तो यहां पर हम क्या करेंगे card item में पहले check करेंगे state.cardItems.map तो यहां पर map कर लेंगे पहले जितना भी data है और यह data हमको क्या करेंगा यहां पर item की शकल में देंगा तो item और item के अंदर हम क्या कराएंगे यहां पर check करेंगे क्या check करना है हमको हम क्या करेंगे यहाँ पर चिक करेंगे item dot underscore id equivalent है जो हमारे पास payload है action dot payload dot underscore id इससे यह match होती है या नहीं हमको यह check करना है अब अगर यह match हो जाए तब क्या करेंगे हम यहाँ पर एक condition जो है add कर देंगे condition क्या है हमको तो cart को जो है update करना है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे मैं इसको थोड़ा सा close कर देता हूँ और single line में हम देख रहे हैं पहले तो item को spread कर देंगे item जो भी item रहेंगा उसको spread कर देंगे और फिर हमको क्या करना है यहाँ पर quantity को भी set करना पड़ेंगा तो quantity और quantity को हमको set करना है तो quantity कहां से मिलेंगी देखिए मैं करता हूँ उसको multiline कर देता हूँ और मेरे पास देखिए prettier का plugin है तो auto format पे यह जो है ना इसको थोड़ा सा change कर देंगा तो कंफ्यूज नहीं होना है आपने तो यहाँ पर हम क्या करने क्वां च difárias कर देंगे quantity को quantity को हमको क्या करना यहां पर add कर देना है और quantity में हमको क्या करना है यहां पर जो भी payload आ रहा है action.payload और उसके अंदर जो भी quantity आएंगी उससे फुल्फिल करा देना है quantity और else की condition भी हम यहां पर add कर सकते हैं तो यहां पर देखिए इसको वापस से उपर ला लेता हुए पहले यह condition खतम होगी else की condition हमको यहां पर add करना है और else में हम क्या करेंगे यहां पर simply item को return करा देंगे जो भी item हमारे पास बचता है उसको हम return करा देंगे और इसको triple equal कर लेते हैं identical अब ठीक है इसको save करके एक बार test कर लेते हैं तो देखिए auto format में थोड़ा सा change हो गया तो यहां पर आप भी कुछ इस तरीके से वीडियो को pause करके एक बार जरूर चेक कर लें तो यहां पर हमारा यह complete हो चुका इसको save करेते हैं चलते है application पर और इसको refresh कर लेंगे और यहां पर अगर आप main card देखेंगे तो यह 2 है क्योंकि हमने सरफ item की quantity change की है item change नहीं किया है अब इसी तरीके से हमको minus के लिए करना है तो minus के लिए भी same है हमको इसके on click पर काम करना पड़ेंगा तो चलते हैं वापस card page पर यह रहा हमारे पास minus का तो मैं करता हूँ same इसी को copy paste कर लेता हूँ यहां पर इसके अंदर paste कर देंगे sorry delete पर हो गया है इसमें paste कर लेंगे अब इसमे handle increment था तो इसमें हम decrement भी कर सकते हैं तो यहां पर मैं करता हूँ decrement decrement में record ही हमको चाहिए copy कर लेते हैं और इसको भी create कर लेंगे तो इसी को क्या कर सकते हैं copy paste कर सकते हैं same चीज़ चाहिए हमको बस यहां पर handler का नाम जो है change करने वाले हैं fonts decrement record इसमें भी हम receive करेंगे और यहां पर देखिए हमको क्या करना है जो हमारा action.payload है उसके अंदर हम क्या करेंगे देखिए payload कहां set कर रहे हैं यहां पर payload set कर रहे है तो यहां पर plus के बदले हम क्या करेंगे minus कर देंगे इसको one से logic थोड़ा सा weird लग सकते है आपको लेकिन इसको test कर लेंगे अगर यह work करता है तो इसको as it is रहने देंगे तो यहां पर हम क्या कर रहे है जो भी previous है उसको minus one कर रहे है और directly minus भी होता होगा एक बार check कर लेते हैं मैं यहां से इसको minus one करके check कर लेता हो और यहां पर यह तो create हो चुका है अब हमको क्या करना है यहां पर update card में जो है change करना पड़ेंगा यहां पर हम क्या कर सकते है directly जो है na update card में इसको लिखने की जरुवत नहीं हम directly filter करा सकते हैं तो dispatch हो रहा है तो इससे पहले हम एक condition add कर देंगे तो condition में हम क्या करेंगे चेक कर लेंगे if हमारे पास जो record receive हो रहा है उसको हमको change कर चेक करना है record.quantity equivalent to यह पिर not equivalent to भी कर सकते हैं not equivalent to 1 क्योंकि अगर 1 है तो फिर इसको करके मतलब नहीं है तो यहां से हम करेंगे इसको copy sorry copy नहीं कटी कर देते हैं इसको यहां से cut और यहां पर इसको paste कर देंगे और इसको test कर लेते हैं क्योंकि हमको इसकी जरुरत नहीं increment की तो यहां पर update card में already हमारे पास logic है देख सकते हैं root reducer में root reducer में हमने यहां पर सिर्फ condition add करके रखी यहां पर हमने कुछ minus plus नहीं किया है इसलिए हम directly dispatch में add कर रहे हैं जो भी minus plus यहीं पर हम directly add कर रहे हैं save करके इसको test कर लेते हैं work क्या तो better है नहीं तो कोई दूसरी approach भी हम देख सकते हैं चलते वापस application पर और इसको refresh कर लेंगे हम तो यहां पर यह refresh हो चुका अब यह count 3 है तो इसको minus पर click करता हूं तो इसी पर delete कराएंगे तो फोड़ा सा weird लगेगा तो और उसे error भी आता है तो इसलिए हम क्या कर रहे हैं यहां पर कुछ इस तरीके से approach जो है follow कर रहे हैं plus पे plus हो रहा है minus पे minus हो रहा है quantity हमारे पास successfully add हो चुकी है अब इसी तरीके से हमको delete के लिए करना है तो delete के लिए भी same करेंगे क्या करते है अलग से function create कर लेंगे तो delete का हमारे पास icon था देखीए तो इस पर भी हम क्या करेंगे पहले style और on click को यहां से copy कर लेंगे आप manual create करें यहां से थोड़ा time बच है इसलिए हम जो copy paste कर रहे है और handle decrease है न तो handle delete कर देंगे हम इसको handle delete और as it is record हमको इसके अंदर pass कराना है यहां फिर हम क्या करते है inline function देखी रहे तो directly इसी के अंदर dispatch कर देंगे हमको फिर से अलग से function create करने की जरुवत नहीं पड़ेंगी तो delete के लिए हम क्या करेंगे यहां पर directly dispatch कर देंगे तो इसी function के अंदर हम क्या करेंगे dispatch कर देंगे तो यहां से मैं लिखता हूँ dispatch और dispatch के अंदर हमको सबसे पहले type set करना है थोड़ा सा उपर कर लेता हूँ यहां पर type set कर लेंगे और इसको create करना पड़ेंगा यहां पर मैं इसका नाम रख देता हूँ delete from card और payload यहीं पर हम set कर देंगे payload के अंदर हमको क्या करना है यहां पर जो भी record है न हम वो pass करा देंगे record हमने इसके अंदर pass करा दिया अब इसको हमको target करना पड़ेंगा क्योंकि यहां पर हमने अभी एक new create किया है action delete from card तो इसको हम थोड़ा सा create कर लेंगे चलते है root reducer में और update के बाद में यहां पर हम default से पहले एक new case create करेंगे और remove from card किया है एक बल चेक कर लेता हूँ delete from card है तो इसी को copy कर लेते हैं और यहां पर paste कर लेंगे पेस्ट करने के बाद आपको क्या करना है यहां पर again return करना है और delete के लिए बहुत simple है I know आपको पता हूँगा हमको सिर्फ filter करना पड़ता है यहां पर मैं state को as it is लिख लेता हूँ state और इसके बाद में card items को हमको filter करना है card items और इसमें हम क्या करेंगे map करके filter करेंगे so state.card items.map और इसमें हम क्या receive करेंगे single item और इसको हमको क्या करना है पहले तो id से match कराना है जो भी हम id receive कर रहे है item.underscore id अगल equivalent है अगर यह equivalent है तब ही हमको यहां पर operation perform करना है यहां पर हम क्या करेंगे? turnery operator देख लेंगे turnery expression हम यहां पर देखने वाले है तो हम क्या करेंगे? पहली true की condition है दूसरी false की condition है तो false में हमको क्या करना है? simple है false में हम सिर्फ item को add कर देंगे और true है condition तो हम filter कराएंगे तो filter कैसे कराएंगे देखिए आपको क्या करना है यहाँ पर जो हमारे पास items है उसको spread कर देंगे जो भी है as it is चाहिए पहले और इसके बाद में हम क्या करेंगे यहाँ पर quantity है अपने पास quantity quantity को हम क्या करेंगे यहाँ पर action.payload से जो है set कराएंगे तो action.payload तो payload में जो भी action रहेंगा हम उससे fulfill करा देंगे तो यहाँ पर यह auto format हो चुका है देख सकते हैं तो यहाँ पर यह complete हो चुका है कर लेते हैं इसको और एक बाद टेस्ट कर लेते हैं कि डिलीट होता है या नहीं चलते है application पर और इसको एक बाद फिल से refresh कर लेंगे और यहाँ से मैं क्या करता हूँ पहले एक दो items और add कर लेता हूँ जैसे कि यह यह दो मैंने items add कि अब इनको में remove कर लेता हूँ तो रिलीट पर क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पर action call हो रहा है लेकिन यहाँ पर कुछ error चिक कर लेते हैं इसको करेंगे आइटम में से और उसको जो है न चेक करेंगे जो के not equal to रहनी चाहिए जो भी हमारे पास पे लोड में है उससे हम यहाँ पर compare करेंगे तो यहाँ पर map के बदले आपको filter यूज करना क्योंकि remove के लिए हम filter का use करते हैं और बाग के सब कुछ as it is रहेंगा so make sure इसको एक बार जरूर चेक कर लिया यह जो action हमने अभी बनाया है उसको एक बार जरूर क्रॉस चेक कर लें चलते है वापस browser पर और इसको refresh कर लेंगे एक बार और यहां से मैं remove के लिए जो है try करता हूँ नीचे के दो items हम यहां से remove कर लेंगे delete तो देछे delete हो रहा है और card item जो है count भी change हो रहा है इसी तरीके से वापस से करता हो तो देखे बराबर से हो रहा है इसी तरीके से पूरे रिमूव कर लोगा और चेक करते कोई error आता है या नहीं डिलीट किया तो यहां पर कुछ भी शो नहीं हो रहा है no data यहां पर शो हो रहा है तो successfully हमने यहां पर add कर दिया है इसी तरीके से वापस करके देखते हैं एक दो items हमने add किये और फिर यहां पर आ रहा है इंक्रिमेंट हो रहा है देखिए इंक्रिमेंट डिक्रिमेंट और डिलीट तो successfully हमारा card का page जो है create हो चुका है और अब हम चाहे तो यहां पर loading spinner भी add कर सकते हैं अगर हमको करना है क्योंकि हमने यहां पर एक state बना के रखी थी थी ना एक बार चेक कर लेते हैं root reducer और देखिए इसमें हमारे पास loading है और initially true कैसा है I think मेरे से mistake हो गए यहां पर false रहेंगा initially और इसको भी हम target कर सकते हैं तो यहां पर हम क्या करेंगे home page पे जो है एक loading spinner यहां पर show कराएंगे तो इसलिए हम क्या करते हैं hand design में check कर लेते हैं spinner है यानि कोई component हमारे पास मिलता यानि spinner के नाम से मैं search करता हो तो देखिए एक spin है और इतना कुछ खास नहीं लग रहा है हम bootstrap का use कर लेंगे देखिए यहां पर bootstrap में spinner का component हमको जो मिलता यानि classes की मदद से हम create कर सकते हैं इसका हम use कर लेंगे तो चलते हैं वापस इसके लिए हम एक state create कर लेंगे state थो अल्रडी हमारे पास initial state में हम क्या करते हैं action create कर लेंगे तो topic create कर लेता हूं में case create करेंगे और इतका नाम हम रख सकते show UnderscoreLoading और इसके अंदर return करादेगे पहले return object ह Phillies एक औरWow और isto को एक गया करेंगे and paste और फिर जो loading की state है इसको यहांपर हम क्या करेंगे false करादेगे लोडिंग है तो true करादेगे और tag loading है तब जोulle our God अधी तरीके से एक और चेस में create करता हूँ case hide underscore loading और यहाँ पर return कराएंगे सीम चीज रिटर्न कराएंगे पहले state को spread कर लिया state इसके बाद में यहाँ पर loading को कर देंगे हम false और इसको save कर लेते हैं और हमारे पास home page में है I think तो मैं home page को open कर लेता हूँ home page में हमारे पास action है action नहीं यहाँ पर function नहीं इसमें यूज कर सकते हैं तो यहाँ पर हम क्या करेंगे dispatch कर लेंगे तो dispatch को import करना पड़ेंगा import use dispatch from react redux इसका एक variable भी create कर लेते हैं const dispatch equal to use dispatch और यहाँ पर क्या करेंगे जैसे try पर करेंगे ना इसी time पर dispatch कर देंगे function को so dispatch dispatch के अंदर type आपको set करना है type और यहाँ पर show underscore loading और यहाँ पर इसको false भी करना है जब हमको response मिल जाए तो देखिए यहाँ पर set हो रहा है न डिटा तब जो हम यहाँ पर इसको false कर देंगे तो again dispatch call कर लेंगे dispatch और इसका type कर देंगे type hide loading और इसको save कर लेते हैं और हमारे पास data actual में कहां पर अरा है item list में यहाँ पर हम spinner show करा सकते हैं यहाँ पर हम default layout में भी कर सकते है यहां पर जो सारा का सारा content हमारा रहा है यहां पर भी कर सकते हैं तो यहां पर दीखिए cart items है अपने पास loading की state को भी हम get कर लेंगे loading और यहां पर नीचे दीखिए हमारे पास layout है इसके बाद में check कर लेंगे पहले अगर हमारे पास loading है तब क्या करेंगे spinner का component शो करा देंगे तो components के अंदर हमें new file create कर लेंगे spinner के नाम से spinner.js bootstrap के spinner को copy कर लेंगे यहां पर इसको functional component बना दे rafce react arrow function with export और यहां पर इसको paste कर लेंगे इसको आपको convert करना है jsx में convert html to jsx इसी तरीके से इस div को class name add कर देंगे spinner की in case अगर styling करना रहा तो हम इसको directly target करेंगे save कर लेते हैं इसको और default layout में चलते हैं end में हमको condition add कर देना spinner की तो यहां पर देखिए solution show कर रहा है इस पर click करेंगे component भी auto import हो जाएंगा save कर लेते हैं इसको और check करते component आता है यह नहीं तो देखिए यह component भी import हो चुका है चलते है application पे और एक बद टेस्ट कर लेंगे देखिए मैं refresh करता हूँ और I think spinner तो हमको show नहीं कर रहा है तो यहां पर spinner बराबर से show नहीं कर रहा है तो हम क्या करेंगे spinner के बदले जो है ना हम इसकी condition ही change कर लेते हैं इसको by default हम true करके check कर लेंगे क्योंकि actual में होता है नहीं फिर इससे हमको बराबर idea रहेंगा root reducer में क्या करता हूँ इसको initially true कर लेता हूँ हम क्या करेंगे home page में जो है पोजीशन कर लेते इसके बाद में इसको uncomment कर देंगे चलते हम style में default layout की style है पने पास इसी के अंदर हम spinner को target या फिर दिखिए spinner का component है ना हम directly इसको main में target कर लेंगे spinner और इसको हमको कुछ classes add करनी पड़ेंगे position में दे देता हूँ इसको पहले position absolute top से इसको कर देंगे 50% इस इसकी position जए चेंज हो जाएंगी तो translate कर लें आप यहां से translate और कितने degree आपको करना माइनेस 50 कर लेते माइनस 50% कॉमा माइनस 50% सेव कर लेते इसको और एक बार चेक कर लेते रिफ्रेश कर लेंगे इसको यह बराबर center में आ रहा था data हमारे पास आ चुका है इस वाज़े से height हम set कर सकते height 200 pixel और width भी हम इसकी change कर लेंगे width 200 pixel चलते वापस application पर और 200 काफी है और यह इसके back में आ रहा है तो इसके z index हमको change करना पड़ेंगा I think that index और इसको कर देंगे 100 सामने show करेंगा I think देखे बराबर से आ रहा है लेकिन हमारा data भी आ रहा है न तो कोई दिखकर नह लोडिंग की state still true है इसलिए जो इस तरीके से आ रहा है और spinner काफी बढ़ा हो चुका है तो इसको 100 कर लेते हैं 100 इसको भी 100 कर लेंगे save और यहां पर home page में जो हम इस condition को जो वापस से uncomment कर देंगे height loading चलते वापस application पर और इसको refresh कर लेंगे तो देखें यहां पर spinner एक time और पिर चला गया फिर से refresh करके देख लेते हैं तो देखें spinner आया और पिर उसके बाद में हमारा data यहां पर आ चुका है तो successfully spinner भी यहां पर show हो रहा है रही होग यहां तक आप complete करके रख लेंगे तो इसका source code भी आपको मिल जाएंगा make sure आप जो branches चेक करें वहां पर जो है तो अभी हम क्या करेंगे इस items पर काम करेंगे जहां पर हम लिस्ट शो कर रहे हैं तो यहां पर दीखिए हम क्या करेंगे सारे के सारे items इतने भी हमारे project के अंदर available है तो यहां पर हम उसको display कराएंगे अल्रेडी हमने यहां पर card के अंदर देखिए table का use किया है तो इसी को हम reuse कर सकते हैं तो हम क्या करेंगे देखिए सबसे पहले चलते हैं वापस Visual Studio Code में और हमारे पास है item page और इसके अंदर हमको क्या करना है यहां पर as a table में सारे का सारा data जो है show कराना है तो यहां पर क्या करेंगे home page है अपने पास और इस home page के अंदर हमारे पास एक function है use effect में तो इस function को as it is हमको copy कर लेना है क्योंकि सारा का सारा data हमको इसमें भी चाहिए तो यहां पर react के बाद में आपके करें पहले जो है न use effect को import कर ले effect और कॉमा लगाना है इसके बाद में और यहां पर इसको paste कर देंगे तो use effect हमारा add हो चुका है dispatch भी हमको यहां पर create करना पड़ेंगा तो import कर देंगे import use dispatch from react redux इसका एक variable बना लेंगे const dispatch equal to use dispatch तो इसका variable भी हमारे पास बन चुका है और यहां पर देखिए हमारे पास कोई state नहीं है set items data है तो यहां पर I think state भी copy करना पडेंगी तो homepage में से हम क्या करते है state को भी copy कर लेते है यह state है copy और यहां पर paste कर देंगे paste और use state को हमको import करना पड़ेंगा use state और axios को भी import करना पडेंगा तो यहां पे console.log data है, चलते हैं application पर और inspect करके check कर लेते हैं तो दीखें, data हमारे पास successfully आ रहा है, तो अब इसको हमको यहां पर use करना है, तो use करने के लिए हमने दीखे, card के अंदर table का use किया था, तो यही चीज़ हम यहां पर use कर सकते हैं, तो card page के अंदर हमारे पास table था, और इसके अंदर column था, तो यहां पर यह column का error हो था, इसको हम copy कर लेंगे, इसको हमने यहां से copy किया, और item page में इसको हम paste कर देंगे तो यहाँ पर dispatch के बाद में यहाँ पर हम लिख सकते हैं table data यहाँ पर हमने इसको paste कर दिया और icons भी हमको import करने हैं और quantity हमको नहीं चाहिए तो quantity में remove कर लेता हूँ quantity को हमने यहाँ से remove कर लिया अभी यह icon का error है तो इसको भी fix कर लेंगे हम करेंगे copy कर लेंगे इसको card item में से कहाँ पर icon import किया तो देखिए यहाँ पर and design में से copy और इसको top पर import कर देंगे यहाँ पर हमने इसको import कर लिया और सिर्फ delete का है तो delete ही रहने देते हैं और यहाँ पर कुछ और है कि check कर लेते column हमारे पास आज चुका है और I think इतना copy है फिलहाल के लिए और यहाँ पर delete के अंदर देखिए delete from card है न तो इसकी ज़रुवरत नहीं है भी हमको simply हम इस function को remove कर देंगे save कर लेते हैं इसको table को भी हम copy कर लेंगे card में तो नीचे हमने table को print कर आया था देख सकते हैं आप यहाँ पर यह जो table हमने print कर आया था इसको copy कर लेते हैं और नीचे paste कर लेंगे और यहाँ पर दीखिए table को import करना है तो table को मैं क्या करता हूँ यहाँ से इसको एक बार cut कर लेता हूँ तो suggestion option show करेंगा उसी में से हम directly import कर देंगे देखिए यहाँ पर nd में से आ रहा है इस पर click करूँगा import हो जाएगा उपर top पे और data source जो रहेंगा वो रहेंगा हमारे पास items data जो हमारे पास state है न यह वाला इसमें से हम जो गेट कर रहे हैं तो items data save कर लेते हैं इसको और एक बर test करते हैं सही से दिखता है यानि चलते application पर और देखिए यहाँ पर बराबर से यह show कर रहा है मैं एक बर फिर से इसको refresh कर लेता हूँ क्योंकि spinner कुछ इसके top पे आ रहा है तो देखिए जो delete है अपने पास कहां पर action यह रहा रहा रेंडर के अंदर इसके अंदर हम क्या करेंगे इसको paste कर लेंगे और out of the box चाहिए इसके पेस्ट और इसको जो हमको ऊपर import करना पड़ेंगा तो यहाँ पर delete के बाद में कॉमा लगा के हम add कर देते हैं save कर लेते हैं और I think कुछ error आ रहा है check कर लेते हैं कहां पर error है delete है अच्छा इसको एक div में लेना पड़ेंगा हमको तो मैं div के अंदर जो है न दोनों को wrap कर लेता हूँ सो यह दोनों को हम यहां से cut कर लेंगे और इसके अंदर paste कर लेंगे save अब वो error चला जाएंगा चलते है application पर यह रहा हमारा application तो देखिए यहां पर delete और edit दोनों भी हमारे पास आ रहा है और इसके पर एक class हम add कर देंगे दिखिए style है na cut ने करना इसको copy करेंगे और इसके भी paste कर देंगे तो cursor जो है na pointer रहेंगा और इसको refresh कर लेते हैं वरना यह spinner top पे घूमता रहेंगा तो यहां पर देखिए delete और edit का button भी आ चुका है और यहां पर pagination है जो कि अभी काम नहीं करेंगा और I think इतना काफी है अभी हम क्या करेंगे यहां पर add item को जो है na button add कर इसको और यहां पर एक button add कर देंगे जिसकी मदद से हम क्या करेंगे new item को जो है add करेंगे क्योंकि already backend हमारे पास available है तो हम directly इसका use कर सकते है तो चलते है वापस और यहां पर दिखिए item list तो इससे पहले हम क्या करेंगे class ले लेंगे reflex और इसके अंदर इसको wrap कर लेंगे paste औ और इसको align कर देंगे हम तो aligns एचा है हम इसको justify कर देते है justify content between और इसके अंदर एक button add कर देंगे so button और यह and design का button रहेंगा तो make sure आप इसको import करें और button का title हम add कर देंगे add item और इसके अंदर जो है यहां पर कुछ class भी हम add कर सकते है जैसे कि primary की class हम add कर देंगे तो इसका type रख देते हैं type और यहां पर primary type रख देते हैं save कर लेते हैं इसको और एक बड़ टेस्ट कर देंगे चलते है application पर refresh कर लेंगे इसको तो दीखिए बराबर से यहां पर add item आ रहा है और थोड़ा सा alignment का issue है तो आप अपने साब से इसको fix कर सकते हैं अभी इस पर click करेंगे तो model I think and design में मिलता है हमको यहां पर search कर लेते हैं model तो दीखिए यहां पर कुछ इस तरीके से हमको pop-up model मिलता है तो इसका code भी आप copy कर सकते हैं तो कुछ इतना hard नहीं है मैं directly का करता हूँ state create कर लेता हूँ पहले const array equal to use state और initially इसको false कर देंगे और यहां पर हमको क्या करना है pop pop-up model चाहिए तो मैं इसका नाम रख देता हूँ pop-up model and set pop-up model और button के click पर हम इसको enable कर देंगे तो इस button पर हम क्या करेंगे on click fire करेंगे on click और यहां पर set कर देंगे arrow function आपको add कर देना है और set pop-up model इसको कर देंगे true save कर लेते पहले इसको अभी हमको model input करना है तो data table के बाद करना पढ़ेंगा तो मैं copy paste कर लेता हूँ model देखिए यहां पर कहां गया model यह रहा देखिए यह model है तो इस तरीके से हमको इसका use करना है पहले copy कर लेते फिर देखते है कैसे चीज़े काम करती है यहां पर मैंने इसको paste कर लिया और यहां पर देखिए content है visibility हम जो है हमने भ जाएंगा तो देखिए यहां पर जा चुका है और हम क्या करेंगे यहां पर देखिए visible visible के अंतर हम जो directly pop-up को add कर देंगे तो pop-up model और एक बार spelling चेक कर लेते हैं pop-up model हो गया यह तो इसको हम कर देंगे pop-up model copy नीची सलते हैं और यहां पर इसको paste कर देंगे और यहां पर on okay है तो on okay अभी नहीं चाहिए अपने को तो on okay को मैं close कर देता हूँ कि हम form देखेंगे इसके अंदर और form के submit पे event fire करेंगे और यहां पर देखिए on cancel है na arrow function इसके अंदर बना लेंगे हम और directly set कर देंगे pop-up model को वापस से false तो यह फिर वापस से जो hide हो जाएंगा unexpected token okay तो य को नहीं चाहिए तो हम क्या करेंगे footer को जो है ना false कर देंगे footer false कर देंगे और I think यह काम करना चाहिए चलते application पर यह रही हमारी application इसको एक बार refresh कर लेंगे application हमारी refresh हो चुगी है अब मैं add item पर click करता हूँ तो लीखिए बराबर से pop-up हो रहा है और cancel करूंगा तो cancel भी ह हो रहा है तो successfully हमने pop-up model भी यहां पर add कर लिया अब इसके अंदर जो हमको form को create करना है और form के submit handle पे जह हम यहां पर एक function create करेंगे क्योंकि back end में हमारे पास already's का router controller create है तो उसकी मदद से हम क्या करेंगे new product और item को जो है add करेंगे तो यहां पर content को remove कर देंगे और form को add करें तो directly हम यहां पर create करना start कर देंगे और इसका code कहां पर है यह रहा code यह रहा form के अंदर हमको यह सारी चीज़े जो है add करना पड़ती है तो directly हम इसका use करना start कर देंगे paragraph को cut करते है और simple हम form tag add कर देंगे make sure इसको import करें यहां पर click करेंगे देखिए and design में से import भी हो जाएगा यहां पर form हमारा import हो चुका है अब इसके अंदर हमको layout set करना पड़ता है layout अब यह layout किया यहां पर vertical चाहिए आपको कैसा design चाहिए तो यहां पर हम इसको क्या करेंगे vertical कर देंगे vertical और इसके अंदर form data फिल करेंगे so form.item और इसके अंदर हमारे पात रहेंगा input self closing tag और form item मे यहां पर name को provide करना है अब यह जो name रहेंगा हमारे database में जो name है उसी से matching होना चाहिए तो name में name है और उसके बाद में हमारे पास क्या है label है label में कुछ भी नाम आप add कर सकते हैं लेकिन जो name है यहां पर database में value है lower case में है तो lower case में add कीजिए upper case में है तो upper case भी आपको add करना पड़ेंगा और label में अब कुछ भी add कर सकते हैं जैसे के name हमने यहां पर इस तरीके से add कर दिया same हमको क्या करना है बागी चीजों के लिए करना है तो copy paste कर लेता हूँ copy paste name के बाद में हमारे पास था price और यहां पर मैं add कर देता हूँ price उसके बाद में हमारे पास था category category sorry category यहां पर image था और image में हमको क्या करना है यहां पर URL जो है पाज करना है तो user को specifically हमको बताना है कि यहां पर URL हमको जो है add करना है इसके बाद में again हमारे पास field है तो यहां से मैं इसी को copy paste कर लेता हूँ but this time क्या है यहां पर हमारे पास select box रहेंगा यहां के category में multiple options हैं मैं एक rice and noodles तो तीन categories है तो इसके base पर हमको करना है तो यहां पर हम क्या करेंगे इसका name change कर देंगे पहले category और label में भी हम कुछ भी add कर सकते हैं यहां पर directly भी I think इसमें option मिलना चाहिए हमको अगर direct में नहीं मिला तब यहां पर form input के इस्तेवाल कर लेंगे यहां पर select के अंदर हम क्या करेंगे यहां पर इसके अंदर direct option जो है add कर देंगे select.option और option के अंदर हमको क्या करना है सबसे पहले drinks है और drinks को हमको यहां पर value add करना पड़ेंगा value drinks copy paste कर लेते हैं इसको second वाला rice है and last वाला है noodles save कर लेते हैं इसको एक बार और test कर लेते हैं कि यह बराबर से show करता है या नहीं तो मैं button भी add कर देता हूं select के बाद में हम क्या करेंगे यहां पर button add कर देंगे div ले लेता हूं जिसकी class हम यहां पर रखेंगे flex की display flex और इसको क्या करेंगे add कर देंगे यानिके right side में जो हम इसको push कर देंगे तो उसके लिए हमको justify की command add करने पड़ेंगे justify की class add करने पड़ेंगे justify content and इसके अंदर button add कर देंगे button type primary html यहां पर type हमको set करना पड़ेंगा html और इसके अंदर इसका type हम submit रखेंगे जो कि normally हम bootstrap में use करते है या फिर normal form में use करते है बटन type submit करते है तो इस तरीके से हम यहां पर इसका type and design में इस तरीके से add करते है और यहां पर हम लिखेंगे save और save कर लेते हैं इसको एक बर form चेक करते हैं कि आता है नहीं और add item तो देखिए form बराबर से आ रहा है लेकिन select box का थोड़ा issue है select हमको एक टिंग खरन पड़ेंगा कि documentation में select कैसे use किया जाता है यहां पर देख लेते हैं कहीं option है यहां पर मुझे नहीं दिखाए दे रहा है select ओके यहां पर यह select है ड्रेस के लिए तो इसका code हम देख लेते हैं बार इसका code कहां पर है यह रहा select कहीं पर use किया हुआ है के check कर लेते हैं, नीचे, तो यहां पर अधर ठीक है, देखिए, यहां पर आइटम में इसका use किया हुआ है, तो form item में हम इसको add करके check कर लेते हैं, font.item और यहां पर select को cut कर लेंगे यहां से, cut.pist, यहां पर name add कर लेते हैं, category, और यहां पर label भी add कर लेते हैं, label, carry, save, check कर लेते हैं, इसको पर अप्लिकेशन पर और इसको close करके refresh कर लेंगे, add item, तो दिखे, अब बराबर से आ रहा हैं, यहां पर brings, rise and noogles, और save का button यहां पर बराबर से नहीं आया, तो display flag justify हो गया, justify content and, एक बार चेक करते हैं फिर से refresh करके, तो दिखे, अब बराबर से यहां पर आ रहा है, अब हमको क्या करना, इसको server पर भीजना है, तो already हमारे पास backend route है, तो उसके on submit पर, यानि कि on submit तो नहीं आता है, हमारे पास on finish आता है, तो उस पर हम काम करेंगे, चब दें वापस, और यहां पर जो form है, यह हमारा form है, तो इसमें हमको मिलता है on finish, और on finish में हम यहां पर handle submit कर लेंगे, handle submit, कॉपी कर लेते हैं, और यहां पर इसको create करेंगे, तो यहां पर मैं लिखता हूँ, handle submit, और form submit कर लेते हैं comment को, यहां पर function create करेंगे, const handle submit equal to arrow function, और अकर यहां पर आपने notice किया हूँगा, तो हमारे पास कोई भी event.target या पिर ऐसी values नहीं है, क्योंकि end design यूज कर रहा है, तो इसमें हमको directly values मिलती है, तो हमको bind करने की जरूरत नहीं पड़ती, तो value जो भी मिलेंगी न हम उसको directly target कर सकते हैं, जैसे कि मैं console.log करके बता देता हूँ अपके एक बार, console.log और जो भी value है न उसको console.log कर लेंगे, चलते हैं वापस application पे, इसको refresh कर लेंगे, यह रहा console, जो भी warning थे, अब यह clear कर देते हैं, add item, इसके अंदर कुछ भी values हम add करके चेक कर लेते हैं, image जो है test रहेंगा, और category में, save पे click करता हूँ तो आप console चेक करें, save तो देखिए यहां पे हमको सारी के सारी values मिल चुकी है, अब इन value को जो है send करा सकते हैं, तो कहां send कराना है हमको, back end पे इसको send कराना है, तो इसके लिए हमको new function create करना पड़ेगा, तो यहां पे हम क्या करेंगे, try catch का use करेंगे, try catch block, और I think हमारे पास already function है, तो देखिए get all items का जो है, उसी में से try catch को copy कर लेंगे, और इसको modify कर लेंगे, paste कर दिया हमने, यहां पे दीखिए loading हमको करना है, पराबर है, अब इसमें से data नहीं चाहिए हमको, तो directly मैं सिर्फ एक rest का बना देता हूँ, क्यों कि यहां पे हमको को value get नहीं करनी, हम क्या करने वाल है, directly जो एक्जॉस.post का हमारे पास method है, और इसकी जो API यह वो चेक कर लें आप एक बार, चलते controller में, client को बन करते है, controller, controller नहीं, route के अंदर देख लेते हैं, item route, तो यहां पे देखिए, add item, तो इसको हमको use करना है, तो इसके बदले हम क्या करेंगे, add item, और set कुछ भी नहीं करना, यहां से remove कर लेते हैं, console.log भी remove कर लेंगे, और यहां पे एक message का component हमको मिलता है, add design में, तो उसका use कर सकते हैं, alert की तरह यहां पर कुछ न कुछ हम शो कराएंगे, तो जैसे यहां पर अगर record submit होता है, तो यहां पर हम एक message शो करादेंगे, message.success, कोई भी एक random message add कर सकते हैं, item added successfully, और अगर error आता है, तो यहां पर हम error भी add कर सकते हैं, तो यहां पर कुछ mistake हैंगा, यहां पर इसको async बनाना पड़ेंगा function को, so async और error के लिए भी हम यहां पर add कर सकते हैं, message.error something ran wrong, save कर लेते हैं इसको, और उसी के बाद में हमको क्या करना है, यह जो ऊपर का function है हमारा, कौन सा हवाला, जो get कर रहे हैंगे, तो इसको double से हम call करेंगे, ताकि rerender हो हमारा data, updated values हमको मिले, तो यहां पर कोई और भी error है, उपर गलते से कुछ cut हो गया था, mistake हमारे पास return में है, तहां पर है, extra okay, तो यहां पर copy paste में दिक्कत आई होगी, copy paste में extra curly braces add हो चुका था, और यहां पर हम add कर देंगे, message success है, इसके बाद में get all item को जब फिर से call कर देंगे, और इसको हमने define नहीं किया, यह use effect के अंदर है, हम क्या करेंगे, use effect के बाहर ले लेंगे, control and paste, तो अब यह बराबर से काम करेंगा, इसमें से use dispatch को remove कर लेते हैं, और इसको as it is अभी रहने देते हैं, और अब यह बराबर से काम करना चाहिए, और जो pop-up model है ना उसको भी हम false कर लेंगे, set pop-up model इसको भी false कर देंगे, save कर लेते हैं और इसको test करते एक बार, चलते application पर और इसको refresh कर लेंगे एक बार, और data हमारे पास आ रहा है, अब add item, यहां पर हम name जो है कुछ भी रख सकते हैं, test one, price one, image URL में test URL कर देते हैं, यहां पर आप search में भी test कर सकते हैं, हम Google से कोई भी image copy कर लेंगे, कोई भी food की या फिर drink की copy कर लेते हैं, drink, open image in new tab, copy this one, और paste कर लेते हैं यहां पर, category drink, और save पर क्लिक करते हैं, और यहां पर कुछ भी नहीं हो, एक बार चेक कर लेते हैं, inspect करके, console में कुछ error है या नहीं अपने पास, यहां तो कुछ भी नहीं बता रहा है, status code एक बार, network tab में देख लेंगे, network tab, यहां पर add item में तो कुछ भी नहीं आ रहा है, database में बार चेक कर लेंगे, refresh, 7 records की है अभी भी, और I think हम यहां पर values को पास नहीं कर आए, तो यहां से आप क्या करें, second argument में जो है, value को पास कर आए, save कर लेते हैं इसको और फिर से test कर लेंगे, चलते है application पर test 1, price 1, image URL add कर देंगे, इसके बाद में category और save, तो देखे, item added successfully नीचे स्क्रोल करते हैं, तो देखे, बराबर से test 1 यहां पर आ रहा है, और database में भी एक बार चेक कर लेंगे, अभी count 7 है, refresh पर 8 हो जाएंगा, यहां पर देख सकते हैं, हमारा count 8 हो चुका है, तो successfully यहां पर, add की functionality तो add हो चुकी है, अभी हमको edit और delete पर काम करना है, edit और delete हम यहां पर item को कराएंगे, तो फिलाल तो add perfectly काम कर रहा है, तो यहां पर हम क्या करेंगे, edit की functionality देखेंगे, जैसे यहां पर हम add item कर रहे हैं, तो एक pop-up शोल हो रहा है, उसी तरीके से हम क्या करेंगे, same pop-up को reuse करेंगे, यह जो model है, इसको हम reuse करने वाले हैं, और जैसे edit पर click हो, same model हमको चाहिए, और prefilled data के साथ में चाहिए, क्या करना पड़ेंगा, वापत से जो इसमें changes करने पड़ेंगे, तो पहले क्या करते हैं, एक new state क्रेट करते हैं, जिसमें हम edit की functionality को enable करेंगे, तो const edit item and set edit item equal to use state, और initially इसको null कर देंगे, अब चलते हम इसके icon पर, तो यहां पर दिखे, आगे पिछे icon है, तो हम इसको नीशे कर लेंगे, और जो edit का icon है, इसको multiline कर लेते हैं पहले, और इसके on click पर हमको काम करना है, so on click arrow function, और इसके अंदर हमको दो functions call करना है, सबसे पहले हमको क्या करना है, edit की functionality को enable करना है, set edit item, और इसके अंदर जो record हम receive कर रहे हैं, उसको pass करा देंगे, so record, और इसके बाद में हम क्या करेंगे, यहां पर pop up जो है, इसको enable कर देंगे, so set pop up, इसको कर देंगे, prove, इसको save कर लेते हैं, और चलते हैं नीचे, जो हमारा model है, इसमें भी हमको changes करने पड़ेंगे, तो model को हमको conditionally render करना पड़ेंगा, तो हम क्या करेंगे, यहां से इसको cut कर लेंगे पहले, और एक condition add करेंगे, इसके अंदर फिर हम display कराएंगे, अब condition कैसे add करेंगे, curly braces, उसके बाद में हमको यहां पर check करना है, कि हमारे पास pop-up model है यह नहीं, pop-up model अगर है, जो state हमने बना है उसके basis पर हम कर रहे हैं, और इसके अंदर इसको paste करा देंगे, और यहां पर थोड़े से और changes भी करने पड़ेंगे, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, यहां पर check करेंगे, edit item enable है या नहीं, तो edit item not equal to null, तब क्या करो, यहां पर edit item show करो, नहीं तो else की condition में हम क्या करेंगे, यहां पर add new item कर देंगे, जो हम pop-up पे भी देख रहा है न, वो यहां पर as it is show कर आएंगे, और यहां पर extra equal हो गया है, इसको remove कर लेते हैं, और इसके बाद में हम एक और चीज जो है add करेंगे, और यहां पर null है, देखिए null भूल चुके है, अब ठीक है condition, और इसके बाद में on cancel का जो है न, तो इसको भी हम को change करना पड़ेंगा, तो again मैं इसको again curly braces में add कर देता हूँ, ताके multiline कर पाएं, और इसके बाद में एक और यहां पर हमको function call कर देना है, set pop-up model तो रहेंगा, उसके बाद में हमको क्या करना है, यहां पर on cancel में जो set edit item है न, उसको भी हमको change करना है, तो इसको हम वापस से null कर देंगे, जैसे यह close हो जाता है, और इतना save करके इसको इक पर test कर लेते हैं, चलते हैं application पर, इसको refresh कर लेंगे, और यहां पर मैं edit पर click करके देखता हूँ, तो देखिए pop-up सही से आ रहा है, और add item पर click करूँगा, तो भी pop-up हमारे पास आ रहा है, अब इसके अंदर जो हमारे पास values नहीं आ रही है, तो values को हमको लाना है, इनिशल value काम करता है, मैं एक बार search करके देख लेता हूँ, तो इसमें initial value हम add करके चेक कर लेते हैं, इसमें लेता है, इनिशल values ठीक है, तो इसमें आ रहा है, इनिशल values और इसमें हम क्या करेंगे, यहां पर option add कर देंगे, edit item के base पर initial value जो हम fulfill कर रहा देंगे, save कर लेते हैं इसको, और एक बार फिल से इसको test कर लेंगे, और यहां पर मैं edit पर क्लिक करता हूँ, तो देखिए अब हमारे पास 3 field data आ रहा है, और add item पर क्लिक करूँगो तो यहां पर कुछ भी नहीं आ रहा है, तो perfectly हमारी condition काम कर रही है, अभी हमको क्या करना है, इसका function भी change करना है, क्यूंकि हमारे पास 2 condition है, तो पहले हम क्या करेंगे, पैकेंड में इसका controller create कर लेंगे, उसके बाद में यहां पर function create कर लेंगे, तो conditionally function भी create करेंगे, क्यूंकि हम single function में हम condition add कर सकते हैं, तो अब हम क्या करेंगे, यहां पर इस test को एडिट करेंगे code के दुरू, तो चलते हैं वापस visual studio code में, और यहां पर हमको क्या करना है देखिए, और कोई error है क्या एक बार चेक कर लेते हैं, अच्छा हमने wrong दिया था तो अब यहां पर error आया था, देख सकते हैं unexpected का, क्योंकि हमने इसमें validation perform लेकिए, इसके बाद में यहां पर नीचे देख सकते है, पोस्ट राउट बरावर से काम किया है, तो यहां पर route के अंदर हम क्या करेंगे, अपडेट के लिए करेंगे, तो यहां पर आपको लिखना है method, और यहां पर method रहेंगा put, क्योंकि हम यहां पर update देख रहे हैं, तो यहां पर आपको लिखना है router.put, put का use करेंगे purge नहीं, sorry, put है यहां पर, और इसके बाद में endpoint, और यहां पर update यहां फिर edit कर देंगे, edit item, इसके बाद में controller का नाम, तो edit item controller, और इसको import भी करते चले, copy, यहां पर import भी कर देंगे, paste, यह item controller है, यहां पर भी हम नीचे export करते चलेंगे इसको, और इसको हमको create करना है, तो यहां पर मैं लिखता हू, update item const, update item controller, और यहां पर इसको arrow function बना लेंगे, save कर लेते हैं, और routes के अंदर भी save कर लेंगे, तो कोई भी error हमको अभी देखने नहीं मिलेगा, तो दीखे, perfectly चीज़े काम कर रही है, edit के अंदर हमको क्या करना, इसको भी async बना लेना है, async and callback function है, request and response, और यहां पर try catch block हम use करेंगे, थोड़ा सा उपर कर लेता हूं इसका, और try catch का हमको use करना है, हमको क्या करना है, यहां पर यूजर की id भी get करना पड़ेंगी, तो हम क्या करेंगे यहां पर await करेंगे, await किस चीज़ का करना है हमको, हमारे पास item model है, item model dot find by id and update, यहां पर हमको operation perform करना है, और यह update हमको कहां से मिलेंगा, हम क्या करेंगे, आइडी की field आती है, जैसे कि अगर आप database में देखेंगे ना तो यह by default create हो जाती है, underscore id की field, तो इसकी मदद से हम क्या करेंगे, क्योंकि यह field यूनिक होती है, इसलिए हम इसकी मदद से delete का operation perform करेंगे, जो कि request dot body से हमको मिलने वाली है, तो इससे compare करेंगे, अगर same होता है, तो हम उस चीज को delete करा देंगे, चीज मतलब क्या है, कि उस post को हम यह पर delete कराने वाले हैं, और यहां पर इसका नाम मैं रख देता हूँ, item id dot item id, तो specifically यहां पर हम उसका नाम भी show कर रहें, और इसके बाद में request dot body को यहां पर update कर लेंगे, तो जो भी item हमको update करना है तो यहां से हम उसको बता सकते हैं, तो यह success रहेंगा, तो status हम यहां पर send कर देंगे, 201 का कर लेता हूँ, क्योंकि यहां पर कुछ ना कुछ create हो रहा है, और send कर देंगे, कि यह सही से काम करता है, तो अब इस item page में handle submit को conditionally render करेंगे, यहां पर सबसे पहले हम क्या करेंगे, condition add करेंगे, if edit item equal to null, अगर edit item हमारे पास नहीं है, तब क्या करो, यह जो first हमने add के लिए किया था, इसको जो हम execute करेंगे, तो यहां से cut करके आप इस if वाले block में add करेंगे, और पिर क्या करेंगे, second में हम else condition add करेंगे, else और else वाले में, second हम को अभी जो हमने create किया है, controller, यह route जो हमने edit item के लिए create किया है, controller, तो वह हमको यहां पर add करना है, तो same इसको मैं क्या करता हूँ, copy paste कर लेता हूँ, और इसके अंदर modification कर लेंगे, paste और यहां पर response नहीं रहेंगा, directly हम जो अवेट कराएंगे, delete के route पर, xios.delete, edit है नहीं, यह put रहेंगा, और यहां पर edit item, और यह value रहेंगी, value को भी हमको यहां पर change करना पड़ेंगा, तो यहां पर direct value नहीं जाएंगे, इसको cut कर देंगे, और यहां पर हमको spread करना है values को, spread कर देंगे, जो भी values है, actual में वो भी रहे, values को हमने spread कर दिया, value है खली, इसके बाद में यहां पर item ID हम pass करा देंगे, item ID हमको कहां से मिलने वाली है, यह मिलेंगे, edit item में से, so edit item dot underscore ID, और बागी सब कुछ सेम रहेंगा, देखिए, यहां पर हम item updated कर लेंगे इसको, और I think सब कुछ सही है, save कर लेते हैं इसको एक बाद test कर लेंगे, चलते application पर, और यहां से हम कोई test वाला update करके देखते हैं, जैसे कि यह test 1 है, इसको मैं edit करता हूं, test 1, और test इसको 12 कर देते हैं, और save पर click करता हूं, तो देखिए, item updated successfully, और यहां पर test 12 भी हमारे पास आ रहा है, तो successfully यहां पर update की functionality हमारी add हो चुकी है, और इसी तरीके से आप देखिए, यह तरीके बदले हैं, जो basic हमारा नाम है DC, चाहे हम यहां पर add कर सकते हैं, save तो देखिए, यह update हो चुका है, वापस से मैं इसको t कर लेता हूं, save तो देखिए, successfully हमारी functionality काम कर रही है, अब हमको यहां पर delete देखना है कि हम कैसे delete कर सकते हैं, चलते हैं वापस Visual Studio Code में, और यहां पर route में चलते हैं, एक और route हम create करेंगे, इसी को मैं copy paste कर लेता हूं, यह फिर from the scratch ही create कर लेते हैं, यहां पर मैं method add कर देता हूं, method है यह वाला delete, router.delete का method हम use करेंगे, और end point इसका रख देते हैं, delete item, controller भी हमको बनाना पड़ेंगा, तो delete item controller, और इसको import भी करना पड़ेंगा, तो चलते हैं उपर, और यहां पर import कर लेंगे, और यहां पर controller में से, item controller को open करेंगे, इसी को copy paste कर लेते हैं नीचे, और इसको edit कर देंगे, यहां पर हमारे पास रहेंगा, delete item के लिए, और controller का नाम है हमारे पास, delete item controller, और इसमें सिर्फ हमको क्या कर देंगे, हम क्या करने वाले सिर्फ avoid करेंगे, item ID आएंगे हमारे पास body में से, तो यहां पर सिर्फ हमको delete करना है, तो यहां से मैं सब कुछ remove कर लेता हूं पहले, जो भी extra code है, करेंगे जो हमारे पास ID आ रही है, item ID उसके business पर हमको करना है, तो यहां पर हमको क्या करना है, simply pass करा देना इसको, underscore ID और यह आएंगे हमारे पास record में से, record, तो record में से नहीं, हमारे पास यह आएंगी, item.body से, तो यहां पर directly हम उसको destructure करके use कर रहे हैं, और यहां पर item deleted कर देंगे message को, item deleted और सब कुछ सही रहेंगा, status code को हम 200 कर देंगे, okay request, save कर लेते हैं इसको, route को भी हमको save कर लेना है, दोनों को हमने यहां पर save कर लिया, controller फिर से check कर लेता हूं है, कोई issue तो नहीं है, यहां पर id get कर रहे है, और इसके base पर delete कर रहे है, हमारा controller create हो चुका है, आप चलते है item page में, और यहां पर हमारे पास है render के अंदर दिखिए, कहां पर जो हमने columns बनाए थे ना, तो पर scroll करें, action, action के अंदर हमारे पास है delete, इसको multi-line कर देंगे, और यहां पर on Click, arrow function और इसके अंदर हम को क्या करना यहां? यहां पर delete का a function create करना है और इसके अंदर हम record को past करा देंगे record, और इस function को create करना है यहां पर इस use effect के बाद में हम कर लेते हैं, handle delete, const handle delete arrow function इसको भी async कर लेंगे, async और हम क्या करते हैं जो हमारे पास already function है इसी को copy paste कर लेंगे और इसमें modification कर लेंगे हम और directly await करना है हमको कुछ भी set नहीं करना है हमको directly और I think हमने एक और function create किया तो यह वाला ठीक ठाग है इसको copy कर लेंगे तो मैं इसको cut कर लेता हूँ paste और यहां पर response को remove कर लेंगे xios.delete और हमारी API जो रहेंगी न वो delete item रहेंगा और values के बाद में हमको क्या करना है यहां पर आइटम की ID जो है send करना है तो यहां पर हम लिखेंगे item ID colon और item ID में हम क्या करेंगे record में जो भी हमारे पास आ रही है record को हमको एक तो receive करना पड़ेंगा तो यहां पर हम क्या करेंगे record को add कर देंगे record copy this one और इसके अंदर आएंगे हमारे पास underscore ID की field तो इसके business पर हम जो डिलीट कर आएंगे और बाकि सारी चीज़े सब कुछ ऐसी ही काम करेंगी और यहां पर item ID के बदले डिलीट कर देंगे और यह create हो चुका है इसको एक बार test कर लेंगे और नीचे एक बार मैं फिर से चेक कर लेता हूँ जो हमारे पास delete है देखिए यहां पर हमने add किया है handle delete और इसके अंदर record को pass किया है चलते वापत application पर और यह continue spin हो रहा है I think कुछ और भी mistake हो गई है क्या कर लेते एक बार function को देखिए यहां पर handle delete है show loading है और error के अंदर भी न हम same dispatch कर लिया करेंगे अगर कोई error रहता है तब भी जो हम loading को false कर लेंगे तो यहां पर hide sorry यह वाले dispatch copy करना है copy paste तभी catch में हम इसको paste कर देंगे जहां जहां हमने use किया है न तो वहां पर इसको paste कर देंगे और कहीं है कि check कर ले तदी कि यहां पर भ चिक कर लेता हूं कोई error है या पर internet का issue है एक जिए उसका error है तो यहां पर चिक कर लेते हैं console पर तो console पर दीगी कोई error बता रहा है route.delete अच्छा एक बर हम चिक कर लेते हैं यह हमारा route है router.delete और यह delete item controller नहीं से create नहीं हो गया, delete item controller नहीं हो गया, export करना भोल गया इसको, इसको यहाँ पर हम export कर देंगे, paste, save कर लेते हैं इसको, और यहाँ पर भी यह बराबर से आ जाएंगा, चलते हैं application पर, और इसको एक बार refresh कर लेंगे, तो देखिए, सारा data हमारे पास आ रहा है, चलते हैं वापस items में, और delete करके एक बार check कर लेते हैं, तो यह test 1 है यह पर test जिसमें कोई image नहीं है, इसको delete करके check करते हैं, delete, तो देखिए, item deleted, okay, मगर data है वो update नहीं हुआ, तो refresh करके इसको देख लेंगे, यहाँ पर delete नहीं हो रहा है, console पर check कर लेते हैं, देखिए, यहाँ पर test 4 of 4 का error हमको आ रहा है, टीक है, inspect करके इसको check कर लेंगे, console और यहाँ पर network tab में देख लेंदे एक बार, network tab, clear कर लेंगे सब कुछ, और delete पर click करके check करेंगे, तो देखिए, यहाँ पर delete, item deleted आ रहा है बराबर से, बट यह delete नहीं हो रहा है, तो यहाँ पर quick change है, जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर delete का method है, तो इसमें मैंने router.delete लिखा था, तो इसको मैंने change करके post कर दिया, इसी यहाँ पर post की मदद से delete कराएंगे, तो चलते हैं वापस application में, make sure आप यहाँ पर await में, axios.post कर लें, इसी तरीके से item route में भी आप router.post कर लें, चलते हैं application पर और इसको refresh कर लेंगे, तो यहाँ पर हमारी application refresh हो चुकी है, अब हम क्या करेंगे, इस test को delete करेंगे, तो delete पर click कर तो दिखिए, item deleted successfully, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, हमारे पास से item भी delete हो चुका है, तो successfully हमने update, edit and delete की functionality यहाँ पर देख लिए है, अब हम थोड़ा सा filter देख लेंगे, यहाँ पर, यहाँ भी हमारे home page में, filter के बटन हम add कर देंगे, जिसकी मदद से हम easily यहाँ पर ढूं यहाँ पर home page पर भी हम add कर सकते हैं, यहाँ पर जितने भी हमारे पास category अवेलिबल रहेंगी, तो हम उसको show करा सकते हैं, पचलते हैं, विजुल स्टूडियो कोड में, और एक new state create करेंगे, ताकि हम जब category को select भी कर पाएं, तो const और इसका नाम कुछ भी रख सकते हैं, जैस add करेंगे, उसके बाद में हम यहाँ पर category के नाम से array create करेंगे, और इस array के अंदर हम क्या करेंगे, सबसे पहले name pass कराएंगे, इसलिए यह object है, और उसके बाद में image, image URL, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, Google से image copy paste कर लेंगे, तो यहाँ पर मैं already copy करके रखा हैं, इसको मैं से copy कर लूगा, आप चाहे तो जो है manual भी add कर सकते हैं, और image अगर आपको use नहीं करना तो नहीं भी कर सकते हैं, यह आपके ऊपर है, इसी तरीके से हम को क्या करना है, again एक और object create करना है, क्योंकि तीन categories है हमारे बास, name, second one for rice, image URL, और rice के लिए हमने यहाँ पर copy किया है, इसक कभी मैंने already image जो है copy करके रखा है, तो यहाँ पर इसका path मैं copy कर लूगा, और हमारे project में इसको use करेंगे, तो दीखिए, यहाँ पर हमारे पास categories का array है, और इसको हम loop करा सकते हैं, तो loop कहा कराएंगे, दीखिए हमारे पास row है, तो row से पहले हम क्या कर देंगे, यहाँ एक category और इसको जाय हम यहाँ पर return कराएंगे, तो directly हम parenthesis लिख लेंगे, और इसके अंदर return हम करा सकते हैं, तो return के अंदर हमको क्या करना है, simple मैं odd div ले ले लेता हूँ, display flex की class के साथ में, और इसके साथ में category के लिए extra class हम add कर देंगे, in case अगर styling का issue आता है, तो हम उसको target और इसके अंदर हमको क्या करना है, सबसे पहले key को भी जो है add करना पड़ेंगा, तो key और key के अंदर हमारे पास तो id है नहीं, इसलिए हम क्या करेंगे, name के बेस पर कर लेंगे, category.name और इसके अंदर h4 ले ले लेता हूँ, h4, again category.name हम यहाँ पर set करा देंगे, इसी तरीके से image का tag ले लेंगे, img, source के अंदर आपको क्या करना है, यहाँ पर category.image URL को add कर देना है, इसी तरीके से alt में हम क्या कर सकते है, इसका name show करा सकते है, तो category.name और इसके बाद बाद height and width हम set कर सकते है, तो height हम कर देते है, 60 pixel और width जो रहेंगी, इसको कर देते है, 80 pixel, save करके इसको कर लेंगे, और यहाँ पर कुछ इस तरीके से आ रहा है, तो इसको हमको display flex करना पड़ेंगा, यहाँ पर मैं class name add कर देता हूँ, class name display flex, अब देखते हैं बाद, तो दीखें, यहाँ पर कुछ इस तरीके से यह show कर रहा है, drinks, rice and noodles, और height ज्यादा हो रही है, इसकी I think height हम और कम कर देंगे, height कर देंगे 40 और width कर देंगे 60, अब ठीक आक है, इसको थोड़ा सा style हमको करना पड़ेंगा, तो हमारे index.css में हम थोड़ा सा style दे देंगे, इसके लिए, category के लिए हमने class add की थी, इसको target कर लेंगे, category, make sure spelling सही हो, एक बल मैं check कर लेता हूँ, category, paste, यहाँ पर हम पिक्सल सही रहेंगा, save करके एक बार टेस्ट कर लेते हैं, तो यहाँ पर कुछ यह इस तरीके से आ रहा है, और हम इसको क्या करेंगे, padding भी दे देंगे, padding add कर देता हूँ, 10 पिक्सल की padding, save, यहाँ पर कुछ इस तरीके से filter के button हमारे पास show रहा है, और margin top से यह ज्यादा हो हमारे पास strings है, rice है और noodles है, तो इसमें क्या करेंगे हम, यहाँ पर इस image को भी थोड़ा सा space दे देते है, category और उसके अंदर image stack है, तो यहाँ पर margin जो है left से रहेंगा, margin left, और 10 पिक्सल करके देख लेते है, save, अब ठीक टाक लग रहा है, देखिए, यहाँ पर कुछ इस तर करेंगे, क्योंकि हमको क्या करना है, यहाँ पर selected पर काम करना है, तो category और active कर लेते हम इसका नाम, और इसमें क्या करेंगे, border का color change कर देंगे, border, same two pixelly रहने देते हैं, और इसको कर देंगे green, save, और conditionally हमको यहाँ पर इसको render कराना पड़ेंगा, तो हमने भी जो class add की थी थी double quotation remove कर ले, इसके बाद में template literals का हम यहाँ पर use करेंगे, और इसके अंदर हमको क्या करना है, यहाँ पर check करना है, selected category क्या है, तो यहाँ पर आपको लिखना है, selected category, और इसको मैं थोड़ा सा बंद कर देता हूँ, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, check करेंगे, triple equivalent, जो हमारे पा गर देंगे, तो यहां से, इसको copy कर लेते हैं, और इसको paste कर देंगे, save कर लेते हैं, आपड चECK करते हैं, चलते हैं, आपलिकेशन पे, और यहाँ पर select नहीं हो रहा है, और इसके on click पे हम क्या करेंगे, यहां पर एक function को execute करेंगे, so on click, और इसके अंदर arrow function का आपको use करन है और हम set कर देंगे selected category को set selected category और जो category हम receive कर रहे यानि के map कर रहे उसमें से जो भी name रहेंगा उसके basis पर हमको यहाँ पर set कर देना है save कर लेते हैं इसको और एक बार test कर लेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं by default rings हमारे पास select है अब second वाले पर करते हैं इसी तरीके से third वाले पर और इसका background color भी थोड़ा सा हम इसके अंदर add कर देंगे तो यहाँ पर background color थोड़ा सा white में light करके देख लेते हैं फिर gray color कर लेते हैं और इसमें भी थोड़ा से इसको light कर लेंगे तो opacity में यहाँ से कम कर देता हूं save करके check करते हैं तो देखी कुछ इस तरीके से select रहेंगा click तो ठीक लग रहा है यहाँ पर अब हमको क्या करना है map से पहले filter का जाए एक और function आपको यहाँ पर call कर देना है और इस filter के अंदर हम क्या करेंगे यहाँ पर check करेंगे item को तो i.category है वो equivalent है या नि चेक करना है हमको तो i.category equivalent to selected category प्रस इतनी सी एक चूटी सी condition है यहाँ पर इसके बेस पर आप जोई sorting कर देंगा चलते वापस application पर और इसको refresh कर लेंगे तो initially आप देख सकते हमारे पाद तीन drinks है और rice पर click करेंगे तो यहाँ पर दो rice हमारे पास show कर रहा है इसी तरीके से हम noodles पर click करते है तो यहाँ पर दो noodles हमारे पास show कर रहा है तो perfectly हमारे यहाँ पर filter create हो चुका है क्योंकि हमारे पास later के है बहुत सारे items हो सकते है तो इसलिए हमने यहाँ पर top पर filter बना दिया है यहाँ पर category based रहेंगा तो इसलिए हम यहाँ पर order ले पाएंगे तो अभी हम यहाँ पर login और register का page रहेंगे हाला कि register page की जरुरत नहीं है फिर भी हम यहाँ पर add करने बाले है ताकि हम कुछ users को पर permission दे पाए तो इसलिए आपको क्या करना है यहाँ पर 2 pages create करने पड़ेंग तो login.js आप चाहें तो आगे page भी लिख सकते हैं it's up to you यह दोनों page को हम क्या करेंगे पहले functional component में convert कर देंगे तो rafce react arrow function with export save कर लेते हैं इसको login में भी create कर लेते हैं save और अब हम क्या करेंगे app.js में इसके लिए route create करेंगे तो यहां से इसको copy paste कर लेते हैं और path हम change कर देंगे पहले रहेंगा login second बाला है register के लिए so register और यहां पर page को भी change करना पड़ेंगा login के लिए login के लिए login component so login और make sure आप यहां पर suggestion में से जो है इस पर click करें तो auto import भी हो जाएंगा component देख सकते आप इसी तरीके से register का page है so register control space click on this यहां पर component भी auto import हो चुका है save कर लेते हैं इसको और एक बार टेस्ट कर लेंगे कि यह हमारा route क्रेट हो है जानी आप्लिकेशन पर और URL में जो है search करके देख लेंगे पहले register देख रहे हैं इसलिए हम register कर लेंगे register और देख सकते हैं आप register component शो रहा है अब इसको layout से रैप करने की ज़रूरत नहीं है क् registration के time पर हमको dashboard हमारा show नहीं कराना तो चलते हैं वापस और register की page पे थोड़ा सा काम कर लेंगे तो यहां पर हम क्या करेंगे सबसे पहले जो है इसको फ्रैग्मेंट में convert कर देंगे तो return पूरा ही cut कर देता हूं parenthesis और empty opening and closing tag तो यह हो गया fragment का syntactical sugar form अब इसके अंदर हम क्या करेंगे यहां पर row add कर लेंगे यहां पर directly div भी हम use कर सकते हैं तो एक div ले रहा हूं में class यहां पर हम register की कर देता हूं इसके अंदर form को create कर लेंगे फहले save कर लेते इतना और check करते कैसा दिख रहा है तो दीखिए यहां पर POS app और register पे जा रहा है पहले इसको center कर लेंगे तो कुछ classes हम पहले add करके चेक कर लेते div flex align है यहां फिर मैं क्या करता हूं directly जो है ना इस register को target कर लेता हूं copy this one और हम इसको css में target करेंगे तो main style sheet में मैं इसको target करता हूं index.css है यहां पर मैं लिख लेता हूं पहले register page और इसको comment आदूगा मैं यहां पर हम इसको target कर लेंगे और यहां पर लिख लेता हूं display flex align items center justify content center और height भी इसको set करा देंगे height इसकी 100 viewport height save करके इसको एक बार test कर लेते हैं तो दीखिए सब कुछ central align है और इसको जो है न हम direction इसकी set कर देंगे flex direction column save तो वह column की तरह treat होंगा देखिए सब कुछ center में अभी यहां पर हम क्या करेंगे एक form को create कर लेंगे और मैं क्या करता हूं इसको जो है न बार दे देता हूं और 1 pixel सही रहेंगा 1 pixel sorry 1 pixel solid gray color में दे देते हैं refresh करके इसको एक बार चेक कर लेंगे कैसा दिखता है तो बार तो यहां पर बराबर से नहीं दिख रहा है तो अभी हम क्या करेंगे पहले form यहां पर add कर देंगे इसके बाद में इसको और थोड़ा सा design कर लेंगे यहां पर हम क्या करते है box shadow के लिए कुछ भी search कर सकते design box shadow css हमको effect मिलने चाहिए देखिए यहां से कोई भी एक हम copy कर सकते है यह वाला ठीक है इसको copy किया और यहां पर इसको paste कर देंगे save चेक कर लेते application को और यहां पर तो कोई भी effect हमको देखने नहीं मिला है आगे important लगा के देख लेता हुआ यहां पर effect हमको नहीं मिला तो अब यहां पर हम क्या करेंगे copy और इसको यहां पर paste कर देंगे और form को हमको import करना पड़ेंगा तो मैं M को यहां double से लिखके control space करूँगा suggestion में show करेंगा and design तो इस पर click करूँगा तो form जो है automatically and design में से आ जाएंगा और यहां पर initial values नहीं चाहिए इसको remove कर लेंगे और handle submit जो है create करना पड़ेंगा तो top पर हम क्या करते हैं यहां पर create कर लेंगे const handle submit equal to arrow function console.lock कर लेंगे जो भी values आ रही है तो value और value को expect भी करेंगे कि can design में हमको directly मिलती है values और input को भी हमको add करना पड़ेंगा तो form के बाद में मैं करता हूँ यहां पर input add कर देता हूँ import और कुछ है रहा रहा है select तो select हमको चाहिए नहीं तो फिर इसको लिखने का फायदा नहीं है सिर्फ एक button बचता है तो button को भी हम यहां पर add कर देंगे button और यहां पर सब कुछ आ चुक है save कर लेते हैं पहले इसको फिर हम इसके अंदर all changes कर लेंगे check कर लेते हैं इसको एक बार page को refresh कर लेंगे तो दीखिए यहां पर कुछ इस तरीके से आ रहा है name price image युआ रहा है और इसकी width भी हम set कर सकते है तो index.css में width हम यहां पर set कर लेंगे width I think 400 pixel ठीक रहेंगा save ओके width दे देंगे तो फिर यह बराबर से property काम नहीं करेंगे तो width हम as it is उसकी रहने देते हैं width हमको input की change करना पड़ेंगी तो यह input है यहां पर इसकी input को target करके एक बार देख लेते हैं महार पास register है और इसके अंदर है input इसकी width रखेंगे 400 pixel करके एक बार देखी लेते है ना काम करा तो ठीक नहीं तो कोई दिक्कत नहीं तो दीखें बराबर से काम किया है 400 pixel अब ठीक ठाक लग रहा है और हम जो है इसमें changes कर लेंगे पहले register और यहां पर register page है यहां पर name है तो name तो चाहिए उसके बाद में price नहीं रहेंगा यहां पर रहेंगा user id और यहां पर label की field है direct database से interact करती है और यहां पर justify content end है तो इसको between कर देता हूँ मैं between और इसके अंदर एक link भी add कर देंगे तो link हमको ऊपर import करना पड़ेंगा import link from react router tom और यहां पर link component में add कर देता हूँ अब link हम क्यों add कर रहें देखिए मैं बता देता हूँ आपको हम पहले एक p tag में इसको wrap कर लेंगे इसके अंदर जहां मैं link को wrap कर लेता हूँ यहां पर निख लेता हूँ text already register please और यहां पर इसके अंदर हम क्या करेंगे login here add कर देंगे जो यहां पर आपको लिखना है login here also क्या करेंगे यहां पर true की property add कर देंगे और इसको redirect करेंगे login के उवर save कर लेते हैं इसको और एक बड़ देख लेते हैं कैसा दिख रहा है और यहाँ पर save के बदले हम करेंगे register और कुछ है का change करने के लिए I don't think तो दीखिए यहाँ पर कुछ इस तरीके से show करेंगा और थोड़ा सा space भी दे देते हैं सेफ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं POS application register page name है user ID है password है और already register है और login पर click करेंगे तो दीखिए यहाँ पर redirect होंगा login page पर अभी यह भी page हमको create करना है लेकिन यहाँ पर हमारा register को page तो successfully add कर देंगे अच्छा यह visible है देखिए इसको change करना पड़ेंगा register तो दीखिए यहाँ पर आ रहा है बराबर से data तो यहाँ पर input कहा है password का यह वाला add कर देता हूँ यहाँ फिर हम क्या करेंगे register को inspect में करके देख लेंगे अगर inspect में उता है तो फिर इससे थोड़ा सा basic idea हमको मिल जाएंगा और register के अंदर हम क्या करते हैं यहाँ पर बॉर्डर एड कर देंगे border one pixel solid black important sorry important यहाँ तो जरूरत नहीं पर थी important की तो border यहाँ पर register के बाद में एक और div ले लेंगे so यहाँ पर मैं इसकी class रख देता हूँ register form और सब कुछ हम क्या करेंगे इसके अंदर wrap कर लेंगे so यहाँ से मैं cut करके div को end में paste कर देता हूँ और इस register form को target करके देख लेंगे index.ess.register form background change करके देखते हैं पहले background color और इसको gray color कर देंगे gray light gray कर लेते हैं और इसको थोड़ा सा dim कर देंगे safe अच्छा थीक है यहाँ पर effect हमको मिल रहा है तो अब यह directly target हो सकता है तो हम क्या करेंगे padding add कर देंगे इसके अंदर padding of 20 pixel अब दिखेंगे यहाँ पर बराबर से आ रहा है और box shadow कर देंगे ना फिर box shadow के लिए हम क्या करते Google suggest CSS copy कर लेंगे कोई भी अच्छा मिलता है तो ले लेंगे copy कर लेंगे code को और यहाँ पर दिखिए 93 design है तो इनी में से कोई भी copy कर लेंगे इसको copy कर लेते हैं और यहाँ पर add कर देंगे paste save तो देखिए कुछ इस तरीके से यह show कर रहा है एक टाक लग रहा है और इस color को हम change कर लेंगे color यह वाला नहीं चाहिए team का color bluish में है तो blue में कोई color ले लेंगे यह वाला light save चीक टाक है यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से यह दिख रहा है और यह POS application को center में करना पड़ेंगा जो heading है ना I think है देखिए h1 है इस h1 को हमको target करना पड़ेंगा यहाँ पर register सारी यहाँ से register form को copy करके इसके अंदर हमारे पास है h1 इस h1 को हम text क्या कर देंगे center कर देंगे text align center और क्या कर सकते हम इसका background color है उसको change कर देंगे background color और इसको कर देंगे blue blue में कोई और option available है चेक कर लेते हैं तो dark वाला ले लेंगे यह dark वाला और इसका जो color है इसको कर देंगे white और थोड़ी सी padding फिर add करना पड़ेंगी padding pencil may be is enough safe तदी कि यहां पर आ रहा है POS application हाला कि design थोड़ा सा weird है लेकिन tik-tak है आप अपने असाब से भी इसका adjust कर सकते है और register page है और register page को भी हम target कर लेंगे so वापस हम क्या करते है इस form के अंदर हमारे पास है h3 h3 में इसका color हम सिर्फ change कर देंगे color और इसको कर देंगे blue name add करना है फिर यहां पर user id है फिर यहां पर password है और इसके बाद में register page है तो यहां पर अभी हमारे पास backend नहीं है तो हम इसके अपर function create नहीं करेंगे अभी हम क्या करते है login page भी जो है create कर लेंगे तो login के लिए भी हम क्या करते है सेम इसी को copy paste कर लेंगे login के अंदर तो सब कुछ मैं यहां से क्या करता हूँ copy कर लेता हूँ register के अंदर का copy और इसको fragment बना देंगे पहले और इसके अंदर इसको paste कर लेंगे और imports भी copy paste कर लेता हूँ तो यहां से इसको copy paste कर लेंगे और क्या बचता है इसमें यह handler बचता है इसको भी copy कर लेंगे और यहाँ पर paste कर लेंगे और यहाँ पर POS register page है आप login page कर लेंगे इसी के साथ में login में हमारे पास name नहीं रहेंगा user ID और password रहेंगा खाली तो इसको remove कर लेता हूँ और user ID और password है और already not a user कर देंगे इसको अपने साथ साथ custom message भी यहाँ पर add कर सकते और यहाँ पर register है और यहाँ पर login कर लेंगे और कहीं change करना है या नहीं चेक कर लेते हैं देखिए सब कुछ तो सही लग रहा है save कर लेते हैं इसको और 2 की property change कर लेंगे यहाँ पर देखिए 2 पर login है न इसको आपको register पर redirect करना है save चलते है application पर वापेस और इसको एक बर refresh कर लेंगे और यहाँ पर मैं login हेर पर click करता हूँ तो देखिए यहाँ पर login पेच पर आ चुके हैं यहाँ पर user ID और password और not a user please register here इस पर click करेंगे तो register पेच पर हम redirect हो चुके हैं अब हमको क्या करना है यहाँ पर backend पर इसका route क्रेट करना है तो पहले हमको model भी लगेंगा तो model हम create कर लेंगे उसके बाद में इसका endpoint क्रेट करेंगे और फिर इसको bind करना पड़ेंगा इन दोनों functions के साथ होए तो एक model हमारे पास already है तो हम उसी को copy paste करके एक new model create करेंगे user के लिए चलते है वापस और client को जो है थोड़े देर के लिए side में रखते है और हमारे पास है models और इसके अंदर है item model तो एक new file create कर लेंगे पहले और इसका नाम हम रखते है user model और item model में से हम क्या करेंगे सेम सारा code copy कर लेंगे और user model में से इसको paste कर लेंगे सिर्फ rename कर देंगे इसको देखिए item schema है न उसको हम user schema कर देंगे user schema और यहांपर user में नहीं चाहिए हमपो user value कर देंगा इसके बाद में यहाँपर user URL और इसका type जो रहेंगा वो रहेंगा string require इसको भी true कर देंगे और यह double में add हो गया extra string को हम यहां से remove कर देंगे और इसके बाद में हम क्या करेंगे यहां पर तो यह spacing को जिस तरी किस है password रहेंगा password को आप फिर convert भी कर सकते है अगर आपको इसको secure करना है ना तो आप यहां पर hash भी कर सकते है उसको तो फिलाल भी hash नहीं करूंगा बाद में देखेंगे हम time बचता है तो hash भी कर लेंगे इसको type है type इसका भी रहेंगा string क्योंकि हो सकता है इसमें number हो या पिर कुछ और चीज़ें भी provide हो और required इसको भी true कर देंगे name, user id and password I think इतना काफी है और आप चाहे तो एक extra virtual field add कर सकते है verified की क्योंकि ज्यादा तर तो user इसमें होते नहीं verified और इसका type add कर देंगे सिर्फ हम type string नहीं इसको boolean रखेंगे जैसे admin की property हम करते थे ना उसी तरीके से हम यहाँ पर इसको add कर देंगे boolean इसकी property रहेंगे save कर लेते हैं इसको और कोई दिक्कत तो नहीं check कर लेते हैं तो model हमारा successfully create हो चुका है और यहाँ पर model के बाद में हमको क्या करना है route create करना है सो हम क्या करेंगे यहां से मैं close करते तो बागी के चीज़े आइटम पेस्ट को भी close कर देते हैं इसकी विज़रत नहीं user model को भी रहने देते हैं तो हम यहां पर route के दर चलते हैं तो इसी को हम copy paste कर सकते हैं तो पहले हम क्या करेंगे यहां पर users के लिए create करेंगे user routes.its तो यह new file हमने create की और इसके अंदर हम क्या करेंगे चो भी item route है इसको copy कर लेंगे copy और यूजर राउट के अंदर पेस्ट कर देंगे, पेस्ट करने के बाद हम को क्या करना है, इसको रिमॉब कर देना है, सिर्फ दो ही राउट रहेंगा हमारे पास, एक login के लिए है, तो get रहेंगा login के लिए, यहाँ पर लिए लिए, और second वाला रहेंगा, register के लिए, तो register, औ और यहाँ पर get item controller है ना तो यहाँ पर login controller कर देंगे हम login controller और इसको कर देंगे register controller तो यह अभी create करना है तो हम क्या करेंगे यहाँ पर इन सब को remove कर देंगे paste login controller register controller इसको भी create करना है वरना import अभी save करेंगे तो फिर error आएंगा तो इसको भी हमको create करना पड़ेंगा तो हमके करते item route को close कर देते चलते controller में new file create करते हैं user controller item controller में से क्या करेंगे सब कुछ copy कर लेंगे और इसको user controller में paste कर देंगे जो जो चीज़े चाहिए वही चीज़े हम अभी फिलाल के लिए रखेंगे जैसे कि हमको सरफ login और register के लिए create करना है तो दो ही रखेंगे हम टॉप टे पहला get है ना और यहां पर item model के बदले हम क्या करेंगे इसको जो है user model कर देंगे user model और यहां पर item model के बदले हमारे पास रहेंगा user model तो थोड़ा fast हो रहांगो तो आप I know basic आपको पतांगा इसलिए थोड़ा सा हम fast forward देख रहे हैं और यहां पर controller का नाम change कर देंगे देखिए route में हमारे पास है login controller तो इसको में क्या करता हूँ copy कर लेता हूँ और item controller को change करके अब हम क्या करेंगे इसको कर देंगे user controller और यहां पर आपको करना है user controller और यहां पर मैं लिखता हूँ login user और यहां पर register कर देंगे कुछ भी ज़्यादा इसमें काम नहीं है basic हमको changes करने इसलिए हमने copy paste किया है और last में देखिए हम क्या करेंगे login controller को भी paste कर देंगे second वाला हमने create किया था एक बड़ चेक कर लेते है register controller है तो इसको भी हमको create करना पड़ेंगा इसको rename कर देंगे और नीचे जह पास करा देंगे तो देख सकते हैं आप route में जह आप यह बराबर से user model और यहां पर find है ना तो पहले login का मैं आपको बता देता हूँ हम क्या कर रहे हैं पर async इसको बना रहे है await हमको क्या करना है user model में से सर्फ एक ही find कर में पड़ेंगा तो find one कर देंगे और find one के अंदर हमको क्या करना है यहां पर check करना है user की id so user id और हम क्या करेंगे पहले destructure कर लेते यह चीज़ों को body में से const destructure from request.body इसमें को क्या मिलने वाला है user id मिलेंगी और password मिलेंगा तो यह password और user id दोनों को हम जहे access कर सकतें तो find में क्या करेंगे user id और password जहें add कर देंगे password और इसके बाद में verified की एक field बनाई थी न verified तो check कर लेते model के अंदर make sure spelling सही हो और देखिए यहां पर इक्वल एड़ हो गया इसको colon कर ले safe और यहां पर हमको क्या करना है इसको पास कराना है तो by default हम क्या करेंगे इसको false कर लेंगे अगर हमको add करना है तो I think that virtual field हमको जरूरत तो नहीं पढ़ेंगे फिर भी हम इसको add करके रख रहे हैं in case हमको कुछ admin की तरह इसमें operation perform करने ताब हम जो है इसकी मदद से कर सकते हैं और initially पहला है ना तो पहले login को मैं true कर देता हूँ verified true और response में देखिया item है ना यहां पर मैं user कर देता हूँ उसको और इसके अंदर भी user हम पास करा देंगे और कोई भी error आता है तो as it is इसको हम call कर सकते है I think कितना काफी है इसमें और कुछ हमको changes नहीं करना है या फिर user के हम क्या करेंगे message add कर देंगे login success ज्यादा बेटर रहेंगा है login success और register के लिए भी हमको क्या करना है देखिया new item है ना तो new user कर सकते हैं यहां पर new user और यहां पर user model का इस्तेमाल करेंगे user model और इसके अंदर हमको क्या करना है सबसे पहले तो हमारे पास जूभी request.body इसमें से data को get करना है तो already get है यहां पर यहां पर new user हम क्या करेंगे save करा देंगे new user को और I don't think यहां पर कुछ और जरुवत है change करना है तो यहां पर सिर्फ हमको यह चेंज करना है new user added successfully और इसमें कुछ भी changes की जरुवत नहीं हमको हम इसको भी save कर सकते हैं और console check कर लेंगे एक बार को error है यहां पर देखिया हमार server restart हो चुका है चलते अब print end पे तो हमारे controller का जो है काम हो चुका है तो इसको close कर देंगे अब चलते register page में और हमारे पास है handle submit इस पे हमको काम करना है तो already हमने जहाई item page में इसका use किया तो function का तो हम क्या कर सकते है इसको use कर सकते है handle submit और track as block हमने use किया था इसको मैं copy करू इसके अंदर हमने देखिए try catch block का use किया है first में dispatch कर रहे है loading को उसके बाद में यहाँ पर हम await कराने वाले और axios को import करना पड़ेंगा तो यहाँ पे हम import कर देंगे axios from axios also इस function को हमको async बनाना पड़ेंगा so async function और dispatch भी हमको लगेंगा तो dispatch भी import कर लेते है import use dispatch from react reader also इसका एक variable भी हमको create करना पड़ेंगा तो यहाँ पर हम क्या करेंगे एक variable create कर लेंगे dispatch equal to use dispatch इसका variable भी create हो चुका है और कुछ चीज़े हमको जाए and design में से भी import करना है from ant t और यहाँ पर message component है so message और यहाँ पर set all items नहीं चाहिए हमको तो यह function निकाल देंगे model pop-up भी हमको नहीं चाहिए इसको भी remove कर लेंगे और कोई चीज है कि इसमें देखिए नोप और कोई चीज नहीं अब हमको क्या करना है यहाँ पर API जो है change करना है और हाँ हम तो main चीज तो भूली गए हमको server.js की file में जो है end point create करना है वो तो हमने किया ही नहीं यहाँ पर देख सकते हम इसी को हम क्या करेंगे copy paste कर लेंगे और यहाँ पर जो रहेंगा अब रहेंगा users के लिए users और इसके बाद में user का route हमको add कर देना है save कर लेते हैं इसको और चलते है वापत register page में और अभी हम login में है ना तो पहले हम register page में कर लेंगे ठीक है क्योंकि register में हम एक user को add करेंगे फिर उसको login करा देंगे तो as it is same function र slash login है और यहाँ पर user login successfully और navigate का भी इस्तिमाल कर लेंगे तो link के बाद में navigate function आपको add कर देना है और navigate नहीं use navigate है क्योंकि version 6 है और इसका एक variable हमको create करना पड़ेंगा const navigate use navigate और हम क्या करेंगे जैसे success call होगा तो navigate कर देंगे इसको dashboard page पे तो home page पे हमारा dashboard है और error में as it is same रहें और response की जरूरत नहीं है इसमें और I think यह काम करेंगा चिक कर लेते हैं values जो है हमको pass नहीं कर रहा है इसमें directly हमारे पास क्या रहेंगा देखिए यह जो type है na password और user ID के base पे यह कर लेंगा so make sure यह name की field जो है आपके model से match करे वरना फिर यह login नहीं होगा save कर लेते हैं इसको login page हमारा successfully create हो चुका है जिसमें भी कोई भी दिक्कत हमको देखने नहीं मिलेंगे अब हम क्या करेंगे देखिए यहां पर same try catch block को फिर से copy कर लेंगे और अभी post के लिए देखना है हमको तो इसको हम post कर देंगे क्योंकि हम क्या कर रहें डेटा भेज रहा है ना इसको post कर लें पर लेता हो इंटम पेज में हमारे पास है और अल्री कॉपी कर लेते हैं इसको register में भी पेस्ट कर देंगे तो इस्ट और हमारे पास already imports है तो imports हम यहां से copy paste कर लेंगे यह तीनों imports हमको चाहिए कर लेते हैं register page में इसको paste कर लेंगे imports हमारे सारे हो चुक है complete और क्या यहां पर navigate और यह dispatch का variable इसको भी हमको add करना है paste और यहां पर दीखिए await है तो values को change कर देंगे हम तो यहां पर यह जो end point है वो रहेंगा users और यहां पर register का end point है values assets हम इसमें पास कराने वाले हैं और show loading त directly हम इसको avoid करा देंगे response में हम कुछ नहीं भीजने वाले और इसको async कर लें function को async और यह दोनों चीज़ें हमको नहीं चाहिए get all items और pop up और यहां पर हम क्या करेंगे register successfully कर लेंगे और इसको save कर लेते हैं I think यह काम करना चाहिए navigate पर हम क्या करेंगे इसको login पर navigate करा इसको कोई दिक्कत है के चेक कर लेते कोई error console भी एक बर चेक कर लेंगे app crash हो चुकी okay item schema is not defined कहाँ पर user model में okay user model एक बर चेक कर लेते हैं users अच्छा यहां पर रही क्या item schema हो गया ना इसको cut कर लीजिए यहां पर user schema है save लते application पर तरीकी यहां पर server जो हमारा restart हो रहा है और य है register करके check कर लेते हैं inspect भी कर लेंगे साथ में तो इसका name हम कुछ भी रख सकते है tech info id1 और password 123456 register तो something went wrong और यहां पर fail बता रहा है na network tab में भी देख लेते हैं इसको एक बार network tab register cannot post okay दीखें यहां पर कुछ spelling mistake होंगा यह endpoint नी मिल रहा है एक बार हम dev server में भी check कर लेते हैं okay 404 का error है और register okay spelling mistake लग रही है एक बार चेक कर लेते हैं कहां पर हमारे पास register और यहां पर दिखिए register है न तो यहां पर कुछ इस तरीके से रहेंगा उसको ख्रॉस चेक कर लेंगे user routes में भी दिखिए register इस तरीके से हमने लिखा था और यहां पर आगे पीछे हो गया जिसकी वज़े से ऐसा हो रहा है password 123456 register पर क्लिक करते हैं तो देखे रेजिस्टर सक्सेसफ़ली और हम redirect हो चुके हैं अब सर्वर में भी चेक कर सकते हैं बराबर से 201 अब हम क्या करेंगे database में चेक कर लेंगे तो mongo db compass को open कर लेते हैं और local host पर connect हो जाता हूँ अगर आप cloud यूज़ कर रहे तो फिर उसका srb आप आड़ कर दीजिए और pos application यह रही तो दीखिए यहां पर user का table जो है create हो चुका है document हम इसे कहते हैं इस पर click करेंगे तो यहां पर दीखिए नहीं में आ चुका है user id आ चुक है और password भी आ चुका रहे है अब हम क्या करेंगे जो है यहां से login चेक कर लेंगे user id 1 password 123456 और login तो देखिए user login successful तो successfully हमारे पास जो है दोनों चीज़े यहां पर create हो चुकी है दोनों end point हमारे create हो गया है और perfectly हम जो इसक अंदर login हो पा रहे हैं लेकिन इसमें एक और problem क्या है जैसे मैं यहां पर slash login लिखता हूँ तो मैं फिर से login page पे आ गया behavior हमको नहीं चाहिए हमको हमारे routes को जाए protect करना है आप चाहिए तो उसको बहुत सारी changes हमारे controller में और route में करना पड़ेंगा है तो चलते हैं वापस visual studio code में चलते हैं और user controller में चलते हैं और login controller में हम Coast करने पढ़ेंगे और साथ ही में थी with the register controller है यहां पर हम तो यहां पर रेजिस्टर में पहले कर लेते हैं, देखिए हम क्या कर रहे हैं, हम पर न्यू यूजर है ना, यह वाला, तो इसमें क्या करेंगे, अबजेक्ट में जो है ना, वेरिफाइट को भी पास करा देंगे, और जो भी डेटा बॉडी में इसको spread कर देंगे पहले, request.body और इसके बाद में verified है पने पास, so verified, make sure to model है पने पास, user model उसके अंदर और इसकी spelling same हो, देखिए verified, copy यहां से कर लेता हूँ है, और यहां पर verified को जो है, true कर देंगे, save कर लेता हूँ साथी में मैं इसको, और login में हमको क्या करना है, conditionally यहां पर check करना पूडेंगा, अब ज हम यह response send कर देंगे, login success का, यहां पर directly user को store करा देंगे, और इसके base पर चेक करेंगे, और यहां पर मैं else condition add कर देता हूँ, check मतलब कहा है कि हमको protect करना है हमारे route को, यहां पर simply मैं ककरता है, JSON response send कर देता हूँ, less.json, और इसके अंदर एक message add कर देंगे हम, message, और message हम यहां पर login fail का कर देते हैं, और user को pass करा देंगे, so user as it is हम इसमें pass करा देंगे, save कर लेते हैं इसको, और login page में भी हमको change करना पड़ेंगा, यह जो login page है, इसमें दीखे, values को हमने pass नहीं किया न, तो value को आप add कर दे पहले, यह जो value expect कर रहे हैं, इसको pass भी करा रहे हैं, और यहां प और इसके अंदर एक auth नाम से मैं create कर लेता हूँ, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, stringify का use करेंगे, json.stringify, और इसके अंदर हम को क्या करना है, stringify के अंदर, जो भी response आ रहा है, और response के अंदर हमको data मिलता है, तो हम यहां पर string में convert कर देंगे, और बागी सारी चीज़े तो आट में export और normal function हम create करेंगे, क्योंकि already arrow function अपने पास ऊपर है, arrow function ही है, यह भी normal function है, तो इसको भी normal function ही create कर लेते है, protected route, और इसके अंदर हम children को expect करेंगे, normal हम जो layout create करते time children add करते है, वही चीज़ हम यहां पर देखने वाले, अब यहां पर हम चेक करेंगे, if local storage, हमको local storage मे get करना है item को, कौन से item को, auth को जो हमको यहां से get करना है, और अगर हमको यह मिल जाता है, तो हम क्या करेंगे, यहां पर return करा देंगे, return क्या करना है, children जो भी है item, उसको आप show करा देंगे, else में हमको क्या करना है, हम कर देंगे, else की condition लिख लेते पहले, else में हमको यहां पर return कराना है navigate करा देना है इसको कहां पर हम navigate करा देंगे login पे save कर लेते हैं इसको make sure इसको import भी कर लें आप अब हम क्या करेंगे हमारे home page है ना तो इसको जो multi-line कर ले पहले आप और यहां पर हम क्या करेंगे इसको wrap कर देंगे protected route function से protected route और इस home page को आप top पे कर लें save इसी तरीके से आपको सभी के लिए करना है सभी के लिए मतलब क्या है कि हमारे पास जो confidential information है जैसे कि इस item page में भी है हमारे पास जो सरफ login user के लिए है तो उसको हम wrap कर लेंगे protected route से इसी तरीके से हमारे पास card item है तो card item को भी उसी तरीके से हमको wrap कर देना है protected route से और login और register को हमको protect करने की ज़रूरत नहीं save कर लेते इतना और चलते application पे इस फ्रेश कर लेंगे application को और maybe हम क्या करेंगे पहले register करेंगे new user क्योंकि already हमारे पास यह जो user ns में verified नहीं है इसको मैं delete कर देता हूँ हम new user create करेंगे इसका name tech info user id 1 password 123456 register register successful हो चुका है login करके चेक कर लेते हैं एक बार 123456 login तो देखिए login successful अब inspect करके चेक कर लेते हैं एक बार application और इसमें हमारे पास auth है तो देखिए auth में हमारे पास data आ चुका है और यह बहुत सारा data है इसमें से आप data को hide भी कर सकते हैं कुछ जैसे कि अगर user.name और password को आपको hide करना है तो आप करा सकते हैं क्योंकि हमारी application कुछ इतनी बड़ी है नहीं ज्यादा functionality इसमें नहीं देख रहे हैं तो successfully यहाँ पर हमारे पास local storage में data आ चुका है अब अगर मैं कोई new tab भी open करूँ automatically यह get कर लेंगा और यहाँ पर दीखिए बराबर से यह home page पे redirect कर रहा है अब हम क्या करेंगे use effect कर इस्तेमाल कर लेंगे कहाँ पर login और register page में क्योंकि दीखिए यहाँ पर problem क्या होने वाली है अगर मैं here slash login page पे जाओ ना अपस से login page पे आ चुका हूँ तो यह behavior हमको नहीं चाहिए इसको prevent करना पड़ेंगा तो हम क्या करेंगे यहाँ पर use effect की मदद से initial time पर ही get कर लेंगे तो login page पे चलते हैं और यहां पर यूज effect प्रिएट कर लेंगे तो आपको import करना पड़ेंगा user effect और इसका इस्तेमाल करेंगे इस फंक्शन के बाद में currently login user को हम यहां से get करेंगे और यहां पर आपको use effect का सितेमाल करना is use effect और इसके अंदर जह हम यहां पर function क्रियेट करेंगे function क्रियेट करना है सिर्फ एक if की condition जाए add कर देंगे यहां पर local storage में से data को चेक करेंगे local storage dot get item और इसमें auth है या नहीं हमको सिर्फ चेक करना है अगर auth है तो navigate करा देंगे हम इसको navigate और इसको create करना पड़ेंगा navigate so make sure उपर चेक कर लेते है navigate यूज किया है तो create करने की ज़रुवत नहीं है directly हम इसको home page रिडारेक कर लेंगे और यहां पर dependency में हमको navigate पास कराना पड़ेंगा navigate, save कर लेते हैं चलते हैं वापस application पर test कर लेंगे तो login page पर हमने किया है refresh कर लेता हूँ तो देखिए अगर slash login लिग भी लूँ तो automatically यहां पर मुझे home पर redirect कर लेंगा देख सकते हैं automatically हम redirect हो रहे हैं क्योंकि यहां पर हमारे पास local storage में auth है इसी तरीके से register page पर करना है register पर अभी मैं देखिए यहां पर जा सकता हूँ इसको भी हम अब prevent कर देंगे चलते हैं वापस use effect को हम जब copy कर लेंगे और register page पर चलते हैं और यहां पर return से पहले paste करा देंगे use effect को import करना पड़ेंगा हमको तो यहां से मैं इसको import कर देता हूँ use effect save चलते हैं वापस application पर refresh कर लेंगे इसको जैसे मैं register पर जा रहा हूँ यह automatically मुझे redirect कर लेंगा home page पर अब यहां पर हमारे पास है logout तो logout पे भी हम जब functionality आड़ कर देंगे ताके हम user को logout भी करा पाए तो default layout में हमारे पास logout का function है तो यहां पर चलते है logout menu पे तो दीखिए logout menu यहां पर है यह रहा logout menu तो इसके on click पे हम काम करेंगे तो यहां पर multiline कर देते हैं इसको on click on click पे हम एक function fire कर देंगे इसको wrap कर लेता हूं में पहले फंक्शन हमको इसमें पास कराना है और इसके अंदर मैं क्या करूंगा सबसे पहले local storage में से item को remove item कौन सा item हम auth को remove कर देंगे इसी तरीके से हम इसको navigate कर देंगे navigate to slash login page पे navigate कर देंगे हमारे पास variable है इसका navigate का variable भी है तो यह perfectly काम करेंगा save कर लेते हैं इसको चलते है वापस application पर इसको refresh कर लेंगे और local storage भी open है तो इसको भी check कर लेंगे आती में तो मैं logout पर click करता हूँ जैसे logout पर click किया तो देखिए यहां से user remove हो चुका है और हम login page पर आ चुके और यहां पर देख सकते हैं यह continuous call हो रहा है तो कुछ issue है तो यहां पर आप network tab में भी देख सकते हैं continuous call हो रहा है तो इसको condition हमने अड़ नहीं किया तो दीकिंग यहां पर condition में अड़ नहीं किया if की condition में हम add कर देंगे make sure अगर इसको if की condition में add कर दें इसको यहां से cut करें paste और if की condition में हमको सिर्फ check करना यहां पर local storage में auth है या नि इसको यहां पर paste कर लीजिए save और इसको आप अच्छे से एक बार copy कीजिए और register में भी paste कर दीजिए क्योंके यहां पर भी if की condition भूल चुके हैं तो यहां पर भी हम इसको paste कर देंगे चलते वापस application पर और यहां पर दिखिए इसको refresh कर लें वरना as it is यह continuous call होता रहेंगा तो यहां पर हमारी application जो है reload हो चुकी और आप देख सकती अब stable condition में तो हम क्या करेंगे फिर से जो है login करके चेक कर लेंगे 1 password 123456 login login successful हो चुके है हम क्या करते हैं यहां से logout करके चेक कर लेते हैं logout तो दीखिए अब बराबर से stable है हमारे पास routes भी protect हो चुके है और logout login की functionality भी हमारे application में हमने add कर दीए अब हम क्या करेंगे बचेवे part पर काम करेंगे मैं login करके बता देता हूँ हमारे पास क्या बाकि यहां पर bills है फिर यहां पर customer है तो यहां पर हम क्या करेंगे card page में यहां पर total item count जो है show करेंगे यानि कि जितना भी amount होंगा न बिल का हम यहां पर उसको show करने वाले हैं तो चलते हैं वापस और यहां से हमको क्या करना है card page पर जाना है और यहां पर हम एक new state create करेंगे total count के लिए तो top पे आप attribute कर दें कहां पर हमारे पास already कहीं पर होंगी इस component में तो कोई भी state नहीं है तो use state भी हमको add करना पड़ेंगा const हम यहां पर use state hook का इस्तेमाल करेंगे use state और initially इसको zero कर लेंगे और यहां पर हमको total count के लिए चाहिए subtotal कर देते हैं subtotal and set subtotal और use state इंपोर्ट नहीं हो तो इसको import करना पड़ेंगा इसी के साथ में use effect भी हमको लगेंगा पहले use state अड़ कर देते हैं इसके बाद में use effect और एक और state हम यहां पर create करेंगे क्योंकि के model pop-up भी हमको show करना है उसके अंदर हम जे bill का count करेंगे तो इसका नाम हम रख देते bill pop-up और set bill pop-up और initially इसको हम करेंगे false अब इसकी मदद से हम क्या करेंगे पहले total count create करेंगे तो इसके लिए हमको क्या करना है यहां पर use effect का इस्तेमाल करना पड़ेंगा columns है यहां पर तो last में यहां पर एक variable create करेंगे तो यह initially zero रहेंगा फिर हम इसको total calculation के वैलियो इसके अंदर assign कर देंगे cart items है अपने पास cart items.for each कर सकते हैं और इसके अंदर हमको item मिलेंगा तो item को हम directly target करेंगे और इसके अंदर जो हमारे पास temp का हमने ऊपर variable बनाया इसके अंदर हम क्या करेंगे यहां पर इसको fulfill करा देंगे जो भी temp है plus temp का है zero है फिलाल हमारे पास item है उसके अंदर दीखिए हमारे पास price है और इसको हमको into कराना है quantity के साथ में item.quantity और इसके बाद में क्या करेंगे set subtotal को यहां पर fulfill करा देंगे जो भी temp में value जो है latest add होंगी उससे fulfill करा देंगे और इसको save कर लेते हैं save करने के बाद हमको क्या करना है नीचे दिखिए यहां पर table count है उसके बाद में क्या करेंगे new class create करेंगे display flex कर लेते हैं इसको display flex align items end पर कर देंगे ाँ पर इसको और इसके अंदर म कैंद कना यहां पर बटन को अट करदेना है बटन यह पिर directly हम का करेंगे emissionís Limaqua थी ले लेंगे colonial HR में करद़ती हो यहां पर है आएज त्री आप अर्श करा देंगे तो मैं लेखता हूँ आप पर B tag के अंदर हम क्या करेंगे सब टूटल जो करा देंगे यहां पर सब टूटल का जो अमने स्टेट बनाया है उसको आपको शो कराना है और यह तिंगि यह शो करना चाहिए आगे हम या प्र इससे पहले जो डालर का sign के अड़ कर देंगे और कुछ इस तरीक हैं हमने यहां पर sign को कर दिया और एक button भी add कर देंगे pop-up के लिए button from and design so यहाँ पर देखिए इस पर click करेंगे तो import होना चाहिए एक कर लेते हैं top पे so and design में से तो button यहाँ पर नहीं आया लेकिन table है तो इसके बाद में button को add कर देंगे button और यहाँ पर यहाँ पर इसके on click पर हम क्या करेंगे एक function को fire कर देंगे function में क्या करना है simply pop-up model को open करना है to set will pop-up इसको कर देना है true और यहाँ पर type इसका जो रहेंगा ना उसको कर देंगे हम primary और save कर लेते हैं इसको के बाद में button then model और साथी में message भी लगेंगा बाद में लगेंगा लेकिन अभी हम add करके छोड़ देंगे इसको और यहां पर model के अंदर हमको text को display कराना है तो यहां पर मैं फिलाल एक paragraph ले लेता हूँ invoice model और इस model के अंदर footer है उसको हम कर देंगे पहले false और साथी में on cancel बटन भी हम यहां पर कर देंगे on click on cancel और इसके अंदर हमको क्या करना है simply set bill जो है no set bill pop-up उसको वापस से false कर देना है और visible पर हमको क्या करना है यहां पर true value है उसको जो add कर देना तो bill pop-up की जो value है वो हम यहां पर add कर देंगे और I think इतना काफी है, save कर लेते हैं इसको और एक बाद test कर लेंगे कि सही से हमको दिखता है या निए चलते है application पर तो दीखें यहां पर बराबर से आ रहा है और इसको जो है ना flex को column करना पुड़ेंगा कहां पर हमारे पास deflex align items end है और यहां पर इसको flex column कर देंगे, save और यहां पर दीखिए अच्छा, columns जो है बराबर से add नहीं हुआ है flex, okay, spelling mistake, column है, align items end है करते हैं फिर से एक बार उसको तो दीखिए, यहां पर बराबर से आ रहा है, subtotal count of 4 मैं क्या करता हूँ, फिर से जाता हूँ items में, यानि home page पे और एक दो new items को जाए add कर लेते हैं, जैसे कि यहां से हमने इसको add कर दिया, add to card, चलते हैं card पर, तो देखिए इसका total count क्या हो रहा है, 9 तो आप भी अपने असरब से calculation करके देखें, और भी अगर आपको कोई दूसरा वेस में add करना है, तो आप कर सकते हैं, अब देखिए, यहां पर create invoice का button इस पर click करेंगे, तो pop-up होना चाहिए, देखिए, model भी pop-up हो रहा है, अब इस model के अंदर हमको form को create करना है, तो हम क्या यहां से copy कर लेता हूँ, copy, कहां तक है, देखिए, यहां तक है, यहां तक है, यह form, इसको हमने यहां से copy कर लिया, अब चलते है, card page में, और हमारे पास है, model, और model के अंदर हम title भी add कर देगे, तो यहां पर title का option भी मिलता है हमको, और इसका title हम रख सकते है, create invoice, और यहां add कर दीजिए, देखिए, form, input है, इसके बाद में select है, और I think काफी इतना, चेक कर लेते है, निचे स्क्रोल करके, और initial value नहीं चाहिए, handle submit हमको create करना है, तो console.lock करके छोट देंगे इसको, ठीक है, यहां पर मैं लिख लेता हूँ, paste handle submit, const handle submit, equal to arrow function, जो के value return करता है, और console.lock कर करके छोड़ देंगे value को, और कोई भी error हमको देखने नहीं मिलेंगा अभी, देख सकते हैं, और यहां पर हमको changes करने हैं, देखिए, यहां पर हमको name नहीं चाहिए, यहां पर लेवगल भी हम change कर देंगे, customer name, price नहीं चाहिए, price के बदले phone number रहेंगा, तो custom phone कर देते हैं, या contact कर देंगे, यहां पर लिख देंगे contact number, और क्या चाहिए हमको इसमें, I think यह दो field काफी है, और payment mode चाहिए, ठीक है, payment mode तो ज़रूरी है, यहां पर इसका नाम हम रख देंगे, payment mode, और label भी change कर देंगे, यहां पर payment method कर देंगे, और यहां पर एक value को remove कर लेंगे, first value रहें cash, और दूसरा रहेंगा, card, और यहां पर save के बदले, generate bill, save कर लेते हैं, इसको और एक बर test कर लेंगे, refresh कर लेते हैं application को, create invoice, और देखिए, यहां पर बराबर से आ रहा है, और payment method में, जो है drop down है, यानि के select box काम कर रहा है, अब हम क्या करेंगे, यहां पर grand total भी show करा देंग तो शलते हैं वापस visual studio code में, और यहां पर देखिए, form के बाद में एक div ले लेंगे हम, इसकी class में रख देता हूँ, bills, item करके, इसमें changes की ज़रूरत नहीं है, in case अगर आपको styling करना है, तो अब यहां पर कर सकते हैं, मैं एक h5 ले लेता हूँ, और इस h5 के अंदर हम क्या क इसको tax, और इसको multiline कर देता हूँ, और bold tag में हम smart कर देंगे, तो यहां पर condition थोड़ी सी change रहेंगे, हमको क्या करना है, यहां पर subtotal को plus करना है हमारे tax से, तो tax कैसे हम count करने वाले हम क्या करेंगे, इस पर 10% का tax लगाने वाले है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, subtotal को divide कर कर लें सबको, और इसको हम क्या करेंगे, 2 fix की value से जो है add कर देंगे, 2 fix, ताके 2 digit ही हमको यहां पर show करें, save कर लेते हैं इसको, और इसके बाद में grand total, तो इसके लिए हम h3 का use कर लेंगे, h3, और इसके अंदर हमको क्या करना है, grand total और यहां पर grand total में हम क्या करने वाले है, number का use करने, मैं क्या करता हूँ, यह पर bold tag ले लेता हूँ, again, b tag, curly braces, और इसके अंदर हमको subtotal को convert करना है पहले, तो number, number में हमको क्या करना है, subtotal को add कर देना है, subtotal, तो यह number में convert हो जाएंगा, इसी तरीके से हमारे पास, दिखिए, यह जो है tax, इसको भी हमको convert करना है, तो number आप add कर दे पहले, number और यहां से इसको copy paste कर लेते हैं, तो यह calculation है, basic paste और parenthesis में यह wrap नहीं हुआ, तो इसको parenthesis में wrap कर लेते हैं, अब सही सही यह show करना चाहिए, save कर लेते हैं इसको, और एक बार test कर लेंगे, चलते है application पर, application यहां पर refresh हो चुकी है, create invoice, तो grand total बराबर show कर हम क्या करेंगे, यहां पर जो है, तोड़ा सा change करके देख लेंगे, इसके अंदर, और add करके देखते हैं, quantity को और इसको भी बढ़ा देते हैं, तो total 16 हमारा subtotal है, create invoice, तो text के साथ में यह जा रहा है, 17.6 तक, अब हमको क्या करना है, यहां पर bill को generate करना है, तो इसके पहले हम आएंगे, models के अंदर, और यहां पर new file हम create करेंगे, इसका नाम हम रखते, buildsmodel.js, और मैं क्या करता हूँ, item model को copy कर लेता हूँ, और इसी में क्या करेंगे, पेस्ट कर देंगे, इसको, build model के अंदर, copy, paste, और यहां पर इसको change कर देंगे, तो यहां पर item schema के बदले रहेंगा build schema, और यहां पर name तो नहीं रहेंगा हमारे पास, और name के बदले यहां पर हमको करना है customer name, so customer name, और इस N को capital कर देता हूँ, customer name, type string है, required रहेंगा, price तो नहीं चाहिए हमको यहां पर directly इसके बाद में customer का number रहेंगा, यहां पर हम लिख लेंगे customer number, type number रहेंगा, और required true इसके बाद में क्या करेंगे, इसको multiple time paste कर देंगे, total, subtotal और tax के लिए कर लेते हैं, तो इसके बाद में क्या करेंगे, यहां पर total amount कर देंगे, total amount और यह number रहेंगा, required इसमें भी रहेंगा, इसके बाद में क्या करते हैं, यहां पर tax add कर देंगे, tax और इसके बाद में यहां पर payment का mode, तो payment mode हमको string में करना पड़ेंगा, तो payment mode type इसका रहेंगा string, और इसके बाद में आपका करें, इस bill schema को copy कर ले, यहां पर आपको provide करना है, और इस item के बदले आपको यहां पर करना है, बिल्स का collection हम create करेंगे, और यहां पर मैं लिखता हूँ, बिल्स और यहां से इस export भी कर देंगे, बिल्स को, सिप कर लेते हैं, तो यहां पर हमारे पास देखिए, इसका model create हो चुका है, यानि कि बिल्स model हमारा ready है, अब इसका हम use कर सकते हैं, तो यहां पर हम क्या करेंगे, इसके लिए route कर लेंगे, तो चलते हैं route में, और एक new file create करेंगे, इसका नाम हम और इसके बाद में controller change करना है, और यह सारी चीज़े अभी हमको नहीं चाहिए, simply अभी post route चाहिए, और यहां पर add item के बदले हम क्या करेंगे, इसका end point जो है, change कर देंगे, और इसका नाम हम रख सकते हैं, add bills कर देते हैं, और यह जो controller है, add item है तो add bills कर देते हैं, add bills कर देते bills controller, और इसको भी हम क्या करेंगे, item controller से copy कर लेंगे, copy, इसके अंदर paste, और यहां से सब कुछ remove कर लेता हूं, पहले, delete नहीं चाहिए हमको, delete को remove कर लेंगे, update भी नहीं चाहिए, भी फिलाल, cut, get भी नहीं चाहिए, सिर्फ हमको यहां पर add करना है, और यहां पर schema जो रहेंग इसको हम कर देंगे, add bills controller, copy, नीचे export कर लें, paste, इसको save कर लेते हैं पहले, और यह error शो कर सकता है, क्योंकि यहां पर item model है, तो मैं करता हूं, इसको copy कर लेता हूं, item model से replace कर लेंगे, और new item है तो इसको bill कर देंगे, new bill, और new bill.save कर लेंगे इसको, new bill.save, और यहां पर हम कर generated, और generated आपको जो भी लिखना है, आप यहां पर लिख सकते हैं, save कर लेते हैं, add bill को copy कर लेंगे, और इसको route के अंदर paste कर देंगे, paste, और यहां पर भी इसको paste कर देंगे, और यहां पर change कर ले, आप controller का type, control space, registration में show करेंगा, आप उसमें से select कर दे, bill controller को, इसको save कर लेते ह और server.js की file में add कर दे, तो हम क्या करेंगे, यहां पर copy paste कर लेंगे इसको, और API के बाद में हम रखेंगे यहां पर bills, और इसके बाद में हमको क्या करना है, यहां पर iska route change कर लेना है, तो bills का जो latest route हमने create किया है, वह हम यहां पर add कर देंगे, save कर लेते हैं, इसको भी, और console चेक कर लेते हैं, और देख सकते हैं, कोई भी, अभी हमारे पास नहीं है, successfully हमारा route create हो चुका है, हमने सर्फ copy paste किया है, क्योंकि थोड़ा सा time बचे, और यहां पर देख सकते है, bill model हमारे पास, उसका route है, और इस bill route को, यहांनि add bill को हमको target करना है, server.js में हमने already import कर दिया है bill controller में हमने क्या किया, यहां पर same जो पहले add items कर रहे थे, वहीं function को copy paste किया है, और उसके बदले bill से जो है, इसको replace कर दिया है, और चलते हैं, आप क्या करेंगे, इन सब को close कर देता हुआ, bill model को भी close, नहीं, इसको रहने देते हैं भी फिलाग, और card page पे चलते है, और हमारे पास क्या issue है, दिखिए, हम यहां पर क्या कर रहे है, create कर रहे है invoice, तो यहां पर हमारे पास customer name, contact number, payment method, तो इसको तो get करना है हमको, साथी में subtotal, tax और grand total को भी हमको get करना है, तो हम क्या करेंगे, यहां पर object बना देंगे, ठीक है, new object बना लीजिए, new object, equal to, यहां पर हम क्या करेंगे, spread कर देंगे value को, जो भी data पहले form में रहेंगा, वो भी हमको चाहिए, उसके बाद में total भी चाहिए हमको, तो total भी आप यहां पर add कर दे, subtotal, उसके बाद में tax, और tax को हम copy कर लेंगे, देखिए, यह tax है, यह हमको agities चाहिए, copy कर लेते हैं इसको, और हम क्या यहां पर, यह रहा, tax, इसको number में convert कर देंगे पहले, number और parenthesis के अंदर आपको लिख देना है, tax हो गया, उसके बाद में total amount है, total amount, make sure देखिए, यह जो field हम add कर रहे न, यह आपके database में, जो table है, उससे match होना चाहिए, देखिए total amount, और यहां पर total amount, और total amount के लिए हमने add किया paste कर लेते हैं, और उसके बाद में किसने यह create किया है, वो भी हम बता देंगे, तो यहां पर हम क्या करेंगे, एक new field create करेंगे, user id के नाम से, user id, और यह हम get करेंगे local storage में से, तो साथ ही में इसको parse करना पढ़ेंगा, json.parse, रहेंगा local storage में से, तो local storage में से हमको get करना है, local storage dot get item, और वो auth का table था, अपने पास, table नहीं, field थी, तो उसमें से हम get कर रहे है, और उसके बाद में क्या करेंगे, यहां पर dot underscore id जो है, उसकी get कर लेंगे, save कर लेते हैं, और मैं क्या करता हूँ, console dot log कर लेता हूँ पहले, ताकि हम इसको test कर पाएं, कि यह सही में काम करता है, तो हम यहां पर new object को जो है, console dot log करा लेंगे, save कर लेते हैं, save करने के बाद application पर चलते हैं, और इसको close करते हैं, और इसको refresh कर लेंगे, साथी में inspect कर लेते हैं, क्योंकि console पर हमको check करना है, तो यहां से आप क्या करें, console को open कर लें, और इसको clear कर देता हूँ, अब हम क्या कर बराबर से हमारे पास सारी values आ रही है, contact number, उसका name, payment mode, subtotal, tax, total amount, user id भी बराबर से आ रही है, तो इसको अब हमको database में बेजना है, तो बहुत simple है, इस function को हम क्या करेंगे, async बना लेंगे पहले, async function, और यहां पर हम क्या करेंगे, try catch block का use कर लेंगे, so try and catch, catch में हमको क्या क करना है, console.lock कर लेना है, console.log of error, also हम क्या कर सकते, message की property है अपने पास, यहनि कि message.error हम send करा सकते, notification में, और यहां पर मैं लिखता हूँ, something went wrong, और try के अंदर आपको क्या करना है, इस new object को cut करके paste कर देना है, और इसको console.lock को मैं comment कर देता हूँ, यह सरफ समझने के लिए था, और यहां पर हम क्या करेंगे, अब await करेंगे, यहां पर await, और axios का use करना है, axios.post, और axios को ऊपर import कर लें पहले, आप top ते, import axios from axios, इसी तरीके से मैं क्या करता हूँ, यहां पर navigate को भी import करके रख देता हूँ, react router dom में से, so use navigate from react router dom, इसका एक variable भी create कर लेंगे, यहां पर, const navigate equal to use navigate, और नीचे चलते हैं वापस function में, और यहां पर हमको क्या करना है, देखिए, host में जहाँ, API का end point देना है, तो हमारे पास है, API slash builds, जो कि server.js में हमने लिखा था, उसके बाद में हमारे पास था, add builds, तो route एक बार चेक कर लेंगे, हम कोई दिक्कत ना हो, इसलिए हम क उसके बाद का हमारा बनता है, add build, और इसके बाद में हम क्या करेंगे, कॉमा लगा के, new object को पास करा देंगे, तो यहां पर आप object को add कर दे, new object, और अगर यह success होंगा, तो एक message हम add कर देंगे, message.success, और यहां पर लिखेंगे, build generated, और इसको push कर देंगे, तो navigate का हम यहां प लिखेंगे, हम इसको save कर लेंगे, और एक बाद test कर लेंगे, चलते हैं application पर, और यहां से हम क्या करेंगे, create invoice पर click करेंगे, यहां पर name फिल्ड कर देता हूँ, 123456 contact number, method यहां पर cache और generate build, जैसे click किया तो यहां पर तो कुछ हुआ नहीं, inspect कर के चेक कर लेते हैं, एक बाद console पर कोई error है या नहीं, dev console भी check कर लेते हैं, अचली कि dev console पर कुछ error है, यहां पर express deprecated, ओके, यहां पर response में कुछ issue है, कहां पर है यह, bills controller में, चलते हैं वापस bills controller में, तो यहां से मैं क्या करता हूँ, status को remove करके check कर लेता हूँ, rest.send, और यहां पर हम model में एक change कर लेंगे cart items भी हम receive करेंगे, उसको भी हमको access करना पड़ेंगा, तो यहां पर मैं लिखता हू, cart items, colon, और इसका जो type रहेंगा, उसको कर देंगे हम array का type, और require भी कर सकते हैं आप इसको, तो require, true कर देंगे हम, save कर लेते हैं इसको, और यहां पर जो cart page है, उसमें हम क्या करेंगे, values के cart items को भी get कर लेंगे, so cart items, save कर लेते हैं इसको भी, और एकबर console चेक कर लेंगे, देखिए, यहां पर compile हो रहा है, और जैसे compile हो जाता है, तो हम क्या करेंगे, फिर से check करेंगे, देखिए, webpack compile successfully, इसको close करते हैं, और यहां से इसको refresh कर लेंगे, console भी on रखिए, और जो भी warnings से देखिए, यह layout के जो है, warnings है, unique key property हमको provide करना पड़ता है, तो यह last में fix कर लेंगे, create invoice पे click करते हैं, और यहां पर इसको fill कर लेते हैं, और यहां पर payment method हम select कर लेते हैं, और generate bill, again यहां पर कुछ भी नहीं हो, network tab में देख लेते हैं, add bill तो यहां पर आया है, generate bill पे click कर रह पेड़ोड तो बराबर से आ रहा है, देख सकते हैं, पेड़ोड में हमारे पास सारा data है, लेकिन यह send नहीं हो रहा है, response नहीं मिल रहा है, फिर से check करता हूँ, तो console में error है, फिर से हमारे पास, आप काउन सा error है, चेक कर लेते हैं, यहांपर, unhandled promise, promise में error है, मैं दोनों मे चेक कर लेता हूँ पहले, catch error और यह वाला भी होँ सकते है, status की वज़े से, जो भी error है, मैं इसको आज़ेटीज पास कर रहा देता हूँ, response.error, या फिर something went wrong कर देंगे, मैं इसमें भी, something went wrong, और response.send है, save कर लेते हैं, इसको, check करते हैं, यह फिर से compile होगा, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, कुछ proxy का भी error है, तो proxy में भी issue हो सकता है, तो फिर हमको restart करना पड़ेंगा server को, अभी फिर चेक कर लेता है, अगर नहीं होता है, तो फिर server restart कर लेंगे, चलते है application पे, close, refresh, और database में भी check कर लेता हूँ, अच्छा database में यहाँ पर collection create हो चुका है, मगर इसके अंदर कुछ भी value जाएड नहीं होगी, तो यह भी एक issue है, delete कर दे तो bills का collection, delete, और POS में अभी हमारे पास सिर्फ दूई है, चलते हैं वापस application पर, clear कर देंगे इसको, और यहाँ पर create invoice, फिर से data fill करते हैं, payment method select कर लेते हैं, generate bill, तो देखे, bill generated, यह बार जो है, बराबर से काम किया है, और यहाँ पर देखे, इस पर click करेंगे, तो देखे, अच्छा, यहाँ पर तो error शो कर रहा है, response में, something went wrong, console check कर लेते हैं, console में क्या है रहा है, देखे, customer name is required, okay, तो देखे, यहाँ पर, हमारे पास model में इस्टो होंगा, नीचे scroll करें, customer name, तो हम क्या करेंगे, तो यहाँ पर आप कर लेंगे, customer number, फिर payment method है, उसको भी correct कर लेंगे, total amount directly pass कर रहा है, tax भी सही था, payment mode में भी हो सकता है, कुछ issue, तो इसको भी एक बार, copy paste कर लेंगे, यहीं से, paste, save कर लेंगे इसको, और data कर लेते हैं, refresh कर लेंगे, तो देखे, again यहाँ पर बना है, लेकिन इसमें 0 है, count, इसको, इसको drop कर लेंगे, फिर से, यह save हो चुका, चलते हैं, वापस पहले, clear कर देते हैं इसको, फिर से चलते है, create invoice, name हम add कर देंगे, check info yt, 123456, यह cash कर लेंगे, और फिर generate bill, तो bill generated, और इस बार check कर लेते हैं, क्या है, देखे, bill created successfully in response, और database में चेक कर लें और इसको open करके देख लेते हैं, तो देखे, बराबर से इसके अंदर data आ रहे हैं, क्योंकि array है, तो array पर 0 ही show करता है, अभी हमने scope किया है, तो बराबर से यह show कर रहा है, ID देख सकते हैं, customer name, इसका number, पिर कितना amount है, tax है, payment method, और card items को expand करेंगे, तो देखे, यह पर object है, औ हो भी यहाँ पर हम successfully get कर पा रहे है, तो bill से related सारा task हो चुका है, अभी हमको इसके लिए PDF generate करना है, और bill का page create करना है, और उसके अंदर सारे bills और customer को भी हमको show कराना है, तो अभी हम क्या करेंगे, bills के लिए page create कर लेंगे, और साथी में customer के लिए भी जो है, new page create कर लेंगे, चलते है, visual studio code में, client, और यहाँ से source के अंदर हमारे पास pages है, इसके अंदर एक new page हम create करेंगे, bills के लिए, bills page dot js, और इसके बाद में हम क्या करेंगे, customer के लिए भी कर देंगे, customer page dot js, इसको functional component बना देंगे, rafce react arrow function with export, h1 add कर देंगे, customer page, save, इसको close कर देते हैं, पहले bills page पे क और app.js में इसको import करना पड़ेंगा, app.js, और यहाँ पर हम add कर सकते हैं, directly भी कर लेंगे, auto import का function काम करता है, तो protected route के अंदर हमको इसको करना पड़ेंगा, तो देखिए, यहीं से मैं क्या करता हूँ, इस route को copy कर लूँगा, दो बार copy paste, यह वाला रहेंगा, bills के लिए, से जो हम wrap कर लेंगे, so default layout, make sure यह import भी हो जाए, so इसको बराबर से close करें, save, चलते हैं app.js में, और bills में हमको क्या करना है, card page के बतले, bills page को जो है add कर देना है, देखिए, suggestion शो कर रहा है, इस पर click कर, click करें, तो auto import भी हो जाएंगा, उसके बाद में हमारे पास है, customer, और यहा save कर लेते हैं, और यहाँ पर click कर लेंगे, आना चाहिए, तो दीखिए, bill page successfully आ रहा है, और हम के कर सकते है, local storage message data को remove भी कर सकते है, तो बाद में देख लेंगे, फ़ले दीखिए, यहाँ पर bills page आ रहा है, तो हमको इसके लिए controller create करना पड़ेंगा, तो controller already है हमारे पास, तो इसके अंदर हम एक क्या करेंगे, यहाँ पर function create करेंगे, get bills data और इसको हम item controller मेंसे copy कर लेंगे, यहीं से मैं copy करता हूँ और modification हम कर देगे इसके अंदर paste, get item controller के बदले इसको कर देना है, get bills controller और यहाँ पर items के बदले है, bills और bills को रच और आइटम मodal के बदले bills model, save कर लेते हम उसको use कर सकते हैं तो route को open कर लेते हैं पहले, build route और यहां पर इसको copy paste कर लेंगे, copy paste method रहेंगा, get का और यहां पर इसको कर देंगे, getBills और यहां पर add के बदले, getBills controller paste और इसको export भी करना पड़ेगा, तो यहां पर हम इसको import कर लेंगे, save कर लेते हैं इसको console चेक कर लेते हैं एक बार कोई error तो नहीं अपने पास तो कोई भी error हमारे पास console पे नहीं है तो यह दोनों की controller create हो चुक है इसमें हम क्या करने वाले get करने वाले हैं देखिए यहां पर post है ना method इसमें हमको show कराना है तो उसको हम क्या कर सकते हैं अजर table की format में भी show करा सकते हैं और वही पर हम क्या करेंगे invoice का option कर देंगे यानि के receipt हम create कर सकते हैं तो इसके लिए हमारे पास I think item page है ना उसमें already है हमारे पास देखिए यह जितने भी है ना इसको हम copy कर लेंगे मैं क्या करता हूँ सब कुछ copy कर लेता हूँ यहां से copy और वाखी सब को close कर देंगे यहां से build route को भी controller को भी और model को भी app.js close कर देते हैं और build stage में हम क्या करेंगे सब कुछ paste कर देंगे और यहां पर आपको error कर सकता है तो फिलाल उसको ignore करें क्योंकि imports भी हमको यहां पर लगेंगे तो imports भी आप बराबर से copy करें तो imports तक हमने copy कर लिया है यहां पर copy और builds के अंदर return से पहले paste कर देंगे और imports पचते हैं top के तो वह हम import कर देंगे यहां से पूरे import हमको चाहिए copy top पे आप क्या करें इसको add कर दें paste और जो किजी हमको नहीं चाहिए वह हम remove कर लेंगे जैसे के pop-up model edit नहीं चाहिए नहीं हमको फिलाल रहने देते हैं इसकी ज़रूरत नहीं है get all items के बदले हम क्या करेंगे get all bills का function बना देंगे और यहाँ पर देखिए await हम कर रहे है तो यह route हमको change करना पदेंगा see route हम change कर देंगे bills slash get-bills और data में हम क्या करेंगे यहां पर items है तो यहां पर bills data कर लेंगे इसको, bills data, set bills data, और यहां से set करा देंगे इसको, और यहां पर get all items के बदले अब रहेंगा, get all bills, और नीचे छेक कर लेते हैं, handle delete है, तो यह नहीं चाहिए हमको, इसको remove कर लेते हैं, और यह column है, column हमको change करना पड़ेंगा, क्योंकि यह जो table है वो हमको नहीं चाहिए, तो मैं delete का action यहां से remove कर लेता हूँ, यह जो action है, action totally हम remove कर लेंगे, edit रख देते हैं, और edit के वदले हम क्या करेंगे, दूसरा icon simple शो करा देंगे यहां पर, मैं इसको close कर देता हूँ, और यहां पर देखिए form submit, तो form submit पे हमको, अभी कुछ भी नहीं चाहिए, मैं क्या करता हूँ, सब कुछ remove कर लेता हूँ, cut, और यहां पर simple console.lock कर लेंगे, अचा submit को है ही नहीं, इसको totally cut कर देते हैं, जरूरत नहीं इसकी, data source में आपको क्या करना है, यहां पर, builds data को जो है add कर देना है, builds data, और यहां से on finish को आप remove कर लें, और य total form को remove कर लेंगे, empty pop-up रहेंगा भी फिलहाल के लिए, और यह जो return है, इसको change कर देंगे, यहां पे इसको कर देंगे, invoice list कर देते हैं, invoice list, add item है, इसको remove कर देंगे, इसकी जरूरत नहीं हमको, और चेक कर लेते हैं, क्या change कर सकते हैं, अब जो चीजे नहीं चाहिए, वो करके, fast forward में इसको देख रहे हैं, और यहां पर column को change कर देंगे, हम देखे यह जो भी data है, title में हम क्या कर देंगे, पहले शुरू जो है, यहां पर id देदेंगे, customer की id रहेंगी, और data index में हमको क्या करना, यहां पर लिखना है, मैं bill model को भी open करता हो, ताके कोई भी spelling mistake हम से ना हो, control P, और यहां पर bill model को हम open कर लेंगे, bill model, अच्छा, id तो directly आती है, underscore id, तो इसको तो हमको जरूरत नहीं है, बताने की, यहां पर directly underscore id हम pass करा देंगे, इसके बाद में यहां पर image है, तो इसके बदले हम लिखेंगे, customer name, और data index में customer name रहेंगा, जो हमने यहां पर provide किय है, as it is, हम यहां पर इसको add कर देंगे, paste, render remove कर लिए, यह image के लिए था, तो हम इसको remove कर लेते हैं, उसके बाद में हमारे पास है, contact number, और इसका index क्या है, check कर लेते है, customer number के नाम से हमने रखा था, यहां पर इसको add कर दीजिए, और क्या चाहिए हमको यहां पर, total, subtotal भी च total get कर रहे है, उसको हमको as it is, लिखना है, उसके बाद में हमारे पास है, total amount, तो यहां पर मैं लिखता हूँ, total amount, और यहां पर total amount हम add कर देंगे, और I think, इतना काफी है, text की एक field बचती है, तो वो भी हम यहां पर show करा देंगे, text, और यहां पर simple text है, all action है, action के अंदर data index जो आई का एक icon search कर लेंगे, तो end design पर चलते हैं, icons जो है, search करेंगे, तो पहले इसको open कर लेते हैं, यहां पर आपको search करना है, icon को, so icon, और इसमें से view के लिए हम search करने वाले हैं, तो mostly I का use होता है, तो हम यहां पर I को search करेंगे, outline इसको copy कर लेते हैं, और action के अंदर हम क्या कर इस edit के बतले, I को paste कर लेंगे, copy करते हैं, इसको उपर import करना पड़ेंगा, top पे चलते हैं, यहां पर icons में से इसको import कर लेंगे, और I think इतना काफी है, save कर लेते हैं, save करने के बाद एक बढ़ चेक कर लेते हैं, कैसा दिखता है, चलते है application पर, तो दीखिए, यहां पर बरा से save नहीं कर रहा है, इस वज़े से हो रहा है, हम database में भी इसको check कर सकते हैं, यहां पर दीखिए, action भी बराबर से आ रहा है, ID आ रही है, customer name, इसको contact, फिर subtotal, subtotal को हमको सिर्फ fix करना है, तो यहां पर आप देख सकते, bill model में हमने subtotal के लिए field ही नहीं बनाई, तो यहां से हम क्या करेंगे, इसको copy कर लेते हैं, copy paste, और यहां पर subtotal के एक field बना देंगे, subtotal, save कर लेते हैं इसको, और हम क्या करेंगे, database में से इसको remove कर लेंगे, यह जो data है, इसको remove कर लेंगे, अब हमारे पास कुछ भी data नहीं है, आप देख सकते हैं, bills जो है, भी MTA, POS पर चलता हू है, home page पे, और card पे चलता है, directly, card है अपने पास, तो यहां से create invoice, फिर से हम क्या करेंगे, इसका नाम और number add कर देंगे, और इसका payment method, और फिल generate bill, तो देखें, bill generate हो चुका है, और directly हम invoice list में आ चुके है, अब सब total भी बराबर से show कर रहा है, और tax पी आ रहा है, और total amount भी यह पर show हो रहा है, और यह आगे पिछे हो गया, तो इसको आप बराबर कर सकते है, अपने है साब से कोई रिक्कत नहीं है, इतनी बड़ी problem नहीं हो, tax इसको ऊपर कर लीजिए, तो यह बराबर से show करेंगा, वरना यह आगे पिछे आएंगा, जो के सही नहीं है, अब कुछ इस आई बटन पर काम कर लेंगे, और इस pagination को भी बंद कर देंगे, तो मैं चलता हूँ, code में, और यहाँ पर देखिए, हमारे पास यह model है, और model का title भी हम change कर लेंगे, पहले देखिए, यह dynamic title था, पुरानी के लिए, इसको change कर देंगे, और यहाँ पर हम नाम रख देंगे, invoice details, और यहाँ पर देखिए, on cancel पर edit item है, तो इसको remove कर देंगे, और set pop-up तो यह same रहेंगा, अब हम क्या करते हैं, यहाँ बटन पर चलते हैं, और inline style हम यहाँ पर add कर देंगे, inline style और cursor उसको कर देंगे, pointer, उसके बाद में यहाँ पर on click पर काम करना है, on click, और यहाँ पर arrow function इसके अंदर हम add करेंगे, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, set pop-up है, इसको true कर देंगे, set pop-up model, इसको कर देंगे true, तो model हमारा open होगा, और साथी में again new state हम create करेंगे, यहाँ पर edit item, तो इसकी जरुरत नहीं हमको, इसके बदले new state create करेंगे, const selected bill, set selected bill, equal to use state, और initially इसको null रख इस pop-up से पहले, हम set कर देंगे, set selected bill, और इसके अंदर record को pass करा देंगे, यह जो record है, इससे इसको fulfill करा देंगे, save कर लेते हैं इसको, और यहाँ पर इसका काम complete हो चुका, इसको test कर लेते हैं, चलते application पर, और pagination था यह, तो pagination को बाद में देख लेंगे, इसको reflect कर लेते है और i button पर मैं click करता हूँ, तो देखिए, model pop-up हो रहा है, अब इसके अंदर हमको, पी ओएस का bill यहाँ पर create करना है, तो यहाँ पर मैं पहले create कर लूँगा, उसके बाद में मैं आपको explain करूँगा, क्योंकि यह manually create करेंगे, तो काफी इसमें time जा सकता है, क्योंकि बहुत सी styling और पिर इसका alignment में जो है, काफी time जाता है, मैं simply पहले create कर लेता हूँ, और उसके बाद मैं आपको explain कर लूँगा, मैंने कैसे create किया, तो यहाँ पर मैंने print page जो है create कर लिया, यानि के model के अंदर मैंने invoice के लिए यहाँ पर styling कर ली है, जो कि आप देख सकते हैं, मैं click करता हूँ, यहाँ पर इस i button पर, तो देखिए, यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको invoice मिलेंगा, क्योंकि हम POS देख रहे हैं, तो thermal printer जो है और उसमें जादा हम colors add नहीं कर सकते हैं, क्योंकि black and white हमको print कराना पड़ता है, और क्योंकि cost का भी इसमें effect पड़ता है, इसलिए यहाँ पर हम black and white में जादा तर देखते हैं, तो यहाँ पर top पर logo, उसके बाद मैं आपके application के नाम देखिए, select कर रहा हूँ, तो इसका color भी print किया है, तो साथी में यहाँ पर आप देख सकते हैं, जितने भी items रहेंगे, वो यहाँ पर show करेंगे, उसके बाद में कितना tax लगा है, और उसके बाद में grand total, तो यह amount हमको print कराना है, तो इस amount की basis पर इसको हम print करा देंगे, और print के लिए अलग से एक button हम create करेंगे, उस प आपको notes या फिर आपके shop के recording आपको जो भी information प्रोवाइट करनी है, तो आप यहाँ पर कर सकते हैं, तो यह काफी छोटा लग रहा हूँगा आपको, क्योंकि POS thermal printer छोटा ही होता है, इतनी इसकी height होती है, I don't think 3 inch का कुछ paper होता है, तो उतने size का ही हमको करना था, इसलिए हम किस कुछ issue हो जाए printer में, तो यह chip up करना आए, इसलिए हमने यहाँ पर थोड़ा सा left and right side से margin add किया है, अब इसको हमने create कैसे किया है, देखिए, coding बहुत जादा बड़ी थी, इसलिए मैंने यहाँ पर separate videos के उपर नहीं बनाया है, मैंने पहले complete कर दिया, उसके बाद मैं सोच से designing कर सकते हैं, तो यहाँ पर इस application की तरह सेम आपको चाहिए, तो आप कर सकते हैं, यहाँ से इस code को copy कर सकते हैं, यहाँ पर मैंने क्या किया, एक div बनाया है, जो के id के base मैंने target किया, एक invoice style.css की file बनाया है, और इसके अंदर जो है, specific is build page में, जो model अपने पास, model कौन सा, यह जो print का model है, invoice का, इसके लिए हमने styling किया है, और यहाँ पर add कर दिया है, यह सारा का सारा style आप separately देख सकते हैं, वीडियो को post करके, यहाँ पर अभी जाके भी देख सकते हैं, फोड़ा सा बड़ा code है, और आप चाहिए तो as it is copy paste भी कर सकते है, rediment आपको मिल जाता है, त इसे कि हमने यहाँ पर देखे, selected में से customer का name extract किया, उसका number extract किया, उसके बाद में date को, और हाँ, date यहाँ पर show नहीं कर रहा था, तो मैंने कहा किया, bill model के अंदर जो है, एक date का यहाँ पर again type add कर दिया है, देख सकते हैं, एक field है, date के नाम से, जिसके type है, यहाँ पर date, और default date date minus में add कर दी है, date.now के नाम से, जब भी invoice create होंगा, तो automatically date capture हो जाएंगी, और हम क्या कर सकते है, उसको use कर सकते है, तो use हमने कैसे किया, देखिए, यहाँ पर हमने क्या किया, उसको string में convert किया, वरना अगर हम पूरी date लेंगे ना, या पिर moment.js का हमको use करना पड़ेंगा, त तो show कराने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरीके से date का format आ रहा है, तो इसको अगर further आपको enhance करना है, तो आप moment.js का use कर सकते है, उसके बाद में यहाँ पर एक custom HTML table है, आप चाहे तो and design table भी use कर सकते है, यह काफी मुझे easy लगा, क्योंकि मैंने reference में एक बना के रखा था, तो उसी में से मैं use कर रहा हूँ, तो मुझे काफी easy लग रहा है, आप चाहे तो and design table भी use कर सकते है, वहाँ पर आपको और easy जाएंगा, क्योंकि already हमने दो से तीन बार use किया हुआ table को, तो आप वो भी use कर सकते है, तो यहाँ पर देखिए basic table है, जिसकी styling है, id table और उसको मैंने target किया है, यहाँ पर, सब कुछ यहाँ पर मैंने style में add किया हुए, तो आप pause करके check करें क्या क्या styling है, और कैसे हमने इसमें extract किया data को, अब देखिए items थे अपने पास यहाँ पर देखिए, यह जो item है, अब normal table है, तो उसके लिए हमको क्या करना पढ़ेंगा, items को map करना पढ यहाँ पर tax हमने add कर दिया, dollar के sign के साथ में, फिर grand total हमने यहाँ पर add कर दिया है, तो यहाँ पर देख सकते है, total bill.total amount, इसी तरीके से यहाँ पर last में हमारे पासे दिखिए, legal copy, यानि केस में जो भी आपको disclaimer, या फिर जो भी आपके shop के according यहाँ पर instructions add करना है, तो आप add कर सकते हैं, तो comment कर दिया है, आपको easily, जो इसमें समझ में आ जाएंगा, कौन सी चीज कहा तक है, तो आप यहाँ से इतना इसको copy paste कर सकते हैं, तो जैसे आप करेंगे, तो कुछ इस तरीके से आपको model के अंदर design देखने मिल जाएगा, so I hope यहाँ तक आप complete करें, अभी हम इस बटन भी, सिर्फ हमको print कराने का option दे, ऐसा normally अगर हम Ctrl-P करेंगे, मैं करता हो Ctrl-P कर लेता हूं, तो print का option शो करता है, लेकिन इस print का अगर आप use करेंगे, तो यह पुरा का पूरा page जो है print कर देता है, देख सकते हैं, पूरा invoice यहाँ से print हो रहा है, तो इसको हमको avoid करना है, तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसको अच्छे से print कराने के लिए एक package होता है, मैं क्या करता हो NPMJS पर पहले visit करता हो, npmjs.com और यहाँ पर आपको search करना है, react-to-print, तो यह एक package होता है, इसमें हमको जो है functionality मिलती है, अच्छे से print कराने की, तो काफी popular है, यहाँ पर देख सकते हैं, इसका package size is 62.3KB, और weekly downloads भी 2 lakhs के अबव है, और demo भी देख सकते हैं, sandbox में और इसको install करके रखें, तो installation बहुत simple है, आप इस command को copy करें, vs code में आईए, terminal में जाईए, और आपको इसको client directory के अंदर पेस्ट करना है, तो पहले का अगर आप switch कर ले, client के अंदर, तो cd client, और यहां से मैं clear कर देता हूँ, तो अब इसके अंदर हमको command को paste करना है, और इसको install कर देना है, और यह जैसे install होता है, तो हमको इसको use करना पड़ेंगा, तो यहां से हम क्या करते है, इसका code copy कर लेते हैं, नीचे scroll करेंगे, तो यहां पर कैसे use करना है, इसका documentation हम को मिल जाएंगा, देखिए, यहां पर class component के साथ में, हम functional component में देख रहे हैं, और हमारे पास दूसरा component है, तो नीचे और scroll करके देख ले तो कोई और example है या नी, देखिए, यहां पर है calling from functional component, तो हमको देखिए, यहां पर use ref लगेंगा, तो यह सारी चीज़े हमको import करना प देखिए, उसके बाद में हमारे पास है यह statement, देखिए, import react to print, from react to print, तो इसको भी हमको import करना है, तो यहां पर मैं इसको import कर देता हूँ, और उसके बाद में हमारे पास क्या है, यहां पर import, यह तो component है, तो हमारे पास already component है, हमारे पास, model में हमको print कराना है, और यहां पर use यहां को एक reference बनाना पड़ेंगा तो component wrap के नाम से इसमें बनाया है तो as it is same use करते हैं तो easily हम यहां पर उसको get कर पाएंगे और इसके बाद में हमको यह करना है यहां पर देखिए react to print का use करना है I don't think हमको इसकी जरुत है हम क्या करेंगे डिरेक्ली जह कंपोनेंट को reference देखे चेक कर लेंगे यहां से मैं copy कर लेता हूँ और इसके बदले हम क्या करेंगे देखिए नीचे एक handle का भी होता है हमको क्या करना है यहां पर on click का event fire करना है तो copy कर लेता हूँ इसको और यहां पर एक button हमको create करना पड़ेंगा तो नीचे scroll कर लेते हैं यहां पर invoice खतम हो रहा है तो यहां पर मैं class बना देता हूँ display flex के नाम से और इसके बाद में align कर देंगे items को जो है end के अंदर तो align items end और इसके अंदर button add कर देंगे तो button हम end design का use कर रहे है button और button का name print और यहां पर इसका type set कर देते हैं primary और on click यहां पर paste कर देंगे और इस function को भी हमको copy करना है चलते हैं वापस तो दिखिए रहा handle print copy कर लेते हैं इसको और top पे paste कर देंगे तो कहां पर paste करें use effect के बाद में तो यहां पर मैं comment कर देता हूँ print function और इसको paste कर देंगे और react to print हमको चाहिए तो यह import करना भूल गए हम use react to print ओके इसको copy कर लेते हैं तो पे चलते हैं और पहले हमने react to print directly paste किया था ना उसके नीचे में यहां पर paste कर लेता हूँ use react to print यह भी hook है इसके बेस पर हम कर सकते हैं मैंने भी इसको जादा use नहीं किया है तो test कर लेते हैं कैसा यह काम करता है और कुछ है कि इसमें चेक कर लेते हैं और type script के साथ में भी है तो हम तो plain JavaScript देख रहे हैं चलते हैं वापस application पर यह हमारी application इसको refresh कर लेंगे और यहां पर मैं click करता हूँ action और यह रहा print CSS class यहां पर apply नहीं हुए गया display flags align items justify item कर देंगे हम इसको justify content end करके check कर लेते हैं तो अब यहां पर बराबर आ चुका है और margin थोड़ा सा दे देंगे margin top से मैं 3 का दे देता हूँ save चलते है application पर और देखिए margin भी मिल रहा है और मैं print पर click करता हूँ तो देखिए print में हमारे पास बराबर से सिर्फ उतना ही data आ रहा है कोई button extra नहीं आ रहा है कि यह POS के लिए है तो यहां पर छोटा दिखाई देंगा लेकिन जब अब thermal printer में इसको print देंगे न तो बराबर यह show करेंगा तो देख सकते हैं हमारा बिल थोड़ा सा छोटा दिख रहा है आपको 80 mm का size है कुछ inches का है तो यहां पर कुछ इस तरीके से हमारा बिल दिखेंगा और कोई भी extra यहां पर आपको देखने नहीं मिलेंगा जैसे के invoice details या फिर यह जो button है यह आपको देखने नहीं मिलेंगा अब हम क्या करेंगे यहां पर कस्टमर पर काम करेंगे कि कस्टमर का भी फिलाल हमारे पास page create है लेकिन इसमें कुछ भी data नहीं है तो हम क्या करेंगे पहले शुरू हो जाना customer page पे काम कर लेंगे यहां पर src, src के अंदर pages और हमारे पास customer page तो इसको wrap कर देंगे हम सबसे और कुछ error है कि inspect करके एक बल चेक कर लेंगे console ओके तो यहां पर कोई route इससे match नहीं हो रहा है customer के लिए तो app.js में एक बल चेक कर लेते हैं app.js को open कर लेते हैं और यहां पर हमारे पास है customer और यहां पर क्या दिया है हमने customers तो s का difference है तो मैं यहां पर s कर देता हूं ठीक है यहां पर हमने s कर लिए अब चलते है वापस और इसको refresh कर लेंगे तो देखिए यहां पर बराबर से यहां चुका है customer page और इसके अंदर हमको क्या करना है सिर्फ जो बिल के अंदर customer का name और उसको contact हम show करा सकते हैं क्योंकि हमने इसके लिए कुछ अलग से अभी idea नहीं था ह हमारे पास के कैसे customer को manage करना है क्योंकि देखिए POS का जो module होता है बहुत वास्ट होता है यानि कि बहुत सारी चीज है इसमें add करने को सब कुछ तो एक साथ हम cover नहीं कर सकते और अभी video के length भी काफी बड़ी है तो I think इस project के लिए इतना काफी है मैं सरफ अभी जो यहां प कर लेंगे name change कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है यहां पर हम क्या करेंगे state create कर लेंगे bills data और use state को हमका add करना पड़ेंगा state और फिर use effect भी लगेंगा तो use effect भी हम add कर देते हैं इसके बाद में हमारे पास है यहां पर pop-up model नहीं चाहिए इसमें हमको यहां पर दिखेंगे get all bills है न तो यह चीज़ चाहिए हमको और use effect भी लगेंगा use effect भी copy कर लेते हैं यह दूनों चीज़े हम यहां पर copy कर लेंगे और यहां पर इसको paste कर देंगे dispatch भी चाहिए तो import कर देंगे import use dispatch और क्या है यहां पर इसका एक variable create करना पड़ेंगा तो copy paste ही कर लेता हूं में time बचेंगा थोड़ा तो यहां पर यह रहा dispatch इसको हम paste कर देते हैं यहां पर तो dispatch भी हो चुका है और axios को भी import करना पड़ेंगा so import axios from axios axios भी import हो चुका है और क्या बचाहिए यहां पर print function तो हमको नहीं चाहिए अच्छा यह table हमको चाहिए तो table में copy कर लेता हूं so column आप पूरा copy कर ले copy और यहां पर paste कर देंगे नीचे और यहां पर हमको कोई भी आइकन नहीं चाहिए तो action में remove कर लेता हूं यहां से action remove कर लिया इसमें से हमको चाहिए सिर्फ customer name, contact number और total amount भी दिखा देते हैं यहां पर रहने देते हैं सिर्फ दो ही चीज़े हम यहां पर add कर देंगे id customer name यह तीन चीज़े हम add कर देंगे save कर लेता हूं पहले अभी कोई इंपोर्ट करना पड़ेंगा तो मैं करता हूं देखिए यहां पर echo cut करके control space करेंगे और यहां पर add design में से import कर देंगे इस पर click करेंगे component automatic import हो जाएंगा देख सकते हैं यहां पर table auto import हो चुगा है save कर लेते हैं और एक बार इसको check कर लेंगे दिखता है यह नहीं तो देख इसको कर देंगे हम false तो देखिए pagination चला गया तो जाधा data रहा तो जाधा data रहा तो आप pagination को enable कर सकते हैं और I think हमने सब कुछ तो यहां पर अचीव कर लिया यहां पर देख सकते हैं आइटम से पूरे और सब कुछ यहां पर बराबर से काम कर रहा हैं तो यहां पर almost हमारी application जो है complete हो चुकी है तो यहां पर देख सकते हैं आप हमारा home page perfectly काम कर रहा है पिल्स है पिल्स है पिल्स आइटम से यहां पर आ रहा है बराबर से इसको edit डिलीट कर सकते हैं पर customer तो सब कुछ हमने यहां पर achieve कर लिया हलाकि responsiveness पर काम करना बाखी है और भी बहुत सारी modification इस देखिए हम क्या करेंगे इस वीडियो पर हमको 1000 likes अगर मिलते हैं तो हम जो इसको continue करेंगे यानि के मैं next वीडियो इसके पर एक और ला लूंगा जिसमें हम इसको और upgrade करेंगे क्योंकि इसका deployment भी वाखी है तो deployment का भी video चाहिए तो आप नीशे comment कर सकते हैं हम इसको deploy कर दे tutorials मेरे channel पर available है तो आप check out कर सकते हैं links आपको description में या फिर आप channel भी explore कर सकते हैं और अगर आपने video को like नहीं किया तो पहले आप video को like कर दे, channel को subscribe कर दे, bell icon press करें ताके latest video की notification आपको मिलती रहे, मैं मिलता हूँ next video में कोई और project के साथ में